लिए बच्चों वेलकम डेख हम चालू पर रहें दूटान सफ पॉक्षण जो की चाप्टर सुन्वर पिफट है शाला कि बाका चाप्टरन फिफ्ट है और कुप बच्चों ने बोल से तुछ नहें तुछ तुरी को आप उसने प्डूलेंगे और नहीं आप इसके एक हां ब इस पेज पर लिखा हुआ है तो तुम भूख लेके बैठे रहा हुआ साथ में लाइन बढ़ते रहा हुआ तो फर्स परिग्राफ में बताएगा है कि नूटन की लॉटन होते हैं यह एक्षेलरीशन मास के विशन बताते हैं हमको फर्स की मास के एक्षेलरीशन के इनकालते हैं नुटन लो से हंके बताती है और यह थोडा गलत पर ठीक है, जो भी है, वो यह है कि these laws turns out to be definitions to some extent है ना, यही थोड़ी सी definitions बना रहते हैं हमको, तो यह सारी की सारी चीजे हैं, next is first law of motion, तो first law of motion क्या बोलता है, first law of motion, simple सार अगर यह statement याद रखना है, तो यह याद रख लो, acceleration is equal to zero, if and only if force equal to zero, तो first law क्या बोलता है? first law बोलता है, तुमने पढ़ा होगा law of inertia बोलते हैं इसको, first law, अच्छा, first law में कुछ बच्चों को गल्किया होती है, वो मैं समझा दूँगा, बोलता है कि दो case होते हैं, कि अगर एक body state line बे जा रही है, इसी particular speed से, तो वो उसी speed से जाती रहे है, कि जब जो तरॅष पर रहेगी। है फिस पर होजस पर लोय बीक्स अपल हो। सो दो फयर सब्कांत कर सकते हैं खरन कर सकते हैं कर लेखर को रहे हैं कि ली जब आटा पॉरी दोपे इस जिद्वेस कोंचैकbahn ब कह एक पुछन आप में असब निमां यह तरह से यह यह करें तो मुझे बताओ कि इस पे होंटन का पुर्ष लॉट है इस तरह ग्रायुक्तल Sug comic कि पुर्षत हुआ उन एंकर अंले ऊसर बक्यर इंडियाय ओसले नहीं है अन्याव और अग्रैसल तो इस तरह स satisf और नहींन अर्थ का विलोसिती वész से हो लुकि तो नुटन का फिर्स नहीं है लेकिं मैं भलता हूँ कि नीूतन का फिर्स वलोष नहीं है यो बाडी को πrew सम स्कारीय दनी ऑन पिर्सया के लिए नंतलग का मिद फिर्स अल्ट दिए रही दिन को मुझें एक च Rean यह constant velocity से एक straight line में जा रही हो, straight line important है, constant velocity, velocity का मतलब भी direction होता है, वह important, तो उसके अंदर भी Newton का law, first law, तभी अपनी camera जब force zero है, तो a is equal to zero, एक and only a force equal to zero, लेकिन हम तो force लग रहा है और इसकी velocity, तो earth का example Newton की first law का example नहीं है, हाँ, यह laptop नहीं पर रखा हुआ है, यह Newton यह first law example है, एक body जो straight line में जा रही है, वह generally हम देखते नहीं है वैसा, क्योंकि उसके दूसरे forces लग जाते हैं, बट अगर इस space में छोड़ो के किसी body को एक velocity से, और दूर दूर तक कोई satellites नहीं है, नहीं कोई planets नहीं है, तो वह first law example है, तो simple सा होता है, और force का मतलब net force होता है, एक particular force में net force होना चाहिए, अब यह frame of reference की बात कर रहे है, यह acceleration जो है वह तो frame of reference की डिपेंड करेंगे बिल्कुल करेंगा, तो Newton का जो हम law अभी study करेंगे, जो भी हम बात करेंगे, उसमें हम inertial frame लेंगे, उसका inertial frame को क्या मतलबत हो संजाता हूं, अर्थ को frame मानके चलेंगे और अर्थ को inertial frame मानके चलेंगे, वह मैं संजाता हूं, तो एक बार यह देख लेते हैं नीचे different frames की बात है, अब यह बोल रहा है यह वाली situation देख रहा है, तो अब क्या बोल रहा है कि ऐसा भी हो सकता है, कि एक बंदा कुछ acceleration तो रिलेटिव है, तो ऐसा भी हो सकता है कि एक बंदा कुछ acceleration a1 मेजर करें, दूसरा बंदा कुछ acceleration a2 मेजर करें, ऐसा भी हो सकता है ना, अगर वो different different frames में है तो वो different different accelerations मेंदर करेंगे और ऐसा होगा तो ऐसा होसकते है कि एक गुंदा बोले कि Newton को लगवालिट है और एक गुंदा बोले कि Newton को लगवालिट नहीं है तो उसके लिए अपन एक pseudo-force concept लेके आपन जो बात में पढ़ेंगे अपन फ्रेम की बात कर लिए तो इसमें क्या बता रखता है कि एक elevator का cabin है और इसमें दो persons की बात की एक तो grounds देख रहा है एक तो बाहर से देख रहा है और एक lamp का elevator के अंदर तो लैंब की बात करते हैं तो लैंब की बात करते हैं तो लैंन की ऐसे force लगें की के पता होगर ड्रेम की ड्यानि तो इसके उपर कॉन से पोर्स लग रहे होंगे लैंप के उपर एक तो उपर कि तरफ निचे लग रहा हुगा अब दो लोग खड़े एक तो अंदर खड़ा होगा है एक और बहार खड़ा होगा और या दर ही लिफ्ट है तो अंदर उपर नीचे एक्सेडरेट कर सकता है तो पहले वाला क्या बोल रहा है तो पहले वाला क्या बोल रहा है तो पहले वाला क्या बोल रहा है पहले वाला इंसान बोल रहा है ए वाला और अलीवेटर को तोड़ दिया यहां पहली बेटर ता इसको कैची से काट दिया मोटे से कैची काट दिया तो अलीवेटर पूला की दो पूरा नीचे आ रहा है 9.8 meters per second square से ठीक है अब A क्या बोल रहा है ए बोल रहा है देखो A को विछ सा लैम्प सामें दिखेगा उसके यह नहीं पे है यह नहीं पे है यह यह और B क्या बोल रहा है कि जो लैम्प है वो तो नीचे आ रहा है कि acceleration is 9.4ís ś यहाँ मैं बोल रहा हff का j लेकिन अगर पाक u 영 पार भिव कि जब उस एह क्यों पार गह के clam तो यह बताना चाहरे है कि इसके हिसाब से क्या हुआ कि A ने और B ने दोनों ने अलग-अलग बताया A ने तो क्या बोला कि Tension energy के बराबर है और B ने क्या बोला कि Tension energy के बराबर नहीं है क्यों कि अगर बता तो acceleration 0 होना चाहिए था जबकि acceleration कितना है 9.8 तो at-least one of the two frames is a bad frame. बता दित्र स्कॉर joue mo four means a good frame. ।बता हिसा उपलिशन कम आवकि नोन मिलक में प्रем वे म nữa कि बता बता हुआ है को विए शा इओन से स्कोर आप पाने एक नोन निलिशन प्रेंस होटे है तो frame of reference पे भी depend करते है Newton के लोग, हर frame में यह valid नहीं होते हैं, ठीक है ना, चलो अब जो inertial frame की definition है, वो कोई खतरना definition नहीं है, simple सा concept है, जिस frame के अंदर Newton के लोग valid है, उनको हम बोलते है inertial frame of reference, और जिस frame में Newton के लोग valid नहीं है, उसको हम बोलते है non-inertial frame of reference तुम से बुचे non-inertial frame का होता है, simple है जिसमें Newton के लोग, मतलब, physics के अंदर जो हम फूरी को बिल्ड कर रहे ना, शुरुवारी theory को तो तुम देख रहो कि cycle चल रहा है, कि ए acceleration को हम Newton के लोग से अब जैसे, Newton का first law thus reduces to a definition of frame of reference, why do we call it law then? अब लोग का मतलब होता है कि सब जले के अपलाई होँ अची है, लेकिन हम law को रिखते है, तो x का example दे रख रहा है अब लग से, उसके अंदर हम frame of reference नहीं लेते हैं पहली बार, दूसरी बार हम अर्थ को frame of reference बाहन सकते है, inertia है, अर्थ को क्या बाहन सकते है, inertia, frame of reference, इसा क्यों? ऐसा इसलिए, क्योंकि अगर तुम अर्थ कर खड़े हो, तो तुमको बता है, इस book पे net force 0 है, और यह book rest पे है, तो first law apply हो गया, यह chalk है, इस chalk को मुझे पता net force 0 है, first law apply हो गया, second law भी apply होगा, इस chalk को अगर मैं छोड़ दूँ और मैं acceleration measure करूँगा, तो 9.8 हाएगा, इस chalk पे force कितना लग रहा है, mg, तो इसका acceleration कितना है, 9.8 नीचे कितना है, तो इसलिए earth एक हम मान सकते है, inertial frame of reference है, क्यो तो इस पे नूटन दो डगा देंगे, तो जगर चिंता की बात है नहीं, actually, मैं चाहत, मैं इस सब चीज़े बात में बढ़ाता हूँ, एक बार मैं पूरा पहले नूटन दो पढ़ा देता हूँ, फिर मैं special case लेता हूँ, जहां पे non-inertial frame आ रहा है, बड़ अब आपन ऐसी कर सकते हैं, कि गुप पे तो sun भी अट्रैक कर रहा है, moon भी अट्रैक कर रहा है, तो वो forces तो सरा आपने लिये दी, but actually point यह है कि अर्थ पे अगर हम देख रहे हैं, तो अगर हम बाकि सारे forces को भूल जाएं, तो अर्थ की बज़े से जो forces लग रहे हैं, वो तो mg हैं, जो हम सा 10, we can say that earth is an initial frame of reference to a good approximation, तो routine phase के लिए, routine purpose के लिए हमाल सकते हैं, तो यह तो यह सारी बात की गई है, इसके सार ज्यादा मत जो, because कोई ज्यादा बड़ी चीजे नहीं है, ना तो वहारे aims के अजर्ट से reason में काम आएगा, और ITJ में तो बिल्कुल नहीं आएगा, तो तो बोज आटका रखा है, तो force exerted by the string on the particle, पच्चे पहली बात तो इसका कभी भी force exerted by the string निकालना है, तो सबसे पहले मुझे इसका free body diagram बनना पड़ता है, free body का मतलर क्यों, क्योंकि जब string का force निकालना है, तब मुझे body को हटाना पड़ेगा, और string का connection है, मुझे उस force से replace करना करने बहुत इंपोर्टेंट चीज बता रहो है, जब भी मुझे पूछा है कि tension in the string क्या होगी, या फिर string block पे कितना force apply कर रही है, तो string block पे force apply कर रही है, तो string block पे इसको देखने के लिए, इसको काठना पड़ेगा, मुझे हटना पड़ेगा, और इसको मुझे string के force से replace करन पड़ेगा, मतलब जिसे block है, तो मुझे पूछा है कि string कितना force block apply कर रही है, तो देखने के लिए मुझे इस point पे काठना पड़ेगा, और string किस तरफ force लाती block के उपर के नीचे, string दखता नहीं मार सकती ना, string दखता नहीं मार सकती ने, string तो उपर force लाती, तो T बोलते है, और इसके एको force क्या हो, तो mg, और मुझे बता है, यह rest पे है, मतलब कि T minus mg, T should be equal to mg कैसी, कि T जो उपर के तरफ force हो, mg के बराबर होना चाहिए, तो mg कितना है, 0.2 into 10, तो 0.5 के चाहिए, तो 5 pluton का force, इस string पे लगा रही है, जी को 9.8 लिए, तो 4.9 answer आचाहिए, pull of the earth, earth कर लेंगे, जो उपर चूड़ो, force की बात करेंगे, अभी के लिए छोड़ दो, confuse जोगे फाल्तु में, तो अभी के लिए छोड़ दो, second lock motion पर जाओ, सिदा की सिदा, second lock क्या बोलता है, second lock बोलता है, force equal to mass into acceleration, the acceleration of a particle is measured from the inertial frame is given by the vector sum of all the forces acting on the particle divided by, force equal to mass into acceleration, force क्या होता है, force उस के बाहदी में वह वाले problems की बाहदी में, तो next चलते हैं, पर पेज़ डाउन करते हैं, क्यों को इसका discussion में कर सकता हूँ, तो बहुत लंबा हो जाएगा, तुम confused हो इससे वर प्रूल कर लो, उसके बाद उसे जो discuss करना है, करना लग से, I will very appreciate that a student है, जिसने से बरमा कर लिया, IITJ निकाल लिया, फिर नीख निकाल लिया, तो physics एवादी में अगर इंट्रेस्ट है, बोलता है तो इसको ये फिनॉमिना के बारे में पता आपड़ा इसको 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 करते है, आ जा, उपन पून पर इसको करेंगी, वो सब है, वो सब हो तो काफी चीज़ें जो बहुत इंट्रेस्टिंग होती है, लेकिन अक्षिवी क्या होता है, समझ तब होगे तुम, जब तुम एक बार basic physics के laws समझ लोगे, पिर उनको apply करना सीख लोगे, उनको question solve करना सीख लोगे तब, नहीं तो लोग को black hole के अवारे में पी discuss करते रहते ह एक बलक को सिस्ट्म को कुछ भी को सकता है, डो बलॉग को problem problem col is system कुछ बिल सिस्टम कुछ विए essentially all complete system, system कि उताहिए है प्लस-ब्शी Subscribe क्वेश्र2 सकता है के वन कंश्थ को … कुछ भी जो सकता है कि अई कि उसके आख सेघ्वी जिए एक जग बादा , तो सच्थेब्स एक्वेशं के अगजांपल से、 कॉमाड़न सेख्वाग्रार की स्टेप में द Loyal कुछ भी सिस्टम को चूज कर रहा हूँ, कुछ भी सिस्टम को चूज कर रहा हूँ, कोई फर्रक्मेंट मेंदा, एक ना, next लिखते हैं, identify the forces, अब जब मैं identify the forces कर रहा हूँ, अच्छे, इसमें एक और चीज़ बाला कि D प्लस E को सिस्टम मत बाला हूँ, तो मैं पिकण दिखा जाता हूँ, और यहां पर है मेरिकास, शाय से दिख जाएगा, प्लस E को सिस्टम मान सकते हैं, तो यह इंपोर्टन चीज़ है, जैसे अगर मान लो, यह ब्लॉक और यह ब्लॉक है, और इसको तुम खी चाहिए, पोर टर्स E, को सिस्टम मान सकते हूँ, ककी दोना का चीज़ प्लस E Carol, यह ब्लॉक जैसे ken Character सो Mrs, भान में, आघके और ब्लॉक को से सकतका हूँ, तो इसका Acceleration A1 अलग होगा, इसका A2 अलग होगा, इसका A3 होगा, तुम तिरे को सिस्टमस घुमंबू? मान लो, मानने में इकर नहीं है, बड फायदा नहीं होगा, फायदा किया है कि तुमको एवन निकालना है, अटु निकालना है, तो कभी में भी system चूज करो, तो यह decide करा करो, कि system चूज करने में एक चीज भी हान रहा है करो, कम से कम accelerations उनके सेम हो, उतना तो कम से कम रहा करो, तब तुम system choose कर लिया करो, उसमें फायदा आपन लोगो को, ठीक है ना, system कुछ भी choose कर लो, लेकिन acceleration क्या होने चाहिए है, same होने चाहिए है, different, मतलब, अब दो व्लोग के acceleration में एक और different, different है, तो उनको same system में मत choose करा करो, simple सी यह बात है, ठीक है, identify the forces, अब forces जो identify करने है, तब म तो इसलिए फिछला lecture बहुत important था, फिछला जो chapter था, उसके मेर हमने बात की थी, कि जिसे boy है, इसमें कौन से direction पी लग रहा है, कौन से forces लग रहे है, तो वो सारी importance ही है, वो को identify कर लेंगे, इसने अदर इसके अंदर बूसने की ज़रुत नहीं है, make a free body diagram, ठीक ना, तो पहल नहीं से रख है, FD बनाओ, free body diagram, और चौता कहा है, summation of all the force equal to mass into A, लिख दो, x के अंदर अलगे को, y के अंदर अलगे को, ये 4 steps होते हैं, solve करने के लिए, अब इसके अंदर ही 100 सवाल, 1000 सवाल बनाए जा सकते हैं, तो बच्चे वहीं पर तोड़ा सा लिख कर देंगे, ये examples भ जब मैं x और y बोल रहा हूँ, तो मैं x तो choose करी ही है, उसके बाद ही मैं लिख सकता हूँ, axis कोगी अपर कैसे भी choose कर सकते हैं, जैसे मैं समझा जूका था, जैसे माल लो, ये है, तो इसमें तुम इसको axis choose करोगे, लेकिन एक ऐसा slide होता हूँ आ रहा है नीचे, तो इसमें उसके खूचिस खूचिस करोगे, क्यों पूल करो, बगोज अक्सेशशी तोников, ग्यों कर्लो, जाओ अचेलराशी तो इस 86 तो ALEX होच तो ंपक्स टोचिस तो चूगा हसचिस तो चूघू कर्लोगे, तो यहान पीलिख लिख लो, चूगोपे छोचिस तो चूख साader 90 direction of acceleration, जो भी direction of acceleration होगे, उसके along axis को चूछ कर दोगे, in fact, मैं एक बोलना चाहता हूं, कि जब तो force 1 plus force 2 minus force 3 equal to m a लिखरेगो, तो x की बोलता हूं, acceleration to direction को मानलो बहुते हैं, तो force क्या है, direction कैसे लिखेंगे, plus कैसे लगाएंगे, minus कैसे लगाएंगे, कि forces along a r positive and forces opposite a r negative, जो भी forces along a उनको positive मानलेंगे, जो भी forces opposite to a उनको क्या मानलेंगे, negative, तो यह एक तरीका है, इसको चाहे से तो फोटो कीच लो, इसको screenshot लो देके अभी या लिख लो, तो इसी के इसाफसे आपको questions करने वाले हैं, ठीक रा, क्योंकि यह सब जो चीजे हैं आपन ज्यादा थोरी इसके नहीं पड़ रहे, क्योंकि इतना important नहीं है कि क्या लिखा हुआ है, इतना important है questions बनने आने चाहिए, जैसे question number 5.2 देखते हैं, block of mass M is pulled on its smooth horizontal table, y-string make an angle theta, if the acceleration of the block is A, block आगे जारा है A acceleration से, find the force applied by the string, तो पैदा क्या निकालना है, force by the string, दूसरा क्या निकालना है, force between the table and the block, force between table and block, 2 force निकालना है, तो मैंने कहा है, जब भी force निकालना है connection को हटाना पड़ेगा, तभी वह force अपन को दीखेगा, तभी उस force को बना सकते हैं, और बनाओगे तो निकालोगे, तो इसमें क्या करेंगे हैं, इस connection को हटाते हैं, इस connection को हटाओगे तो एक normal reaction लग रहा होगे, friction भी बनाओगे, friction नहीं माना होगा, friction का लग से कटेंगे तो इसमोज बिका होगा है, और इस connection को हटादो, इस string को हटादो, तो यहां पर, कि इस को टैंचेंटी से कीच रही होगा, यहांते बाद समझ में आ गई, और एक Mg तो हो गई होगा, Mg तो लिखी लिए अगरे लगसे, और फिर जो भी connection है उसकी जगए एक force को लगा दो, यहां तो connection खीच रहा होगा, यहां connection को धक्का दे रहा होगा, इस case में जो connection हो क्या कर रहा है वो इसको खीच रहा है, और दूसरा connection खखा दे रहा है, ठीक है, दूसरी बार हम एक्सिस चूस कर नहीं है, और मैंने बताए कि हमने resolution of characters पढ़ा ही इसले था, अगर तुम मेरे lecture tools लेख रहे हो, तो हमने resolution of characters पढ़ा ही इसले था, जिससे हम उसको अपने अनुसर दू axis में सारे चीजे को बाठ सके, अब तो axis कैसे बाठ लेंगे अपन? पहली चीज, axis बाठने के लिए, इस पढ़ाइज पाटने के लिए, इस पाट से इस तरफ है, इस लिए एक axis आपन ऐसे पकड लेंगे, दूसरी axis आपन ऐसे पकड लेंगे, तो यह त इससे कम से कम ही होगा कि तुमको confusion भी होगा अब x में equations लिखो y में equations लिखो x में और y में equations लिखो हर coefficient के निए यही काम करने होगा है तो इसलिए अभी की अभी बहुत important है समझे लो कैसे करना है पहला step क्या है कि जो भी connections उनको काटा हो आपको पॉर्स से रिप्लेस कर दो एक connection इस तो एक connection तरह उसको काठा टेंश से रिप्लेस दूसरा connection यह था mg तो लगता ही है x में के equations होगी x में equations होगी summation of all the force equal to mass into acceleration x न कॉमकान से फोर्स एक tcos theta है बस यह यह y में के equations होगी summation of all the force equal to mass into acceleration अब y में यह उपर की तरफ positive मान दो एक बार, क्योंकि acceleration तो है नहीं, इसमे तो acceleration इस तरफ था, tension positive इस तरफ था, इसलिए acceleration को positive मान दो यह पर की तरफ positive मान दो तो ऊपर की तरफ वाल है positive, t sin theta, देखो यह उपर है plus n minus mg is equal to d, t sin theta plus n minus mg is equal to 0, यह अपने पास दो, है onoga 2, 2 आगे, क्या निकालना है अपनको? अपनको निकालना है, एकаем को N निकालना है, 1t निकालना है, तो अब a दे रखना है, M दे रखना है, तो t कितना आगे, अपने पास t आ गया, cm van10 2, 0, दूसरे काम से कैसे आएगा, इस T को यहाँ डाल दो, तो T sin theta मतलब ma 10 theta बन जाएगा, minus mg, plus n is equal to 0, तो n निकालना है, n कितना जाएगा, n आजाएगा mg, minus mg, minus mg theta, यह अपने पास दो values आगी, देखनेते हैं, answer में क्या है, solution में क्या दे रखते हैं, वोगी देखनेते हैं, तो let us consider this block, course is कौन से, pull of earth हैगा, contact course हैगा, pull of string हैगा, x-axis में, vertical, y-axis में अलग अलग बना देंगे इसको, आगे देखते हैं, तो यह इसका equity बना दिया, इन्होंने point बना दिया, tension ऐसा है, टेड़ा, normal direction उपर के तरफ mg नीचे के तरफ है, आगे tension को resolve कर देंगे, तो tension को t cos theta में लिख दिया, total force x-axis में t cos theta, t cos theta को आए में लिख दिया, mg का component y-axis में minus mg होगा, देखो एक-एक step बना, beautifully बताया हुआ है, कि mg का component y-axis में minus mg होगा, minus minus cos नीचे के तरफ लिया है, यह एन हो गई है, यह पूर equation मना दिया, तो अपने आगे में साधे पहुर्शाग बोलता है, तो Newton न थर्ड लग मने पिश्चे चेप्टर में पढ़ा था, Newton न थर्ड लग मने पिश्चे चेप्टर में पढ़ा था, Newton न थर्ड लग में अपने प्रोपटेश कर ली थी, मैं वापे से repeat कर देता हूँ, बोलता है कि if a body a exert a force a point another body then b exert a force minus a होने, दो-3 चीज़ पाथा point same nature के होंगे, ऐसा हो सकता है कि force equal भी है, opposite भी है, लेकिन अगर same nature के निये तो third log के paired नहीं है, यह समझा चुगा जैसे मैं, इस lecture में समझा दिया था वैसे मैंने, तो एक बार और समझा देता हूँ, तुम लोग क्या होते हैं, सारे lectures देखते नहीं, इसलिए, कि जैस एन और mg बराबर भी हो गए, एक दूसरे क्या positive लग रहे है, वेकिन यह action reaction pair नहीं है, क्यों नहीं है, because n normal है, mg gravity है, अलग-अलग forces है, एक तो यह reason है, दूसरा, यह एक ही block पे लग रहे है, जबकि action reaction pair अलग-अलग blocks लगते है, तो n का action reaction pair के आया, अब जहको अगर मैं ground तो गरउनपे एक normal reaction लग रहा होगा, यह normal और यह normal action action pair होगा, और mg earth से उसको attractive force लग रहागा, यह earth जो है, उससे mg को attractive force, और आख लग रहा होगा, तो यह action reaction pair होगा यह और यह वाला है, तो यह सब इसमें explain कर रहा होगा, पर नहूर्मस नहीं एक्सिक्न कर रहा हुए, आग दे है तो इस प्रिंग के एकस्प्रियो भी जा दखा है कि इस्ट्रिंग के टैंसिन पो और अच्छ नियुका है मैं हैं इसमें इसमें क्या बोला हुगा लिए मैं बा cap yu Coleman इसके कि इसमें आप comment कि इसे होें कि 5 जबाइवार निपन का इसमें क्या व्लीक इसमें क्या हूँ गा के इस दो छूने प्रिस्टर का लिए शुर्स हुग है autreकि कि मैं वच प्लास्टर के खराब होता तो यह से century को अगर A और D यहां बनाता हूँ, यह F है, आप तुम से पूछें कि इस पे, अच्छा, इस ट्रिंग ने दिवार को आगे कीछा, तो दिवार ने इस ट्रिंग को पीछे कीछा होगा, नूटन फरलो से, अब आपर से रिपीट करता हूँ, अगर दिवार का प्लास्टर फराभ ह फोग दंग से नहीं लगा हूँ तो निकल के भार आता हूँ, इसमें होग को इस ट्रिंग आगे कीछ रही है, तो फोग इस ट्रिंग को पीछे कीछ रहा होगा, अच्या लेकिन स्टेश्न दिया पूरी कीछे, पूरी मतला नेट स्ट्रिंग जो है, उसमें नेट पोर्स हो यह बात को समझे है कि कोई string के end को भी force खीच रहा है, तो string उसके end तक बिल्कुल दूसरे end को force ट्रांसर करें यह बात समझे है नी पहले पहली बात तो यह दो एक रिखा हुआ था उपर सब्सक्राइब जो रिखा हुआ था दूसरी बात क्या है puisque तो हम इसे था फोड़ी बात कर लेते है इस वी घुंसी तो अब यह से काट दो ए और सी तकी बात कर लेते हैं यहांपे आप लगणा था यहांपे एफ लग यहांट से किता है अब थुम इसको कैची से काट विष्ते ज्याटे तो है अलग हो जाता है मतलब यह वाला जो इसस्सा है इसस्से को अपने तरप खीच रहे है यह जो इतना भी छोड़ो यह वाला हिसस्सा रेस्ट पे हो यह वाला हिससा प्रस लगना जीर इसके और यह वाला पॉंट इस वाले पॉंट को अपने तरफ कीच रहा होता है तो बहुत चोटा काट दो, यह section काट दो, यह section जो होगा, उसके इधर यह point होगा D, यह point होगा E, तो CD होगा, इस पे force इस तरफ लग रहा है F, तो D वाले पर भी इस तरफ लगना पड़ेगा force, इस तरफ यह लगा रहा होगा force है, तो एक चोटा जो point होगा, उसको उपर नही मॉलीकुलने ह 이상 Stevens दोनों सब्दाः के आगा, professors को मॉलीकूलने ही स्काट दोनों सभी की खिच रहा हैस्ट दो ही इस तर ब बॉल्स हुआं, इस। आदो को श्च भा को मोईच त्श रहा है, किस्ट ही मोलीकूलने है, मतलत दोनों सब्सक्ष स जोह को खिच रहा है, आदो कि तो तो नोनों साइट से, नमबर चाहिए और नमबर आगे तो तेंशन नहीं होती, जिस तरफ जा रहे हो, जिस तरफ खीचर उस तरफ चले गए तो नमबर नहीं आते, नमबर तो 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 त केंशन रिंदा स्ट्रींग, सिंपल से घंसटप्टा घुरा, तो इस्टम में बोलता हूं, तो सीर्म में बोलता हूं थैंटेंचा इन दा स्ट्रीं। कोश्चन है, the mass of the part of the string below 18 figure, 5.9, दो figure 5.9, दिखता हूं बना जदा हूं, ये है figure 5.9, पता नहीं, क्या है ये figure, समझ भी नहीं आ रहा, पता नहीं, हजीब से है, figure तो दी नहीं रुखा, जब 5.9, 5.9 दो उपर figure है, ये point A बोला हुआ हुआ है, तो क्या बोले है, the mass of the part of the string below A in the figure is small m, तो ये जो portion है, इसका जो mass है, वो small m है, block का mass capital M है, बोलाग का mass capital M है, तो बेरी smaller capital M बराबर दिखते हैं, लेकिन प्रोड़ासर काउड़ों के small m, capital M प्रोड़ासर, start होगा, find the tension of the string at the lower end and at A, तो यहाँ पर tension निकालना है, T1, और यहाँ पर tension निकालना है, T2, आप समझ में आ गई, अब क्या करना पड़ेगा हमको, इसके अंदर तो 2D भी नहीं है, इसके अंदर 1D है, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, हमको जहां भी tension निकालना है, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यह बाद में देखता हम कितोना हम आगे तर तो इसको मैं दो पार्ट में डिवाइब कर दूमा लेक्टिल को सुडो फोर्स इसको अलग से कर दूमें एक काम करेंगे ठीक है तो इसको अलग से कर दूमें ठीक है तो इसमें क्या है मैंने बताया तुमको जहां भी जो भी निकालना है जो में force निकालना है, वहां का connection खाट हो, तो पहले अपर यहां की बात कर लेते हैं, कि यहां पर अगर tension निकाल लिए तो यहां का connection अटाओ, तो mass m जो है उस पर कौन-कौन से force लग रहे हैं, एक तो कर T1, एक मीच से capital Mg, और क्योंकि यह rest पर है, इसलिए में लिशता हूं, summation of all the forces in the y direction is equal to 0, तो T1-Mg is equal to 0, तो T1 इतना आगया, Mg, तो यहां पर जो tension के बराबर है, Mg, जो इस steps को समझो, जहां भी जो भी चीज निकालना है, tension निकालना है, normal reaction, friction, वहां से connection अटाओ, और उसको force से replace करो, अब इस पर क्या तो नीचे force लगाते हैं, कि string इसको रखा मार इसको अटाओ, तो T2 निकालना है, T2 निकालने के लिए क्या करेंगे अपन, यहां पर force है, तो यहां पर cut करो, cut करो, और force बनाओ, और connection बनाओ, force बनाओ, तो यह capital M था, यह small M था, यहां पर T2 लगा दो, यहां पर T2 लगा दो, ठीक ना, अब बात हती है system की, तो यहां पर इसका और इसका दोनों ही rest पर पड़े हुए है, दोनों का same acceleration है, एक तरह से 0, तो मैं इस पूले को system मान लेता हूँ, इस पूले system को मास के है, small M plus capital M, इस system पर जो नीचे की तरह force लग रहा है, M plus M into G, बात समझ बारी है, मैं अलग से इसको system मान सकते था, अलग से system मान सकते बाता हूँ, बात इस case में क्या दोना है, मैं इस system मान लेता है, M plus M into G, इसके रिए क्या equation लिखूँगा, M plus M plus G नीचे लग रहा है, इस system पर force लेता है T2, बैस पर कहा है, summation of all the force is equal to T2 minus M plus M into G, is equal to 0, T2 is equal to M plus M into G, ठीक है, कुछ बच्चे क्या बोलेंगे मेरे को, कुछ बच system मान लो, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं केवल इस point से लेकि इस point लगो, अब इसका मास केतना है M, उपर क्या लग रहा है T2, इसको मैं system मान के चल रहा हूँ, तो इसके लिए FBD बनाना पड़ेगा, इस से दो connections थे, कौन पर से connection थेक तो यवाला connection थेक यवाला connection थेक यवा तो मैंसे भी accept हो, कि यवाला string इस mass को उपर कीच रहा था, मतलब यवाला mass इस state को नीचे कीच रहा है, तो यहाँ पर T1 force है नीचे की तरफ, और equal M है, तो Mg को तुम नीचे बनाओगे, Mg, बनाओगे की ने, Mg को तुम नीचे बनाओगे, तो इन सब का क्या लिखेंगे, ह तो वापस से कर तुम T2 निचाल लोगे, T2 कितना आजाएगा, T2 आजाएगा, Mg प्लस T1, T2 कितना आजाएगा, Mg प्लस T1, T1 कितना है, T1 है, T1 है, T1 है, T2 कितना आगया, T2 आगया, T2 is equal to, 4 Mg, प्लस, बड़ा Mg, T2 कितना आगया, 4 Mg, बोही तुमा लिखा होगा है, तो कडने के तरीके बिन्द बे नहो सकता है, system जो मानो के बिन्द बे नहो सकता है, बट अब इस system मानो तो इसमें डोईक्यों मेरानी कड़एगा, इस system मानो के एक कड़ेगा, तो हमको ये भी लेखने system हो ओमारे simplicity कड़ेगी problems की, system जो बही तुम मानोगे, उससे दुशे त तरे से ओ जाएंगे, ठीक है, तरी बाद अपन को समझे, आगे, शाय नीचे वाला हिस्सा कट गया, एक लेक्चर में, टीक है, नेक्स चलते हैं, आपन, चोई, देखलो, इसमें एक सिस्टम, क्या माने इसमें, डॉट बना जीक फुरा कनिकूसिंग है, बट देख लेना, आपनॉः पिर, पीर, पुरा करोड़नें, पे spark बना पाइगे, पिर आपन आपेक्टे बना गहिस्थे करेंगे, आपन ओपड़ेक्टिय क्रणे, और इसके साथ आपन अपन दिना लेते हैं, एक क्यर, अभे नाइस है, आप наш दे, dropped hè lug और ार इसकी साथ इसके साथ अख बि है कि अधिकष्ट को अधिकष रहे हम जोंग कर रहे हैं हम एक्जामपल 5.4 चाहलो करेंगे इससे पहले कि मैं क्योरी पढ़ा चुका हूं आप लोगों को और हमने जो भी लिश्पेशन से वह भी समझ लिए कैसे हम सीजह करते हैं और इसे पहले जो चैप्टरे फोर्स वाला वो भी इंपोर्टेंट है कि कौन-कौन से पोर्स होते हैं, तो कौन-कौन सी चीजे आप उस करते हो कॉस्टें को सॉल पढ़ने के लिए, ठीक है, तो अब हम 5.4 से चालू करते हैं, और वो देखते हैं कैसे सॉल करेंगे हम, और फिर हम आगे बहुत सुरी पढ़ेंगे, इसक एक्सेलरेशन से नीचे जा रहा है, तो सवाल सेम है, बस इस केस में और क्या कर दिया है, इस केस में ब्लॉग को नीचे भी जाता हुआ, बना दिया, तो अब हम देखो, पिछले कोशन भी क्या किया था हम लोगों ने, एक्सेलरेशन को 0 कर दिया था, लेकिन इस केस में क्य तो वापस से मैं तंदर चुका हूँ जिस point पे टेंशन निकालना है उस point को काट के उसका जो भी connection उसको टेंशन से replace करना पड़ेगा फिर हम आगे बढ़ सकते हैं तो यहां पे हम T1 नाम दे रहते हैं यहां पे हम T2 नाम दे रहते हैं और मैं figure के इंदर नहीं बनाता है कुछ लोग ऊपर नीचे बनाते हैं बहुत कंस्यूजिंग होता है मेरा सिंपल सा पंड़ा होता है अगर आपने पिछल लेक्शे भी देखा होगा समझ रहा होगा कि टेंशन इंदे श्रिंग होती है मतलब हर पॉइंट दूसरे पॉइंट को अपने तरफ खीच रहा है फूल कर रहा है वाय टेंशन टी तो मैं अरो यह मनाता ही नहीं हूँ जब मैं फ्री बॉरे डियाग्राम बनाऊंगा तो पहले आप इसकी बात कर लेते हैं एम ब्लॉग की एम ब्लॉग पे नीचे कितना पॉपर के लग रहा है टेंशन टी तू अर फूरा सिस्टम मीचे एक्सिट्रेट कर रहा है यह से तो मैंने क्या बताया कि जिस तरफ अचलरेशन उसको पॉजिटिव मान ले भी बहुत बड़ा राकेट साइज हम इस रहीं है हम इस रहा है समीशन अपॉल दा पॉर्ष एक लिख रहा हूं मैं यह पॉडран गोड़ा की प्रेकिशन आएक्सिटreath पर फॉजिटिव मान लगा है तो आप अचलरेशन प्रस के दिए अब में से ऊपॉज़ेशन बहुतिटिव कर तुम इस तरफ फॉजिशन निचे टीजिशिस मेंसे इस तरफ के टींचलरेशन इस कुछ लोग इसको फॉर्ट भी बोलते हैं कि अगर कोई चीज नीचे जा रही है तो इस्टिंग में टेंशन कम हो जाएगी समझो तुम खीचे हो किसी चीच को तो दम जागा लगाना पड़ेगा तुम थोड़ा थोड़ा छोड़ रहे हो मतलब नीचे के तरफ को एक्सलेट क कर रहा है तो इस्टिंग में टेंशन कम हो जाएगी तो किस से कम हो जाएगी जी वाइनर से कर देंगे यह हम आगे पढ़ेंगे सूर्व फोर्स के साथ हम जासे करते हैं को तो अभी के लिए लुच जाओ और टीवन निकाल लेकिल हम क्या करेंगे यह है और यह भी है और ज इस दो टीवन कितना आ गया इस माइन अगे यह आपने देखोगा जी माइन आ रहा है तो तुछ लोगे शॉर्टकट में भी प्रॉब्लम कर देते हैं मतला मुझे इस अभी लेकिन नहीं है मैं आगे यह तो आगे हम रहाद रहेंगे इस चीज को आगे जों को आगे जों कर इसके अंदर कि जब भी चीज नीचे जाएगी ब्लॉक नीचे जाएगा तो डिरेक्ट्ली आप लिख दो एम इंटो जी माइनस है केंशन को जब भी ऊपर जा रहा है तो आप एम इंटो जी प्रॉस से लिख तो यह कोश्चन है और यह इसका solution बता रखा होगा इसके अंद अब एक special case है special case क्या है कि मानलो string जो रहा है बहुत लाइट है अगर string बहुत लाइट है तो यहाँ पर tension का value इतना हैगा m इंटो जी माइनस है इस पॉइंट बहुत लाइट है तो यहां पर tension है और इस पॉइंट बहुत लाइट होगी जो चोटा है न वो खट जाएगा अगर इस पॉइंट लाइट है तो यहां पर tension हो जाएगी तो यहां पर tension हो जाएगी तो यहां पर tension हो जाएगी तो अगर इस पॉइंट बहुत ह लेटेवे चलते हैं, जयसे इस case में, अगर यह दो blocks है, तो यह एक case में दो string हैं, एक ध्य है string है और यह string है, if a string को उगर light बाणेगे तो यह tension अगर t1 है तो यह पे t2 के value यह तो t1 के बराबर होगी, तो यह t1 और t2 बराबर होगी और t2 बराबर होगी, the tension T2 is same at the point, the tension T3 is same, the tension T1, T2, T3 may be different, if the pulle is also light, then T1 is equal to T2, अगर पुली भी light होगी, यह पुली भी light होगी, तो T1 और T2 भी, तो अपर बेसिकली मैं एक क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि T1 और T2 जो है, वो बराबर ही अपर मान के करेंगे अगर पुली को भी light मानेगे, और स्टिंग को भी light मानेगे, तो इसको भुमाने के लिए अगर यह इस तरफ भुम रही है, तो T2 की तरफ ज्यादा कीच ना पढ़ेगा, तो उसकेस में T2 is more than T1 होगी, अगर इसका mass होगा तो, यह कीच मोट करके रहो, सुनाज कर रहो, पहीं अगर तो इसको भुमारे हो इस तरफ और मास है इसका, तो धक्का जड़ा लगाना पड़ेगा ना, दम जड़ा लगाना पड़ेगा, तो C2 जादा हो जाएगा T1 से, अगर यह इस तरफ भुम रही है, अलपा, एक्सिलर, उसको बोलके एंग्लो एक्सलेट ने रोटेशन क अब इसको भूल जाओ, अब इक लिए क्या मान के चलेंगी कि कुली है, वो light है, frictionless है, जो string है वो भी light है, उसका भी mask है, अब ने इस topic हमारा pseudo forces आएगा, तो मैंने मैं एक ट्रॉपिक छोड़ गया था, वो मैंने pseudo forces के लिए ही चोड़ा था, वो एक बार पहले हम कर लेते है यहां फर फेले pseudo force कर लेते हैं, फिर वो topic सब्राज है, कोई पर नहीं पढ़ता, वो topic भी फटाफर से कर लेते हैं, pseudo force कर लेते हैं, तो pseudo force का जो example दे रखखा है, इस के लिए रखखा है, समझा, तो इस situation को देखो, मैं इसको numerical values देके भी सब्या दूँगा, पहली situation को देख पहली, तो situation में किया है, दो frame है, एक frame है, s dash, और दूसरा frame है, s, frame का मतलब origin अलग है, x और y axis अलग अलग जरे से चुरू होगी है, एक particle p है, इस पर कोई force लग रहा होगा, यह accelerate कर रहा होगा, तो एक तो acceleration of particle with respect to s दिखेगा, एक acceleration of particle with respect to s दिखेगा, यह accelerate कर रहा है, तो एक s dash इसको accelerate कर रहा है, एक s इसको accelerate कर रहा है, और a यह frame को accelerate कर रहा होगा, a 0 से, एक होगा, acceleration of s dash with respect to s, अब उसको पता है कि जैसे relative velocity में equations होती है, वैसे हम तीनों को वीशनों equations लेख सकते हो, equations क्या होती है, acceleration of particle with respect to s dash, minus acceleration of particle with respect to s, this is equal to, इसको उल्टा कर दो, यह बन जाएगा, acceleration of s with respect to s dash, बन गया ना, acceleration of s with respect to s dash, तो यह एक तरीका है लिखने का, और वे तरीके उसको पने है लिखने के, जेखो क्यों कैसे बनागे यह समझे लो, a p s dash को लिखा गरो, a p minus a s dash, तो s dash में के आगे minus आगे, और minus of a p है, तो a p लिखी cancel होगया, और minus of a s है, तो वो minus minus plus बिल तो a s positive आगे, a s dash negative आगे, अधर confusion होता है तो बतारों, बहुतो s के साथ positive होगया, s dash के साथ negative होगया, इसका अगा सब क्यों होता है, a s minus a s dash, तो यह equation हमें करेक्ट है, यहां कर बात समझे में अभी, अब इसके वेक्टर भी लगा रहे है, कोई लिखत नहीं होते है, तो यह a s dash is equal to a s plus, ठीक है यहां तक अपना भी आ रहे है, is equal to a ps, इसको क्या कर दिया, a p with respect to s dash को यह रिखत दिया, a s dash, इसको क्यों हो लिखत है, minus a s dash with respect to s, इसको उल्टा कर देंगे, velocity of a with respect to b क्या और negative velocity of b with respect to a, a with respect to b क्या होगँ, negative acceleration of a with respect to b क्यों होगा, इतना यह सब समझदनी है तो कि दिकत नहीं है रुख जाओ थोड़ा सा फॉर्वर्वर्ड टोले स्रेक्चर को मैं नुमेरिकल वैलो लेकर समझा दूगा तुमको क्या भोलना चाहरा है यह पूरा क्यों ठीक है अब कि मास से मल्टिप्लाइ कर दो तो यह बन जायेगा एयं मजाया ऑज चाह किसका इसपर्टिकल की amount तो यह तो inertial frame था, यह अपनो कॉंसा frame था, S अपना inertial frame था तो अगर मैं mass into acceleration लिखता हूं inertial frame का तो क्या देगा में पर? actual forces देगा, तो मैं क्या लिखना हूं यहां पर, this is equal to actual forces minus mass into acceleration of s dash with respect to s. अच्छा, what is the acceleration of s dash with respect to s? यह भी a0 के बराबर है, तो इसका मतलब क्या हूँगा, यह equation लिखना ही, mass into acceleration of particle with respect to s dash is equal to forces minus m into a0. इस equation का मतलब संच्छा, इस equation मतलब क्या हूँगा, कि मैंने अगर किसी particle को देखा with respect to s dash, s dash कुनसा frame है? s dash कुनसा frame है? s dash is non inertial frame. अगर मैंने किसी particle को देखा, मैं रिसके to s dash, s dash कुनसा frame है? non inertial frame. तो उसकी equation के लिए, मैं f को लिखूँगा ही लिखूँगा? उसकी equation बढ़ने के लिए, मैं f लिखूँगा ही लिखूँगा? minus मैं एक करूँगा, mass into acceleration. minus मैं करूँगा, mass into acceleration. mass किसका? mass of the particle. acceleration किसका? acceleration of the s dash with respect to s. तो फिए equation में करेक्टर जाएगी. Newton's laws of motion मैं उसके लिखूँगा, उसके लिखूँगा ही, f आती. mass into acceleration किया था? f के लिखूँगा आता. लेकि मैंने यहां पर साथ मिखूँगा करती है? minus करके किसको m a0 को. इस पूरी क्षीश को हम बोलते हैं सूदोफोर्स. तो जैसे a किया आगे आपने पास, इसको a भी लिख सकते हो. अभी a किया है? a of, मैं इसको दंग से लिखना हूँ, a of particle with respect to s dash, this is equal to f minus m a0 upon m. तो this equation relates to this, acceleration of frame comes into equation of particle. Newton's second law is not valid. Newton's second law is valid. Newton's second law is valid. एक स्थे mass into acceleration, as seen by this, s dash is equal to f. लेकिन थी एक्वेशन नहीं है, active equation क्या है? m a of particle with respect to s dash is equal to f, minus m a0. a0 क्या है? समझ रही हो? तो एक रर मारा है, अभी इसन ही कोई दिक्कास ओली बात नहीं है. यह extra term मारा है, m is the mass of the particle under consideration, a0 is the acceleration of the working frame of reference with respect to, तो इतना यह अपन को करना है हावेवर भी, people spend most of our lifetime on the earth हम जालत जालत एर्थ की हिसाब से पाते करते हैं तो हम क्या करते हैं कि हम Newton के law को change नी करेंगे तो हम क्या करेंगे लिखेंगे इसमें we are so familiar with the Newton's law that Google district like to use a 12 law of Newton law even if we use it तो हम basically Newton के law को change नी करेंगे आपने calculations के लिए यह actually Newton law follow नी करता यह रिखेंगे नॉननिशल फ्रेम है रहा लिकें हम क्या बोलेंगे, हम नॉननिशल फ्रेम में एसे से लिखेंगे इससे उसे उसके नीटन के law valid हो जाएंगे तो अससे लिखेंगे करने हम कहीन हम एक हम एक minus ma0 minus of mn force extra लगा देगे यह लिखा हुआ, this can be done if we agree to call a force acting on the particle then while preparing the list of forces in the particle, we include all the real forces as well as and also include an imaginary force यह जो extra forces को include करके और फिर equation लिखेंगे फिर अपनी equation इसके पर अपरा जाएगे तो मतलब Newton के law को हमने थोड़ा नहीं Newton के law को हमने क्या कर दिया है? सेम रखना और एक imaginary force को हमने यूज कर दिया उस imaginary force को हम क्या बोलते है? pseudo force, आगे लिखा हुआ होगा उस imaginary force को हम क्या बोलते है? pseudo force आगे यह भी लिखा हुआ है कि इस्टिल वांट तो यूटन सेकेंडर इस total force equal mass times acceleration इसका पूरा पूरा pseudo force को inertial forces भी बोलते है अब मैं इसका पूरा समझा जेता हूँ तुमको कैसे act कर रहा है? कैसे इस गाम है? और यह भी बतायता हूँ कि कहा यूज करना है कहा यूज नहीं करना ठीक है ना? एक example लिया हुआ हुआ है वह example हम बाद में करेंगे जो पूरा टेड़ा example है कहले भी simple इन एक example करते हुआ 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 है जैसे मान दो एक बंदा है वह पहर से बंदा हुआ है अलवो fixed है दूसरा बंदा है जो की accelerate 2 meter पर 2nd square यह बंदा है यह यह बंदा एक block है जो की 10 kg का और उसका मास से 5 kg और उसका मास से 5 kg 5 kg इसको 1 मान दो force को 15 मान दो 15 mutants 5 kg अब अगर जो एक ही बंदा हुआ है एक बंदा हुआ है आपन ज़ती stationary है 15 mutants का force 5 kg के लेगा क्या acceleration होगा इसका acceleration होगा 3 meter per second यह है acceleration of block with respect to a यहां तक बाद समझने आ गए यहां तक बाद समझने आ गए तू क्यों होगा because actually no acceleration के रही नहीं है इसका 1 है तो इसके respect में इसका acceleration कीतना हो गया अगर यह 1 meter per second से आगे जा रहा है यह 3 meter per second से आगे जा रहा है तो इसके निसाफ से 2 meter per second से आगे जा रहा है relative velocity जासे होती है same way relative acceleration होता है relative velocity जासे होती है same way relative acceleration होता है एक second में इसके यहाँ था एक second में इसने 1 meter कवर किया इसने 3 meter कवर किया तो इसके respect में इसने कितना कवर किया तो same way में acceleration होता है तो इसके इसाफ से acceleration कितना है 2 इसके इसाफ से acceleration कितना है यह 5 है 3 अब यह दूना पर बातें कर रहे है क्या बाते कर रहे हैं। देखो बाते ऐसे ध्रिंच में, A है, A भी है, A बोल रहा है। A बोल रहा है। कि block पर force कितना था? fundamental element B भी बोल था ? मैंने भी देखा, कि block पर force कितना था था ? बई जो force हो था force है, वो तो actual में force है , वो चेंज नहीं होता。 तो force जो एक्षिल में वो कभी चेंज नहीं होता है, तो A ने बोला कि 50 इंटर को force है, B ने क्या बोला 15 इंटर को force है, B ने बोला कि मैंने acceleration node किया 3, B ने बोला मैंने acceleration node किया 2, B ने सही बोला, इसमें कोई दिखर रही है, A ने बोला surname को क्लास में पड़ाय था, कि force equal to pass into acceleration होता ह A ने बोला कि मेरी इंटर को equation है, 15 is equal to 5 into 3 correct आ रही है, B ने बोला अच्छा मैं भी equation लगाता हूं, तो मैंने equation लगाई, मैंने force equal to mass into acceleration, अ अड़े मेरी तो गळत आ गई, पांगर बढ़ता ही, A ने बोला तेक दिक्कती है कि मैं तो यह चैसा ब across the frame of collaborator इसलिए मैं बैटर्स को पे हो रही है इसलिए एक ले लगा है ये दूने ही लोंगे साही है टोने ही लीकिन स्पिए क्यमीछा भ्रेश्फर सचीन ही रही है वो बी ने बोला च्हरने को बने लो आपने ख सवह से लोगा है व स्टनजर फोर्स क्या हुता है गज्ब नॉन्षर फ्रेम आपररेंस भी ने कैं बौला क्योंकि मैं नॉन्षर फ्रेम 思़ुयर्स नूहरँ और बनाऊंगा और मै कन्दर को टुक्ष गॉर्स लगॉई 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 लेकिना एक और साथ में वह कोटामगा तो मैं एक फोर्स लगाँगा, इसको इसे समझ लिया है परो, किस तरफ लगाँगा, जिस तरफ मैं एक्सलेट कर रहा हूँ, उसके आपोजित, वी ने क्या बोला कि मैं आपाइस पीड करता हूँ, वी ने बोला कि मैं जब ब्लॉप का डियाग्रम बनाऊँगा, मैं जब इंटू मेरा अखलरेशन गुदका फुद का अखलरेशन लगाँगा, इस और ने गएक्सलेट कर रहा हूँ, उसके या लगाँगा? यह सुड़दमाइस अंतटर वे यह सुटफोड फोर्स से इमाजि से लगाना पड़ेगा, प्कि हैपैरेशन करेक्ड रंड IT कैसे मेरे यह पास total force कितना रहा है 15-5, equal to 5 into 2, 2 के है acceleration, 5 के है mass, यह के है pseudo force, और यह तो actual force अपने पास से ही, अब मेरी equation current बहुत रही है, अब दोनों वापते से बहुत संदे है, अब दोनों happy हो गए, कि हाँ मेरी equation भी correct है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, यह observation तो correct ही है, force बहुत र इसमें तो नहीं तोड़ेंगे, inertial frame में तो सही रखेंगे, non inertial frame में उसका mass into, तो non inertial frame में हम ट्या करते हैं, एक pseudo force लगा देते हैं, और pseudo force का, pseudo force का value कितना होता है, mass of object into acceleration of observer, और यह कहां लगाते हैं हम, direction क्या होती है, opposite to acceleration of observer, चाहे तो इसको note कर लो, ऐसे किया से, जिससे त कि काब लगाना है काब लगाना है, कुछ problem तो बिना सुदू force ही हो जाएंगे, जैसे ऐसे एक्जामपल दे रहा है, एक्जामपल देखो, एक pendulum is hanging, from the ceiling of a car having an acceleration, एक car है, तो में देखा होगा, जब गाड़ी एक्दम से start करते हैं, गाड़ी के ओपर जो लटका रहता है, mirror पे वह ऐसे हो जाता है, बैंड हो जाता है, पीचे के तरफ, गाड़ी सरफ टरन लेती वह ऐसे हो जाता है, यह देखा होगा, तो इसके ओपर जो pendulum लिटका था, वह ऐसे tilt हो जाएगा, यह एंगल को टीटा मान लेते हैं, acceleration a naught हे, a बाहन लेती है, फांट लेती है ठीक ना, find the angle made by the swing of the vertical, तो इस problem को मैं धोनो frame of reference में करूंगा, एक में किस में करूंगा, इसको और एक में किस में करूंगा रहा क कूँ Druck पर तूप प्रोट को अंधर बढ़े करोंगा और एक में इसके अंदर एक पर प्रोट को बहाँ बढ़े करोंगा यह कौन सा फ्रेम और एक्सेन प्राहाई को ग्रांट पर है यह जिसने पर रहे हैं लाल लाल भूस लाल जा ROM तो यह क्या मोलेगा कि मैंने देखा है कि PMP आभए को पेशेलरेशन इस था जा पाया है यह बोलेगा एसा एको इशतित्स है कि यह क्या कुणा हो जांग को पहले कि आपकता के सक्रेदuju के तो फेर्न पर रोगा है तो सबस्कों के औरने जाद है कbert आद फिल जाओ आप यह क्या बोलेगा, इसके क्या resolution भी करना पड़ाँ है, टेंशन लगड़ी होगी ऐसे T, यहाँ पर टेंशन लग़ रहा होगा T, यहाँ लग़ रहा होगा Mg, तो यह बन जाएगा T cos theta, यह बन जाएगा T sin theta, तो Y में equation क्या होगी? T cos theta-mg is equal to 0, T cos theta-mg is equal to mass into acceleration in y which is equal to 0, Xp equation क्या होगी? summation of all the forces in X equal to mass into acceleration in X, कौन कौन से force का दो है T sin theta? T cos theta, this is equal to M into A, तो दोनों equation से T sin theta equal to M आगे, दूसे से क्या है क्या T cos theta equal to mg, divide कर दो, 10 theta A by G आजएगा, तो इसका answer आगे 10 theta equal to A by, यह यह answer आता है, इसको रड़ी सकते है, तो 10 theta equal to A, इसकी बात करते हैं, इसका acceleration 0 है, कीक है, लेकिन जो भी सब्स डाइगाम बनाएंगे, तो इन डाइगाम में क्या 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 include करना पड़ेगा, इनको, सब्सक्राइगा, तो इसका, इसका acceleration 0, और किस तरफ नहीं कbbles hai, पीछे की तरफ, पीछे की तरफ क्यों? क्यों कि यह अगे जा रहे हैं है, जो आगे जाहेगा observer वह בפ्सलिह सब्सक्राइगागा, तो इतकी हो गया, और इसका कि summation of all the forces in x equal to mass into acceleration in x summation of all the forces क्या हो गया? x में t sin θ minus m a is equal to m into 0 इससे भी आगया t sin θ is equal to m a पहली ही आगई और y में क्या बन गया? summation of all the force in y is equal to mass into acceleration in y तो d cos θ minus of mg is equal to m into ay कितना है? 0 d cos θ कितनी ही आगई? md इस case में दोनों को divide खरों कि क्या बन गया? tan of θ is equal to a by g अब तुम बोलोगे सर दोनों equation same है लेकिन दर तुम बारी की से देखोंगे तो दोनों equation same है य में same है y में क्या है? e cos θ minus mg is equal to mass into acceleration which is equal to 0 या भी same है e cos θ minus mg e is equal to mass into acceleration which is equal to 0 x में equation का अलग है x में इसकी equation क्या है? इसने acceleration क्या देखा a तो इसकी equation क्या है? summation of all the force equal to mass into acceleration m into a इसका force देखता लग रहा है t sin θ t sin θ is equal to mass into acceleration ये इसकी equation है इसकी equation क्या है? summation of all the force equal to mass into acceleration इसका acceleration 0 है ये जो acceleration देखना को 0 है इसमें summation of all the force पे इसका force है t sin θ minus m a is equal to m into 0 आना दोनों को सेम है बैट पाइनरी दोपन को सेम आनसर आना आना दोनों को सेम है लेकिन equation लिखने का तरीक अलग हो गया तुम बोलो दे कि sir answer तो मेरा बिना pseudo force के भी नहीं कर रहा है फिर pseudo force का मतलब क्या होगा तो गो मैं समझाएता हूँ pseudo force कब use करना और कब use नहीं करना तो ऐसे problem में pseudo force को use करने के कोई औचित्ते नहीं है pseudo force कब use करना है तो उन problems को मैं बोलता हूँ आगे जादा इंप्सटे नहीं में धृट्प्राओब्लम के वह यह होती है वहीश को डब्ब्ब में दब्ब्बों कर भी होती है दब्बमें दब्बा स्टेन है लेकिन डब्बे पर नब्बा ज्यादा इंपोर्टेंट ए फूर्फोर्स के लिए क्या होगा कि एक ब्रॉंक बना देंगे और ये मास M है और इसका कैपिटल M है ये M1 M को माल लो और बोलेंगे ये अंगल कीटा है और ये स्मूध है और बोलेंगे इसका एक्सेलरेशन निकालो या इतना भी मत करो लिफ्ट मतलो ऐसे डब्बा लेलो ये अभी बनायादा तो हाँ चलो वह इकड़़ो देखा तो उसमें क्या करतेंगे कि ऐसे एक मास बना देंगे एक चोटा इम बना देंगे और ठीटा एंगल है और इसको एक्सेलरेशन ए देंगे माल को तो बोलेगे इसका एक्सेलरिशन निकालो अब ये प्रब्लम विद्स अनुको उसे कैंकि ओसवावब नहीं होगी क्यँग्टी ये ब्लॉक आज़े मूब कर रहा है और ये ब्लॉक इसके भी मूब कर रहा है इसलिए हम तो पता है इस block के respect में तो यह ठीटा एंगल पर ही वी और पर सुनुदुअ तो ground के respect में तो ऐसे भी और आ रहा आगे मुझाँ तो Kis-कुष Eиков को की उतक्षकार होगी ग्राउंड के रिस्पेक्टि किस डिरेक्टिन हो रहा है वो ही हम पता नहीं कर पाएंगे तो ऐसे ही प्रॉब्लम्स को तुम स्वाल करें किस से सुड़ो फोर्स लगा रहा है कैसे करेंगे कि हम इसका एक्सलेरशन ए है ना हम M का FBD बना देते हैं तो M पे मैं यहां से जेख्की observer को बढ़ा दूँगा इसके ओपर तो एक तो मैं इसके एमें लगाई दूँगा सुड़ो फोर्स और कौन सा पोर्स होगा और कौन सा पोर्स होगा M G होगा पसके फोर्स होंगे इन सब का समेशन ऐसा होना अच्छी कि इस एंगल के अलों यह ए तो इसको अगर तोड़ दूना M G को इस direction में और M A को इस direction में तो देखो M G के components यह थीटा है तो यह 90-ग तो यह बन जाएगा M G वैसे पता है M G का along the plane साइन बनता है, साइन अफ टीटा यह बन जाएगा M G कॉस टीटा यह M A है तो यह बन जाएगा M A कॉस टीटा और यह बन जाएगा M A sin टीटा तो इसको काट सकते हो, तो अपने पास क्या आएगा कि perpendicular to plane कोई shifting नहीं हो इसकी perpendicular to plane कुस्मूज नहीं कर रहा है, यह example वापिस लूंगा नहीं पर क्या लिखनेंगे, perpendicular to plane acceleration is equal to 0 अपने-mg j sin θ minus ma cos θ is equal to mass into acceleration parallel plane को ma parallel बोलो तो a parallel का बेढ़ निकों ज़िए था तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब यह है कि इसका ground के respect में जो motion होगा उसका हमको angle भी नहीं पता इसका ground के respect में जो motion होगा उसका हमको angle भी नहीं पता यूज हम very sure है इस डब्बे के respect में इसका motion हमेशा ठीटा एंगल भी होगा वापिस बताता हूँ ground के respect में ठीटा एंगल पर नी जाएगा टेड़ा जाएगा ऐसे किसी वार एंगल पर जाएगा उस एंगल का एंगल ही नहीं पता तो components कैसे resolve करोगे लिखत होगी और इसके respect में पता है ऐसे इंगल करेगा इसके respect में डब्बे की ऊपर ऐसी चलेगा लगा नहीं तो मुझे पता है कि डब्बे की ऊपर तो बात समझने आ गई लेकिन ऐसे कौन सा प्रोब्लम ने जो बिना सुड़ो पोर्स के डिफिकल इट अगा कर देंगे बद डिफिकल्ट कॉंप बनेगा डब्ली पर डब्लम बनेगा तो यह अपने चैप्टर खतम हो गया यह एक्जाम्पल अपने करी लिया अब एक उपर अपने लाइन छोड़ी थी पेज नंबर एक बार तो मैंसे बार मदा फोल के बाट तो पेज नंबर निकाल लो 65 65 पर पैराग्राफ है इनर्टर फ्रीम अदर देन उसमें बस एक चीज़ लिए है कि अर्थ तो इनर्टर फ्रीम लेते ही है अपन लेकिन अर्थ क अर्थ के अर्थ के अर्थ के डेक्ट में असल्राडेरेटे नहीं है उसको पर क् Node लेकिन 라मी लेकिंव sich अपने यह नोन इशलार में कैया होंगा वो ही अक एक टैकल अगया सबकार कि यह के अगर इस்को हघंग इस नayı होंग्म तो इक हुख तीव कि एपी चीज बोली किये है जैसे इस इस स्क्रीटन को पढ़ो दोसे ट्रेंड मुवी इननिंफॉर्म विलॉसिटी फिस रस्पक्त टू ग्राउन प्राउन प्राउन एक्धूरेशन नहीं है एह plane find is uniform velocity uniform velocity विजेशे हैं हार example is of Inertial frame पीजे सारा के सारा क्या है? Inertial frame क्यों है ? because acceleration of s dash acceleration of frame with respect to original frame is equal to zero है तो दोनो acceleration्स जो अपन देखेंगे s frame से भी और s dash frame से से भी same आएंगे और acceleration से भी आएंगे तो forces भी change आपन को नहीं कडना पड़ेगा तो बस इतनी सी बात की चीस को मैंने शुड़वा दिया था, कोई बड़ी बार ही है तुम इतना जान लो, इनरेशनल फ्रेम अर्थ को मानने लो हमेशा भी कल्कूलेशन के लिए, नॉन इनरेशनल फ्रेम वो फ्रेम हो जाएगा जो अर्थ के रेस्पेक्ट में जो इसके लिए नॉन इनरेशनल फ्रेम से लिए जाएगा जो नॉन इनरेशनल फ्रेम से और इनरेशनल फ्रेम दोर से कर सकते हैं लेकिन जो कंडिशन ही आजाए कि एक्चुल ग्राउंड से अपन को इसका मोचन दिखने में दिखकत हो जाएगी अंगल ही पितकर ने में दिखकत हो जाएगी तब अपन क्योड़ पोर्स लगाएगी और तब उसका कैलिशन करेंगे अगर इसमें ऐसे प्रॉब्लम नहीं मिलेगा तो मैं करवादू नालस से ऐसा प्रॉब्लम बाकि साथ प्रॉब्लम वैसे सिंप्ल ही हो जाएगे एक ना इसे अपना स्वारा के सारा स्वार्मा का नूट्रिंस लोस अफ मोचन का सियोड़ी था अपन अब सौर्ट हम अब कर रहे हैं वर्ट आउट एक्जाम्पल्स लोस अफ मोचन के एक्जाम्पल्स में काफी इंपॉर्टन्स करें तरहे हैं कि आपको इसमें समझ में आएगा इक्पेशिंस कैसे पॉर्म करते हैं तो बच्चों कर देख रिजॉशन और पोर्स इतने एक्शे से क्लियर यह होता है वो यह निहीं समझ पाते है कि रिजॉशन इस डिरेक्शन में करना है तो उसके लिए एक चीज़ बतायता हूं कि पहले एक्शिस चूज करना इंपॉर्टन्स है जिसे एक सिंपल एक्जाम्पल लेता हूं एक है यह दो चार्जीस हैं अब आपको पता है दो चा अब आप इसको रिजॉव कर सकते हो या तो इस और इस डिरेक्शन में कर सकते हो या फिर इसकी पर्पेंडिकल भी कर सकते हो तो पहली चीज़ तो एक्सिस चूज करना है अब एक्सिस कुछ भी चूज कर सकते है वैसे तो लेकिन दूसरा पॉइंट क्या होता है कि जो भी force ने फोर्स एक्सिस के ळूँद लोंग योए को परिए ऊक्सिस मेद करते हैं vag World निए quay इस एक्सिस करना पड़ेगा मैंमória तो सब्सक्राइब निएक्सिस करना पड़ेगा और यह एक्सिस परिजाओ किया विए प्ञेदा successful Mu एकसिस के अलोग ज्यादा से ज्यादा पोर्सेज करनी है आपन को यह तो दो चीज़ कर लो एकसिस करने के लिए पहला स्टेप तो है एकसिस चूज अलोग विछ प्रिजिए नंबर ओ फोर्स इस maximum. एक तरी चीज इस इंपोर्टेंट है, एक स्कॉंसे चोंसे करने, इसके आ ओ फोर्स इस माकसिम यहां फिर कभी-कभी एक स्कॉंसे ब्लॉग एक पार्टिकल है, वो स्वाइट करेगा इसके आ लॉग तो एक स्कॉंसे निकालना पड़ेगा nization has to be found, has to be , आभ आघे ऐद समच में आगई, तो अब इस example भा से लिगाटvida है, cape caps seosusp ici, journey Newton ns loss of equation लीखेंगे sûr आपको यी भी उता करना है so in secret 3rd, Third, एक बर एक्सिस चूज़ करें, इसके बाद के important point है, कि forces along the axis need not to be resolved, need not to be resolved. जो axis के along forces उनको resolve नहीं करना, जो axis के forces along नहीं है, उनको ही resolve करेंगे. तो यह तीन point यहाद रखो, यह तीन point important है, इस पूरे examples में, इस पूरी जो भी, जो भी, देखो, लुटन स्लों से simple सा होता है, x is equal to m, तो अपनको अपलाय करना हाँ चाहिए, तो इसलिए आप बार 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 बोल रहा हूं, और की axis को चूज़ करो सबसे पहले, कैसे चूज़ करो, कि number of forces जिसके एक along maximum हो, वो axis चूज़ कर लो, दूसरा क्या है, या फिर इस ती along axis से निकाल रहा है, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो यह axis चूज़ कर लो, और forces around the axis need not be resolved, यह simple सी बात है, अब हम चालो करते है first example से, first example है, ऐसे दो strings है, एक block पर लगा रखा है, alpha और beta angle पर, तो हमको निकालना है, tension निकालना है, इसके अंदर tension, इसके अंदर tension, इसके अंदर tension, इसके अंदर, इसके अंदर इसके अंदर की बात है, इसके अंदर की बात निकालने के लिए, मैंने बताया है, को tension में क्या करना पड़ता है, हमको, string को काटना पड़ेगा, और जो block को free करेंगे, free body diagram, उसमें जो string है, उसको अपनको tension से replace करना पड़ेगा, यह N हो गया, यह T2 हो गया, यह T1 हो गया, यह T1 हो गया, और यह N हो गया, अब बात है axis चूज करने की, लेकिन यह जो alpha है, अब यह beta है और यह alpha है, तो आप देखे हो कि इसके along की चूज करूँगा, तो दो force हो जाएंगे, इसको resolve करना पड़ेगा, इसके along की चूज cos beta, उपर क्या बन जाएगा, T2 sin beta, ठीक है, T2 का दो तरफ कर देखे हैं, ऐसे T1 का कर देखे हैं, इस तरफ T1 sin alpha, और उपर क्या बन जाएगा, T1 cos alpha, अब एक बार axis चूज करूज करने तो इसको और इसको हटा सकते हो, आप गया, तो यह क्या बन जाएगा, तो यह क्या बन यह क्या बन जाएगी, उपर की तरफ, force is minus, नीचे की तरफ, इकोल तो 0, अगर T1 sin alpha plus T2 sin beta minus mj is equal to 0, एक बन जाएगी, T2 cos beta minus T1 cos alpha is equal to 0, यह इसको सारा की सारा part है, इसके बाद की mathematics से, इसके बाद आप कर सकते हो, पुरा की पुरा, ठीक है, देखे हैं, तो पहली क्या बन ज sin alpha plus T2 sin beta minus mj is equal to 0, और दूसरी क्या बन जाएगी, T1 cos alpha is equal to T2 cos beta, अब यह mathematics लगाते है, इसको solve कर सकते हो, T1 निकाल सकते हो, T2 निकाल सकते हो, ठीक है, T1 और T2 दो variable है, तो वो तो mathematics निकाल कर सकते हो, उस चीज में जाजा मत पढ़ो, क्योंकि यह से नहीं देंगे, नेक्स्ह budget क्यो तो यहां, निकाल को सकते हो, निकालना है और इन तोलों के बीच पर प्छोर्स निकालना है टीको अंधय कि? अब यह कर सकते हैं कि डिप्रें डिपने अक्सिपने चूस करेंगा इस सब्सक्राइब करने just यह इस तरफ expected कर सकता थाव you can कर लेंगे, इसके अंदर X इवाल ही चूस कर लेंगे, तो M2 करकर प्राइट की बनाऊंगा, तो उपर टेंशन T लग रहा होगा, नीचे M2G लग रहा होगा, और इसके अचलरशन 0 तो इसके लेक्शिन आगे T-M2G is equal to 0, तो T is equal to M2, तो M2 हो गया, कि यह चाहिकेनल, शेंगे बनाऊंगों उपर टेंडर मी रहा होगा, तो M2G की बनाएंगा महका, तो M1 कर तो मैं सॉलमेधन को रहा होगा, य आगत प्रेंशन G कर मेंना है,ि अज leon the lengल और N रहीं since a,iledning the Gomez is the same, वो sin theta होता है, और perpendicular to slope component होता है, वो cos theta होता है. तो मैंने बता है, इस में resolve किया है? कि direction में करना है? तो पहला case को दोना है करते हैं, इसके 3 forces बना है. लेखोर 2-4s already perpendicular, नौर्मन रो टेंशन. तो पहला तो अपन को यहां से समझना आता है कि, इस axis और इस axis के बाग अपन resolve करेंगे. तो N को resolve नहीं करना पड़ेगा, N already axis पे T को resolve नहीं करना पड़ेगा, N बन G को resolve करना पड़ेगा. तो ऐसी देशन को यहां से लेखोर अगर आपनी accelerate करता है, तो इस direction में करता है, तो भी अपन इस direction में resolve करते हैं, इसके perpendicular resolve करते हैं, तो इसलिए है ना, जब भी slope वाला problem हो, slope वाले problem में हमेशा मानते चला, along the slope resolve करना होता है, और perpendicular to slope resolve करना होता है, और इसको रठीलोच है, ऐससे simple ही है, कि along the slope, slope S से चालू होता है, और sin θ भी ऐससे चालू होता है, along the slope जो एंगल जो component आता हो sin θ आता है, और perpendicular to slope जो component आता हो cos θ आता है, अब इसमें tension को resolve नहीं करना, n को resolve नहीं करना, x इसमेरी कॉन सी यह वाली, और यह वाली, कॉनसा बजगा, mg बजगा, θ बूल जाओ, m1g का resolution में जो पता है, इस तरफ आएगा, m1g sin θ, और नीचे की तरफ आएगा, m1g cos θ, इसको आप cancel कर दो, तो इसको तो नहीं करते हैं, तो n उबर की तरफ है, m1g cos θ, और नीचे की तरफ है, इस तरफ m1g sin θ, और इस तरफ है t, अब यह move भी कर रहा, तो इस axis के about भी इसका जो acceleration है, वो 0 है, तो net force 0 होना चाहिए, और इस axis के about भी इसको net force 0 होना चाहिए, because acceleration की है 0 है, तो अगर मैं इसके about लिखुए, इसको आपन x axis बोलते हैं भी, इसको आपन y axis बोलतेंगे, इसके about अपन लिख्षिंग सिंगा जाएगी, t minus m1g sin theta is equal to 0, तो अच्छा यह tension और tension के पराबर है, क्योंकि string same है, यह क्यों बन जायेंग? इसके लिए equations क्यों बन जाहेगी? देखंगो इसके लिए equations में बन जाहेएगी, t minus m1g sin theta, तो इसमें को टेंशन निकालना होगा, एक N निकालना होगा, और क्या निकालना है, एक TETA निकालना है, तो टेंशन N और TETA वेरिवल है, अब तुम देख सब क्यों टेंशन को M2G पुट कर दो, तो M2G आजाएगा, कानलना है, तो learner सब्सक्राइगा, तोまぁ तो संट उसमें निकालना, शहिंता कर दो, मैंनों टेंशन मान ब्लाना, दो सिंटस को टेंशन को सब्सक्राइगा, तो यह इमपो सब्सक्राइगा, कि यह इंप्रइशन है औरुटत Safe पीटा कंटिड इसे स्वाल किसे स्वाल करते हैं, जो चाल्कुलीशन ऐसे पी मुझेंगे, तो एक्सेलरेशन निकाल लोगा और टाइम निकाल लोगा तो अजुमिंग देन तो पोर्स इस यूनिपॉर, फाइं इस मागनेटी ओर निकालना है तो एक्सेलरेशन निकालना है, तो एक्सेलरेशन निकालना है तो मास से मुटिफ्या करके force निकल जाएगा इसके अंदर भी कोई खास बखार नहीं है समझ भी आजाएगा तो यह Newton's loss of motion का problem नहीं है है इसन नहीं है Kinematis का problem ने ने देखे है fourth problem तो fourth problem के अंदर 10i cap plus 5j cap दे रखा है अपनको force दे रखा है अपन acceleration निकल सकते है अर acceleration पठा पड़ गया तो position अपन निकल सकते है अगर यह vector का भी सवाल होगा Because x and y में दे रखा है पनकोछीजे तो अगर x और y में चीज़े रखा है तो x कंदर अलग acceleration निकलेगा y कंदर अलग acceleration निकलेगा तो x कंदर कितना है 1000 तो X कितना होता है, UP पर साफे T², तो X कंदर X आगया अपने पास, U कितना है, 0 है, यह एक्सलेशन निकाल लो, X कंदर कैसे निकाल लो, force in X upon mass, तो 10 upon 10 आजाएगा, लेकिन वो 10 कितना है, ग्राम केंदर है, तो 1000 निटर पर सकंदिफका तो displacement आगया, तो displacement आगया अपने पास, अब Y कंदर पी सेम काम पढ़ना है, Y कंदर exploration नितना होगा, force of Y upon mass, तो force of Y upon mass करेंगे, तो यह Y कंदर exploration आगया, तो Y कंदर Y पता पढ़ गया, displacement पता पढ़ गया, Y is equal to ut plus rp t square, ठीक ना, तो position कितनी आएगी, X i cap plus y j cap, अब X जो आए था, Y cap plus y जो आए था, जो आए था, ठीक है, ठीक है, next देखते है, 5th, अब फिफ्ट में एक short technique बता दुका मैं, वो भी देखते हैंगे, तो फिफ्ट question देखते है, with what acceleration should the box of यह acceleration किससे जाएगा नीचे, so that the block of mass M, यह block का mass के रहे है, M है, exerts a force Mg by 4 on the tape, floor of the box, यह box है, यह block है, तो यह किस acceleration से नीचे जाए, कि इन दोरों के बीच में जो force लगा है, Mg by 4, तो ठीक है, मैं इस block का pre-order diagram बना देता हूँ, अगर यह box को नीचे Mg by 4 से push करेगा, तो box भी इसको Mg by 4 से उपर push करेगा, तो इसका जो diagram बनाऊंगा, उसमें Mg by 4 नीचे नहीं बनाऊंगा, यह push कर रहा है ना, इसको box को, box इसको उपर push कर रहा हूँ, तो उपर की तरह आगे है, Mg by 4 force, इसको pushing force है, जो normal के बराबर है, इसका Mg नीचे के तरफ होगा, Mg, और इसका acceleration नीचे के तरफ है, A, और कोई force नहीं है, तो gravity इसको full कर भी है, एक box इसको push कर रहा है, इसको नीचे push कर रहा है, तो यह इसको ऊपर push कर रहा है, तो इसको ऊपर push कर रहा है, तो इसको उपर push कर रहा है, अब equations लिख देते हैं, तुझी तरफ एक्सलिएरेशन होते हैं, उस तरफ positive मार लेते हैं, तो mg-mg by 4, mg-mg by 4 is equal to m into a, एक इतना अगया पने पास, 3 by 4 और 3 by 4 और जीज़, अब सिंपल कुष्चन है, सीदा Newton's को law जिखना है, जिखना है, कोई लिखत नहीं है, और बहुत सिंपल कुष्चन है, question हो जाए ठीक है तो किकना है 3G by 4 ठीक है अब इसकी short trick क्या है इसकी short trick क्या होती है normal reaction क्या होती है normal reaction होती है m into देखो हिस्षी को समझो जब तुम उपर जाते हो जब तुम उपर जाते हो किसी acceleration से lift एकदम से उपर उपना चालो करती तो भार ही लगता है और lift एकदम से नीचे आने कोशिश करती है तो भी हल्का लगता है तो जब कोई body नीचे की तरफ accelerate करेगी तो हल्का लगेगा जब कोई body उपर की तरफ accelerate करेगी तो भारी लगेगा तो जब भी कोई चीज उपर की तरफ जा रही होती है तो जो normal reaction होता है तो प्लस हो जाता है और प्लस क्या होगा जी प्लस ए होगा और जब कोई चीज नीचे की तरफ आती है तो normal reaction कितना होता है m into g minus a चाहे तो इसको तो याद रख सकते हो चाहे तो इसको याद नहीं रखोगे तो भी quotient कर लोगे लेकिन अगर पर इसको जाता है तो question होता है जैसे अपन n को क्या लिख देता n को पन लिख देते mg by 4 mg by 4 is equal to ये क्या था नीचे जा रहा था ना acceleration तो n is equal to mg by 4 is equal to m into g minus a एक कावल निकर जाता है जिस से भी प्लस खटावट कोशन होता है तो मैं इस चीज को यूज करणोंगा आगे, इस चीज को मैं आगे यूज करणोंगा, ठीक है, प्रॉब्लम्स करेंगा, ठीक है, ठीक है, नहीं देखते हैं, हमें प्रूफ करना है कि अगर यह एक्स इस्टस्मेंट होगा, तो यह जो वाइड होगा, उसका वहली पितना होगा, तो इसका प्रूफ करने कि बहुत तरीक होते हैं, तो मैं सारे मैप्टों को पता जेता हूं, और उनका यहां भी देखी तें कौन और से नाचए लग रहे ह तो यहां पे 1 cm एक्स्ट्रा रसी चाहिए अपनको, उपर वी 1 cm एक्स्ट्रा रसी चाहिए, नीचे भी 1 cm एक्स्ट्रा रसी चाहिए, जिवार समय आती है, यहां से लेकि यहां तरकी रसी को फिक्स है, यह 1 cm आगे गया, तो यहां पे उपर वी 1 cm, यह पुली यहां पे आ जा तो यहां से आगे कितनी रस्य लएगी सिछ और दू थे हुठ एंड भी थाह ओंसानों 있는데요 तो वह ऐसा भी कुछ ऐसे भता रखा है कि suppose the police displaced to b' गया and block to a' गया the length of the string is cb plus ba पहले यह length थी ना cb plus ba अब जो नही length बन जाएगी तो क्या बन जाएगी cb' plus b' e' and is also equal to cb plus bb' plus b' plus ba यह किसके बराबर cb plus bb' plus b' plus ba' यह नही length यह पुरानी length यहां से लेकर यहां तक की पुरान length यहां से लेकर यहां तक की नहीं लोगो इकपर कर दोगे तो a' का बने पित्रा जाएगा 2b' बना जाएगा अगर displacement of a twice है तो यह अपन तो इसको differentiate करेंगे तो अपन को अगर wanna acceleration b, जब अगर को प्रमसे की बात करेंगे तो अगर अगर इसका acceleration a है अगल भी दिया है, हम भी निकाल सकते हैं, तो अगर डिस्प्लेश्मён इसको लिए को देबल–डיOUGHो कि एक्सलेश्म ये मास M one है, मैंने बता है इसका एक्सलेश्म है अगर A बदो आजए एकक्त एक्सलेश्मён प्राज़ hunger Return S तो T is equal to, अच्हा, और यहां पर एगर मैं पुली को देखते हैं, तो F और T और T पुली के लिए मांटेशना का फोर्स का सम 0 अच्छा, क्यों अच्छा है? Because submission of call force is equal to mass into acceleration, mass 0 है नो कुछ लिखा, mass अगर 0 तो सारे समगा force के इतना उनची 0 नची तो इसके उपर तो tension लग रहा है, वो force के बरावर रहा है, force के इतना है, 2T है, ठीक है? तो एक तो equation आगे t is equal to m into 2 है, इसके लिए, ठीक है? इन्होंने a और a by 2 लेगी है, इन्होंने इस चीज को a और इस चीज को a by 2 लेगी है, तो वैसा नहीं करना, a f by 4 m आगे है, और इसका जो acceleration अब कितना आजाएगा? ब्लॉक का expression आजाएगा 2 a बसला f by 2 m, अब यह आगे जा रहा है, f by 4 m से, अब यह आगे जा रहा है f by 2 m से, अब यह आगे जा रहा है f by 2 m से, एक है? constant होती है, तो अगर यह v1 से move कर रहा है, यह v2 से move कर रहा है, तो v1 equal to v2 होगा, लेकिन अगर अपन ऐसे कर देख रहे हैं, कि यह उपर जा रहा है v1 से, खेटा एंगल पे, और यह v2 अंगल से आगे आ रहा है, तो along the rod जो इसके displacement से बरावर होने चाहिए, तो along the rod जो displacement से बर next सवाल देखो क्या है, एक ring है, मासवास दे रखता है, so that if the ring slides in the speed v, अगर यह v2 से slide करती है, तो block descents is v2 कॉस्ट है, पहल तो अपनों को यह शुपढ़ना है, बागी का सवाल देखते हैं, तो यह एक कुछ तो बना रखा है, यह ring है, यह ऐसे है, यह एक pulli है, यह block है, यह pull करना है, तो अगर यह v2 स्पीट से आगे जा रहा है, इसको v1 मान लेते हैं नीचे के तरफ, तो यह rope है, rope के along जो velocities बरावर होने चाहिए, तो यह तो along the rope यह velocity v1, यह velocity तो along the rope यह v1, और यह जो theta angle है, तो v2 कंपोनेंट, अब कुछ बच्चे बोलते है, sir, already horizontal है, इस spot कैसे resolve कर सकते हो, तो बच्चो ऐसा होता है कि मैं किसी भी velocity को resolve कर सकता हूं, जैसे यह velocity तो इसको मैं horizontal, vertical बिर्सॉल पर सकता हूं, यह अगर व1 यह यह तो यह बनके vcos theta, यह बनके vsin theta, लेकिन अगर यह बी है, तो इसको मैं किसी भी दो perpendicular direction में resolve पर सकता हूं, ऐसे, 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 कि यह बी दो, कोई भी दो direction मानों यह और यह, अगर यह angle theta है तो यह component आएगा vcos theta, यह बी sin theta, यह angle कुछ भी हो सकता है, ऐसे भी बना सकते है, ऐसे भी बना सकते है, theta change हो बस, टो यह बी है अगर है, तो इसको तुम दो components resolve कर सकते हो, इसके अलों और इसके लों, यह कितना होग है, नहीं, दोनों का भी लागर समझी, तो vcos theta along this string और v1 नीचे के तरह, तो v1 किसके बना मुला जाएगा, vcos theta के तो, v1 is equal to vcos theta, तो हमने पहले चीज़ प्रूफ कर दी, कि ब्लॉक की speed change रह रहा होगा, v1, v1 is equal to vcos theta, तो यह अपन प्रूफ कर चुके है, next है, with what acceleration will the ring start moving, if the system is released from rest with theta is equal to 30 degree, with what acceleration will the ring start moving, तो अब इसके मासे से देख लेएपन, तो ब्लॉक का मास 2M है, रिंग का मास M है, तो रिंग का मास M है, इसको आपस से नहीं बना लगते है, इस equation को आपन या आपके से नहीं है, तो यह रिंग है, यह पुली है, यह ब्लॉक है, इसका मास 2M है, है, और B1 is equal to. इसकी street B1 है, इब पूचाएं की what is the acceleration of the ring, अगर system को फटीटा is equal to 30 degree पर चोडा था, तो फटीटा is equal to 30 degree का घर हमें चोडा, तो अपने बस relation इसके, B1 is equal to Bc3, अब अब है, तो इसका acceleration relation को है, इसको differentiate करके निकले रहा, तो इसका acceleration क्या होगा, इसका differentiate करेंगे तो a1, अब यहां पे क्या है दो चीजें जो चेंज कर रही है, तो इसको जब हम टाइम से डिफरेंशिट करेंगे तोई बनेगा, इसको पूरा लिशीत है, तुमको नहीं को दिखकर करेंगे तो यह बन जाएगा, तो यह बन जाएगा दिफरेंशिट अपर दिफरेंशिट इंटू D BY DT of B, इसको आप लिखतेंगे, अगर इसको थे क्या अगर इसका आपी जाएग तो इसको आप में अब जाएगा, तो इसको नहीं जाएगा दिफरेंगे, तो इसको आप बनेगे तो इसको अब नहीं पूरा पीयाँ आपनेंगे, अब इम्पोर्टेंट पॉइं तो यह वहला टर्म गिया तो उसकी कल्कुरेशन और होती हूँ, आइटी एडवांस के आप बहुत एडवांस सुप्शन हो जाता है, उसके लिए भी छोड़ दो, अभीके लिए छोड़ दो, अभीके लिए इतना हो जाएगा, a1 is equal to cos theta into a, तो a1 के आगे आपने पास, a1 is equal to a cos theta, और theta कितने इंफाटे डिए? अब यार, theta को सिश्टे जेना अच्छी होना है, a1 is equal to, अच्छा मैंने यहां पर भी कुछ दलती कर दी, नहीं मैंने कुछ दलती नहीं की है, minus t is equal to 2m into a1 के, इस equation को note पर कर देंगे, एक और equation इसके लिए बना लिए रिंग के लिए, तो रिंग के लिए equation क्या बनेगी, देखो, रिंग पे यह tension लग रहा है, टी ऐसे, कित आइंगल पे, तो यह हो, नीचे एक mg भी लग रहा होगा, एक normal reaction लग रहा होगा, रिंग, ऐसे slide कर रही है, तो रिंग को खीच रहे है, तो रिंग पे उपर 4 से रोड लगा रही होगा, तो रिंग पे एक normal reaction लग रहा होगा, एक tensional component t sin theta लग रहा होगा, और एक mg लग रहा होगा, horizontal में क्या रहा होगा, t cos theta, अब बच्चे क्या रहा होगा, बच्चे वर्टिकल में भी equation लग रहा होगा, जर्थ नहीं है, वर्टिकल में क्या equation होगी, n, minus t sin theta, minus mg, is equal to 0, n, n क्या है normal reaction by the rod, rod लेसर normal reaction रहा होगा, उपर की तरफ, तो n minus t sin theta minus m g is equal to 0 तो उसकी ज़वात नहीं है, आपनको तो इसका horizontal acceleration देखना है तो horizontal क्या है इसका t cos theta? horizontal क्या है इसका t cos theta तो t cos theta is equal to m into a अपने equation बन जाएगे तो रिंग के लिए equation बन गई? इसको कैंसे इकट दो? t cos theta is equal to m into a यह दूसरी equation बन गई? और तीसरी equation क्या है, a1 is equal to a cos theta a1 is equal to a cos theta तो यहाँ डाल दो a1 a के भी यहाँ लेकर आना है तो इसको लिख दो 2m into a cos theta तो इसको लिख दो 2m into a cos theta तो इसको लिख दो इसको डाल जाएगा अपने पास तो आपने पास, वो सारी mathematics calculation है उस सब को भूल सकते हो मेरे chemistry के दोस्ते हों बोलते है हमारा जो physics का teacher था, वो calculation करवाते हैं नहीं है तो calculation देख लेना, मैं तो समझा रहा हूँ अब इसके बंदर जो यह पूरी चीज है यह geometry से कर रखे, बढ़ इसको तुम छोड़ दो क्योंकि जो matter से कर रहोगा बहुत लंगा पढ़ेगा यह simple सो तरीक आपने पास v1 is equal to v cos theta है देखो यह मने समझा लिए हैं, along the rod along the rod, along the string जो displacements होंगे यह velocities होंगी वो same रहेंगे तो इसकी equation जो आएगी, वो आएगी v1 is equal to v cos theta velocity of the ring cos theta is equal to velocity of long ठीक है, फिर उन्होंने वो लिखती है सारे के सारे forces बकर है mg minus t mg minus t 2m 2m m की बराबर है 2m g minus t is equal to 2m into a1 a1 की तरह है a cos theta की बराबर है e cos theta is equal to m यह भी हो गया और यह उन्होंने use करे लिया होगा जो भी आएगा से साथ में आएगा ठीक है तुमको इतना याद रखना है कि along the string जो होता है along the route जो होता है velocities बराबर होती है उसको differentiate करेंगे तो acceleration आजाएगा ठीक तो एक तो यह तरीका होता है निकालने का constant relation दूसर तरीका एक और होता है virtual work method वह आपन और करेंगे जब आगे problems आएगे सारी चीज़े में एक साथ नहीं बितना चाहता है ठीक है तो यह है आपके लंबब प्रॉब्म है सिवने पड़ा नहीं तो इसमें दिया रखाएगी जो रोब है प्रॉब्म आपने को बोला है ने कुछ और दे रखाए चाथ क्लैंप के ब्रीक करने का मैं एक बार देख लेता हूँ आप इसे कुश्चन को पर लेता हूँ । एक है, द मैं बगल सुधे लेता हूँ इस बेन कलम सक लेता हूँ विजिए आउपAbsाट है। मैं बइट विजए स्टिगेज़ वांट उर्वॉॉ वोजंद कप एंच को लिए छो राटली के आउप हंपु ऐफ ह्पषावि मैं आउपट благी हैं.... इत्रिक्य जो ब्रांच उस्प्लिभ परास आउप का बही है और यह आजाएगा बहार अगर रोब के अंदर जो टेंशन है, और आउट आउट अग्राउंड डिप, इससे दिखकत दोरी में बुख लियाता हूं, तुम भी बुख लेके बैठ जाओ, इस भी बुख वर रोब का ठीयाता हूं, जा अगर बॉट अग्रोंग बॉट बॉट संट फिर सब्गाइप वर यह वर भी व्याम तो पहलेग्ठ पार साथ डंग और भी बॉट नजाएगा जाएगा जाएगे ड़क, के साथ तो यह एंगल 30 डिग्री का बंदने जाओंड के साथ आगे क्या है यह मैं बेंग 60 kg मास ऑफ मैं कितना है 60 kg यहां पर बंदर के तरह चड़ा हुआ है इसका मास है 60 kg इस पर जो उपर की तरफ की तरफ क्या एक्सलेरेशन हो सकता है कि मैं सेफ़ी क्लाइब करें यह मैंने गलत कर दिया टेंशन तेंशन यह है टेंशन का साइं 30 का कंपोनेंट यह ओगा उपर की तरह हो उसको ऊपर कॉण कीछ था है यह तेंशन कीछ था है वाट जो तो ऐसे जा रहा है ना तेंशन तो यह गलत 30 की तरह उपर की दिरह फोर्स कितना है ती साइन थर्टी तो यह ती साइन थर्टी अगर फीजिश्टी से ज़्यादा होगा तो ग्लैंप बहार आ जाएगा तो हमको इसका जो टैंशन हो सेवन थर्टी से ज़्यादा नहीं रखना उससे फुरा सा कम रखना है यह बात समझने आगे प कर सकते हो ऊपर की तरह फैसलेट कर रहा है उपर की तरह फैसलेट करते हैं तो टैंशन को एड़ कर देते हैं एम इंटू जी प्लस ए इसको लिमिटिग केस्ट में सेवन गान लेंगे तो आइम कितना है 60 इंटू 10 प्लस ए इस इपल तो 720 जीरो से जीरो गया 6 12 जा 72 ए कितना अगया तो मैक्सिमुल एक्सेट की तरह उना चाहिए मैं का तो यह तो के फॉट कटना चार्ज में बता चुका हूं अगर लॉंग कट करना है तो पूरा तो पूरा लिख लो मैंकिल एक्वेशन यह मैं है कि इसका मास एम जी नीचे लग रहा है सिम्पल याद रखो अगर कोई ची ऊपर एक्सेट करें टेंशन बढ़ जाएगी अगर नीचे की तरह एक्सेट करें टेंशन कम हो जाएगी तो यह अपने पास आंसर आ गया इसका ठीक है कोई सब्सक्रा करें सब्सक्राइस के अब कर दिखो एग पास उसका यह मैं बाकि जनर्ली आगए व अई सब्सक्राइब वाकि जनर्ली तुन डेख़े वीडियो जना पर तुम्हारे पास बोक नहीं है all the surfaces are friction layers, find the acceleration of M1, M1 the acceleration निकाल नहीं है, ठीक है। लिपो मैंने बताया था कि जब मैं बोल कि था कि constraint निकाल नहीं है, मतलब तीरूम की acceleration relation निकाल नहीं है, तो मैं क्या उस करूंगा, वो मैं तुमको बता दूंगा पाद में, तो अपनने पहले क्या उस किया था? कि जैसे यह वाला जो problem था, इसमें उस किया था? कि इसका length 1 meter बढ़ा, इसका length 1 meter बढ़ा, तो यह 2 meter बढ़ेगा, तो एक तो अपनने just imagination उस किया था? पहले तो imagination से करते हैं, दूसर अपने इस तरह से किया था, कि string अगर है, यह अगर b1 से जा रहा है, यह वी से जा रहा है, तो b is equal to b1 into cos of theta, यह भी तरीका जी उस कर आता है, तीसरा तरीका जो सबसे ज्यादा प्रचलित है, सबसे ज्यादा काम आता है, सबसे ज्यादा अच् tension into acceleration is equal to zero, tension to summation with acceleration equal to actual tension into dx zero होता है, dx एकल displacement, लेकिन displacement को differentiate करेंगे तो velocity आएगा, velocity को differentiate करेंगे तो acceleration आएगा, अब t2 dx के आई वर्क है, तो force into displacement वर्क है कि नहीं है, यह पन कट शुके नहीं है, तो मैं समते देता हूं कि कैसे काम कटता है वर्चलित मैं, तो रसी जो है, रोग ज खुद से कभी भी कोई भी रोग, खुद से कभी भी कोई भी रोग बर्क नहीं कर सकती है, और example मैं एक simple से example देता हूं, एक रोग से अपन तुन करके लेके जाते हैं, दो लोग से, ठीक है, यह रोग है, यह रोग है, अब तुम देखो, इस रोग में कुछ tension होगी, तो दे बांदो यह x, x1 आगी गया, और x2 आगी गया, अपन को पता है, यह x1, x2 पी पराबर है, लेकिन अपन प्रूफ कर रहे हैं, इस fundamental से, ठीक है, तो इस वाले ब्लॉग पे, जो रोग फोर्स लगा रही है, इस तरफ लगा रही है, तो इस तरफ लगा रही है, तो इस तरफ x1, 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 x2, x1, x2, x1, x2, x1, x2, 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 x2 यह क्याम करते हैं पहरे जो कुल्ली वाला सवाल था उसमें लगा देख लेते हैं जीसे देखो जैसे ये था इस एक कुल्ली था ये पोर्ष रिख लगा था तो किसकी बास कर रहा है रोग की बात करता हूँ तो रोग की कॉन कॉन से end है, एक तो रोग का येवाला end है, एक रोग का येवाला end है, एक रोग का येवाला end है, इस end का displacement से 0 है, इसको टेंशन टी लग रहा है, इसको टेंशन टी मान लो, यहां पर ये टी मान लो, पुली की बात करते हैं, पुली पे एक टेंशन टी लग र तो मैं क्या लिख्योंगा T into this x1 के तो 0 हो गया, तो T into 0, से यह opposite है, तो इस तरफ force किसने है 2T, displacement किसने x1, और दुनों की पीशने किसने किसने minus 1, तो यह के बंज़ा है, plus 2T into x1 into minus of 1, force into displacement into angle, यह कितने T into x2, plus T into x2, this should be equal to 0, ठीक है, तो यहां पर क्या आगे अपने पास, यहां पर आजाएगा T into x2, is equal to 2T into x1, तो तीचे T गया, तो x2 क्या आगया, 2 into x1, तो देख्यों अपने ही करा था कि यह जो x2 है, यह double displacement होगा, अज यह 1 cm, 1 cm आगे जाएगा तो 2 cm आगे चला जाएगा, तो आगे बच्चो, तो अज़ा कुछ बच्चे क्या आखर रहे हैं, गल्ती कर रहे हैं, कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, डारेक्ट्री मेरे बॉलने के सार्व हम exercise देखेंगे, तो ऐसा नहीं है, जो भी problems आते जा रहे हैं, उनके हिसाब से पढ़ाते जा रहे हैं, एक्जाम्पल्स में चोरी केंदर 2 भी चीज़े हो रहे हैं, तो सारे सारे रेक्टर्स देखो, वो इंपोर्टेंट के तुमा रहे हैं, तो यह पूरी की पूरी अपनी बात हो गई, इसको अपन मान लेते हैं, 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 सब चीज नीचे नहीं आएगे, कुछ ऊपर जाएगे, कुछ नीचे कोई लिख्कत नहीं है, सिंपल सा फंट आएगे है, सिंपल जाफंटा ये है कि सब को कुछ भी डारेक्शन दिमानगों कोई दिखते नहीं है बस जब तुम फोर्स इसको लिखो कि T into x 1 आप उनको क्या लिखने है दिखेंडिशन आप टी रोड़े कि इसमें इती होगा इसमें तूटी होगा ये बाग्यों पर कड़ चुके हैं कि इसमें टी होगा इसमें तूटी होगा ठीक है ना तो अब एक end होगा जिस पर टैंशन टूटी लग रहा है यह फोड़ा से नीच ना लगते हैं इस पर टूटी होगा आगे के तरफ इस पर टैंशन ऊपर के तरफ होगा T इस पर भी ऊपर के तरफ होगा T तो देखो इसके लिए लिखें के तो कहले कि 2T इंटू X1 2T इंटू X1 इंटू X1 इंटू X2 इंटू X3 यह उच पर इस पर ढगे तो प्लस T इंटू X2 इंटू minus 1 plus T x3 इंटू-1 is equal to 0 तो किया बन के तो 2X, T common लेलो 2X1-X2-X3 is equal to 0 तो t तो जो जोगा नहीं तो इसको डिफ्रेंशिल के बने गजागा 2 able minus a2 minus a3 is equal to 0 इसको ऐसे भी लिख सकते है कि a2 plus a3 जो होगा उपान वो a2 जोगा बराबर होगा इसको ऐसे भी लिख सकते है कैसी कर सकते हो तो एक यह तरीका होगा इनको solve करनेगा, अब क्या करना है तो सब के लिए equations लिखनी है, तो अब फटाफर से लिखना हों के equations लिखनी आ गई हैं कि नीचे की तरफ जाता हो ना, इसको नीचे की तरफ इसको आगी तरफ, तो इसके लिए नीचे की तरफ क्या बन जाएगा, 2t is equal to m1 into a1, यह सारे की सारे तुम देख सकते हो, यह सारे की सारे देख लो, यह सारे की सारे देख लो, और ऐसा एक तरीका, तरीका बहुत हो सकते हैं, बटने simplest method रता रहा हो, जिसमें कोई confusion नहीं होगा, तो simplest method, accelerations की बीच्ट है, वो तीन relations अपने पास बन गई, tension एक variable है, a1 एक variable है, a2 है, a3 है, 4 variable तीन equation है, तो यह चौती equation का काम करता है, तो इसमें कोई confusion नहीं हो, इसके लिए important है, कि तुम लोग एक best तरीका देखो, equations को लिखने का, acceleration की बीच में relation निकालने का, वो best तरीका क्या होगा, वो best तरीका यही होगा, कि तुम लोग न, इसको summation of t into dx, summation of force into dx से solve कर लो, ठीक है, तो अपन 9 example कर चुके हैं, इसमें थोड याद रपलो, यह सब जगे काम आएगा, अब दो problem ऐसे हैं, जो अपन pseudo force के करेंगे, यह last के दो सवाल हैं, जो अपन pseudo force के करने हैं, तो मैंने बताई है, pseudo force अपन अभी तक pseudo force काम नहीं किया, pseudo force अपन तब काम है, जब डबबे पे डबबा होता है, तो question number 10 है, तुम देख सक यह कीटा एंगल है, यह नोट से जा रहा है, नहीं अगर light-wide रेही होगी, अगर तुमारे पास बुख नहीं होगी, तो उसके यह कर देता हूगी बबाद काम इसको, यह problem है, ओल्ड़ प्राव्लम, यह particle slides down a smooth inclined plane of elevation theta, तो एक particle है, जो slide करता हुग, ऐसे जा रहा है, going up with an acceleration a0, यह elevated रहा है, पूरल पूर a0 से उपर जा रहा है, the base of the incline has length L, इसका length L है, तो अधेड़ा बनगे, इसको सिंदा पर जूम पर जेना, find the time taken by the particle to reach the bottom, तो actually, इसमे फिकर यहां दे रहा है, but actually particle यहां से शुरू हुआ होगा, यहां से शुरू हुआ होगा particle, ऐसे move कर रहा है, तो अगर एक simple incline होती, theta angle पे, तो particle का acceleration कितना होता है, g sin theta acceleration होता है, क्यों होता है ऐसा, क्योंकि मैंने बताया था, जो force along the slope होता है, s for slope, s for sin theta, जो along the slope force होता है, sin theta होता है, तो इसका along the slope होगा, g sin theta होगा, acceleration, क्योंकि mg sin theta force होता है, यह जो सही था, लेकिन इस case में क्या करेंगे, इस case में A naught ऊपर भी जा रहा है ना, तो इसको आम एक short period बता दूदा बाद में, लेकिन अभी के लिए पन क्या कर लेते हैं, इसका पूरा अपन post-mortem करते हैं, अब दो तड़े की observer बहु सकते हैं, पहला observer बहुत है जो ground पर खड़ा हुए उसके साथ दिक्कत के है जो आपको एम लिए बना चुका हुआँ कि यह एंगल और सार्श में इसрав delightful far okay should he? ऐसे जा रहा है ऐसे रहा है? कैसे भी जा सबता है. इसको यह है नहीं पता उसका angle क fiance म pinchment का इन समज़क्तारी बार इसको यही नही पता कि उसlaws अंगल अगर यह इक इस पर ह TOP, पूरा चीज तो थीटा एंगल भी नीचे आ रहा होता हो, लेकिन क्योंकि पूरी चीज उपर जा रही है, इसलिए ग्राउंड वाले अब्जर्ब को यह नहीं पता है, कि वो थीटा एंगल पे आ रहा है कि थोड़े किसी और एंगल पे क्योंकि एक दीए मोशन हो गया, इसका इडिशन तो करो कि तो मोशन ऐसा भी आ सकता है, तो ग्राउंड वाले को इसका एंगल भी नीचे पता है, जब एंगल नीचे पता कैसे हो फोर्स को रिसॉल करेंगा, कैसे हो लिटेगा चीजों को, यहां दिक्कत आती है, मैंने बोले डब्बे पी दब्बा जब होता है, तो डब्बे इसके लेफन सुड़फोर्स लगा देंगे, यह दब्बे पे डब्बा और दब्बे में डब्बा भी है, दब्बे के अंदर एक डब्बा उसके उंटर दब्बे पी दब्बा है, तो इसलिए observer में को यहां बेठाना पड़ेगा, यहां बेठाना पड़ेगा, कई भी इसलिए अपन क्या करेंगे, इस ब्लॉब का एक वड़ेटी वराते हैं बगार, यह दो फोर्स को लगी रहे है, लेकिन यह उपजरुबर से बेठाना पड़ेगा, यह दो फोर्स लगी रहे है, लेकिन क्योंकि यह अपजर्वर्स से बेख रहे है, अपन जो खुद ऊपर इसलिए एक सूड़ो फोस दावा नीचे के तरफ एम इंटू ठीक है अब रिजूर्व किस डिरेक्षिन में करना है तो नहीं है बता चुका डिरेक्षिन पर कैसे चोज करते हैं या तो देखो कि किस डिरेक्षिन के लोग ज्यादा फोर्स है या फिर देखो मुवमेंट किस क अलागी यहां पर दो फोर्स वर्टिकल है बढ़ कि इसमें डिरेक्षिन क्यों करेंगे प्यकोर्स मुवमेंट को ऑनको इसके या नको ननग करना पड़ेगा तो उसके तरफ प्रक्राओ परफोर्स के नंग कड़ेगा तो नोर्म को रिजॉवम्स को परपेंटिकुल हूर् प्लस M E0 sin θ, तो simple हो गया, इस तरफ force कितना आगया अपने पास, इस तरफ को जो force आगया, इसको तुम माल लू, x-axis महांदर सको तुम, fx कितना आगया अपने पास, fx इन इकल टो M into Ax, fx कितना आपने पास, M into G sin θ, plus A0 sin θ, ठीक है, Ax कितना आगया अपने पास, Ax आगया अपने पास, sin θ into G plus A0, acceleration क्या है, acceleration इस तरफ का acceleration है, लेंथ, पता है इस तरफ की length क्या होगी, यह L है, तो यह बनेगा L upon cos θ, तो अपने equation क्या लिखनेंगे, displacement is equal to half it is, t square plus L upon cos θ, is equal to half into G, plus A0 sin θ, into t square, यहां से अपने पास, time आजाएगा, time कितना आजाएगा, जेखो, 2L, यह यह time का value आजाएगा, देखो time का value बिक्ता आ रहा है, यह value है time का, 2L upon G से, cos θ, sin θ, तो यह तो एक लंबा method होगया, अब short trick क्या है, short trick यह है, ही समझ में आजाएगा, पूरा method आप समय रहता हूँ, बहार से observer उसको तो यह भी नहीं करता कि, उसको ऐसे भी हो सकता है motion, इसको ऐसे भी हो सकता है, mg नीचे लगा, ma0 नीचे लगा, n अगर लग गया, अब यह सुड़ो force है, mg का मुझे पता है component sin θण होता है, तो ma0 का भी sin θण हो जाएगा, तो इस तरह जो forces अब कितने आगा है, mg sin θण प्लस a0 sin θ, यह मैं लिखूंगा, m into as के बराबर है, तो a बता पड़ गया, फिर अपने kinematic equation लगा दी, x is equal to ut plus half 80 square, तो u 0 था, तो x जो है displacement जो है, वो half 80 square के बराबर अपना हा गया, ठीक है, short trick क्या होगा इसका, जैसे मैं वहाँ बता चुका तुमको, कि यह चीज a0 से उपर जागी जैसे मैंने tension के लिए बताया था, कि कोई tension उपर लग रही है, और एक block है, और वो उपर accident कर रहा है, तो tension का value कैसे निकालना बताया था मैंने था, tension बताया था था यह रही है, बताया था कि ने बताया था, तो जब भी चीज ऊपर के तरफ accelerate होगी न, तो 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 भारी feel करोगे, भारी feel करोगे तो g के जब गी जब गी प्लस है लिग दे रहा, इसको अपन g-डश जी effective बह स तो जो g effective होगा कितना बन जाएगा, g plus है, जब जो कोई चीज नीचे की तरफ आएगी, एक्सेट अप्टर हुए, तो g effective बन जाएगा g minus है, अब इसको चीज ऊपर के तरफ accelerate होगी a not, तो इसको g effective होगा, कितना बन जाएगा g effective बन जाएगा g plus a not, पैल इसको चीज यहां त जाएगा g plus a not, sin theta, distance कितना ही है, l upon cos theta, तो लिख दो s is equal to ut plus half rate square, तो मैंने बता है कि pseudo force में लगा में इतना confusion भी नहीं करना पर तो simple का fund है, कि अगर कोई चीज a not से ओपर move कर गे acceleration से, तो g की जगे g plus a करदो बस, कोई चीज नीचे आ रही है, acceleration से, तो g की जगे तरफ गरदो तो next question, one of the most difficult question से solo forces का, इससे difficult नहीं आएंगे, question देख लो, all surfaces are smooth, ये चोटा है मैं, ये बड़ा है, ये अंगे फीटा है, ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, all surfaces are smooth, the block of mass slides, which is slight bright, but find the acceleration of the with respect to the prism, देख इसमें तो बोली दिया साब साब, कि find the acceleration of the smaller block with respect to the prism, ये जे प्रिसम है, इसके respect में smaller block का acceleration निकालना है, तो हम मान लेते हैं कि इसका acceleration A पीचे की तरफ है, और इसका इस direction पे A1 है, A1 मान लेते हैं, A1 क्या है अगे, A1 है with respect to the prism, मैं फिर से बताने की कोशिश करगा हूँ कि A1 जो है वो with respect to the prism है, अगे, actually ground के सबसे उसका acceleration पीचे जो होगा, उसके दो पूरेटे से एक तो इवन इस तरफ और एक इस तरफ एक तरफ, A1, इस लिए पितर होंगा, तो chalk का यह slide है, यह वाला point देखो, यह वाला point यहाँ पे आ रहा है, अब मैं book को यहाँ लेके आ रहा हूँ, तो मैंने शुरुवात की थी यहाँ से, अब यह point आगे चला गए, यह point आगे आगे, तो होसकते chalk ऐसी चले गई हो, होसकते ऐसी चले गई हो, होसकते ऐसी चले गई हो, तो दोनोंगा combination बन के आएगा, तो ground वाला इंसान देखने पाएगा, actual acceleration का direction क्या है, इसलिए वो forces को resolving कर पाएगा, इसलिए हम क्या करेंगे, pseudo force, तो यहाँ पे एक बंदे को बढ़ा देता हूँ, वो देख रहा है, acceleration इस तरफ है, तो इस M block की बात करते हैं, पहले, तो इसके हिसाब से with respect to prism, जब में इसका FBD को नम्र एक तो M की नीची की तरफ आएगा, एक normal direction आएगा, एक इस तरफ M in node force लगेगा, यह समझ में आजाना की सुदो force लगा जाएगा, अपनों सी तीन forces लगेंगे, और इनकी वज़े से net result है, वो किस तरफ आएगा, इस तरफ आएगा, तो obvious सी बात है, मुझे इसका acceleration एवर निकालना है, तो मुझे जो forces हैं, इसके along उनको उनको resolve नहीं करना, जो बाकी forces उनको resolve करना है, तो देखो M तो इसके perpendicular उनको resolve नहीं करना, mg का resolution along the plane क्या होता है, mg sin theta, तो यह बन गया mg cos theta, ऐसे इसका resolution बन जाएगा, यह angle theta है, यह angle theta है, तो यह angle 90 minus theta, तो यह बन जाएगा sin theta, ma naught sin theta, प्रिवन जाएगा ma naught cos theta, तो यह बन जाएगा ma naught cos theta, यह बन जाएगा ma naught cos theta, यह बन जाएगा, पहले क्या बन गज़ी, Mg sin θ plus Mn cos θ is equal to M1 यह इस direction के लोग बनेगी, second क्या बनेगी, second इस direction के लोग बनेगी इस direction के लोग कोई motion नहीं है इसके respect में, तो fix है तो क्या बन जाएगी, N minus Mg cos θ plus Mn plus Mn sin θ minus Mg cos θ is equal to 0 यह दो equations बन गई तीसरी equation इस block के लिए बनेगी A0, A0 यह बनेगी block के लिए क्या बनेगी, जो block के जो प्रिजम है इसके normal reaction ऐसे लग रहा है इसका यह component क्या होगा और यह component क्या होगा because इस तरफ मुख कर रहा है A0 से इसका यह component upon M A0 के बराबर लिखेंगे आपको पहले कि अगर horizontal का plane की साथ angle theta होता है horizontal का plane की साथ angle theta होता है तो vertical का perpendicular to plane की साथ angle theta होता है यह बन जाएगा N sin theta तो तीसरी equation बनेगी N sin theta is equal to capital M into K0 इन सबसे अपने answers आएँगे यह 3 equations बनेगी काफ़ी लंदी चोड़ equations हो जाएँगी इन सबसे अपने answers आएँगे तो अपना answer आजाएगा बड़ासा answer है M plus M G sin theta upon M plus M sin theta square वो calculate रना पड़ेगा तो यह पूरा भी पूरा अपने पास चीज है actually second equation चाहिए नहीं because अपन इसको नहीं A naught से चाहिए A naught के लिए second equation चाहिए चाहिए second equation चाहिए second equation चाहिए इसको उठाके यहां डालोगे N eliminate हो जाएगा A naught का value आएगा A naught को उठाके यहां डालोगे तो अपने पास आए value आएगा तो यह पूरा चाह अपना रोग इसके लिए अब जो short trick है इसके लिए कोई short trick है क्या तो अपन निगाल सकते हैं चाहिए तो यह सारी बात थी solved examples थे सारे के सारे इसके अदर अपने दो तीन चीज़े सीखी और मैं देखता हूँ lectures को अब एक comments में लिख दो कि सर यह चीज़ यह कड़िया करो अब उससे क्योंगा मेरे को पता पर जाएगा exactly क्या कड़ना है तो मेरा इस साल का जो मोर्टीव है वो यह है कि मैं physics को आसान बना दू ऐससे और वहां में काफे बच्चों को बिखकर रोगी तो और अगर चाहो तो मैं special बना सकता हूं कि how to solve series कि मतलब इस चीज को कैसे solve करते हैं constraint relations कैसे निकालते हैं arrangement column कैसे solve करते हैं friction को कैसे करेंगे अलग अलग चीज़ों के बना सकता हूं सबके लिए अलग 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 बना दूँता हूं अलग जैसे करवाई हो और वैसी करवा रहा हूं मैं तो तुम बता देना अब सभी यह particular topic अलग से आप पढ़ा दो 10-15 minute में तो मैं पढ़ा दूँ आपक्स तो बच्चों अब आगी चलें questions for short answer फिर objective 1 objective 2 exercise पूरी की पूरी तब तर बने रहो मेरे साथ में रहा हूं हर्शकरवाद आप देख रहे हैं thank you have a nice day Hello students welcome back हम कर रहें Newton's loss of motion के short answer questions उसके बाद objective करेंगे हम कर चुके हैं solve examples कर चुके हैं हम theory पढ़ चुके हैं theory मैंने फटाफट से complete कर वाज थी एक कंटे में तो पहले आपको theory पढ़ना है जिससे आपको चीज़े समझ में हैं उसके बाद शौर्ट solve examples देखनें तो थोड़े दिक्कत हो सकती है क्योंकि physics यहार interconnected होती है कोई अलग अलग chapters है जैसे chemistry होते है अलग chapters नहीं है तो physics में कम से कम rotation तो सब कुछ connected है rotation तक के जो भी lecture आप देखोगे पहले के सारे lecture देखो तो vectors के लिए physics and mathematics देखो kinematics देखो उसके बाद यह देखो तो हमने देखते हैं पहला question the apparent weight of an object increases in an elevator while accelerating अपड हमको पता है जब भी accelerator पे ऊपर जाते है तो weight जो होता है वो m into g plus से बन जाता है ठीक है नहीं बात बता चुका आपको अब moomphi वाला cells moomphi using a beam balance moomphi वाला beam balance जो होता है जो यह वाला ऐसा जो होता है यह ऐसे रहता है इससे moomphi cell कर रहा है तो क्या उसके moomphi का जो daam लगाएगा वो जादा लगाएगा moomphi जादा जो उस चीज को समझो जो कि अगर यहां पर वेइंग स्केल होती है और यहां पर एक केजी की मुंफली रखी रहती है तो अगर एलेवेटर ऊपर जा रहा होता तो जो हमारा इसके लिए रेडिंग आती वह वन केजी से ज्यादा आती क्यों ज्यादा आती बिकॉस वन केजी तो तब आ दी है जब वो एम जी के बराबर है उसका फोर्स अब जो फोर्स से इफेक्टिम पर ने बता चुका हूं जी की वैली प्लस ए हो जाती है तो यहां पर वन केजी से ज्यादा वैली हो आता मतला बेसिकली जैसे यह मुंफली रखी हुई है बहुत स और यह एम भी वन किलो है तो दोनों को जो पूल है वो बराबर रहेगा यह चीज कैसे फंक्शन करती है जिस तरफ पूल ज्यादा होता है उस तरफ टिल्ट हो जाता है लेकिन अगर यहां पर वन केजी रखा हुआ है तो ग्राउंट पर क्या था इसका पूल एम जी इसका क जादा नहीं होगा लेकिन अगर आप वो यह इस प्रिंग बैलन्स लेके बैठे है तो उसको फायदा होगा तो उसको एक किलो की जगे मुंफिली बोल सकता है तो उसको फायदा हो जाएगा यह बास समझ में आगी अपनी आप सवाल करी चुके है इस और इलिस्ट्रिशन मे कि एक जो पर्सन है जो स्कृइंग बैलनस में ख़ड़ा हूँ है इसलिस्ट्रेशन में उपर जा रहा है उस पर्सन का वेट यह जादा में आता यह आथा जाता है तो उसको कि तना वेट WY तो इए की बारे शीज़ बताू कार्ट्रून से रभीर यह उख ऑगा धो तो अगर दोनों body साथ साथ गिर रही है, तो यह इस पर force लगाएगी या नहीं लगाएगी, यह इस पर कोई force न लगाएगी, तो कि अगर दो body साथ साथ गिर रही है, तो दोनों free fall कर रही है, और दोनों की भीश में normal reaction 0 होगा, ठीक है, मैं example लेता हूँ, जैसे मानलों एक floor है और यह m block है, तो m block एक normal reaction उपर होता है, एक mg नीचे होता है, और इसका acceleration 0 होता है, तो मैं लिखता हूँ, mg minus n is equal to 0, लेकिन अगर यह block हवा में गिर रहा है, इसको मानलों एक normal reaction लग रहा है, और यह g acceleration से नीचे आ रहा है, नीचे यह तरफ mg है, तो mg minus n is equal to mg आ गया, मतलब n क आ गया है, जो भी block हवा में होता है, उसके उपर normal reaction जीरो होता है, इसका मतलब वो दूसरे block पर यह नार्मल reaction लगाता है, वो भी 0 होता है, इसका मतलब दो bodies जो हवा में है वो एक दूसरे पर कोई force नहीं लगाती, तो तो तुम कुछ भी भरकम कुछ भी लेके कूच जा हव तो जैसे astronauts करते हैं, freely float करते हैं तो कोई भी भारी चीज़, उनको भारी नहीं नहीं लग रही होती वो चीज, उनके उपर नहीं आती वो चीज, ठीक है, लेकिन जब एकदम से वो land करेगा ground पे, तो एकदम से क्या होगा, कि जो block था, उसके momentum में change आएगा, जैसे यहां पे वो वो तो rest पे आगया, और block की velocity V थी, तो जैसे land करेगा, उसके बाद block इसके सर पे आजाएगा, उसकी velocity 0 हो जाएगी, तो इसके momentum में change आए, momentum में change कितना है, dmv, force कितना होता है, dmv upon dt, अब time जितना कम होगा, force कितना जादा हो जाएगा, तो इसलिए उसको force एकदम से जादा लगता है, तो यह लिखा हुआ है, does the force greatly increase, विल्कुल greatly increase होता है, क्यों increase होता है, तो इसलिए वो force greatly increase हो जाता है, तो इसलिए वो force greatly increase हो जाता है, next है person drops a coin, describe the path of the coin as seen by the person, if he is in the car moving at constant velocity, अगर वो person car के अंदर बैठा हुआ है, तो अपन कर चुके है, aeroplane वादा problem kinematics के अंदर, कि जब भी मैं coin को drop करूँगा, तो point के उपर forces नहीं आएंगे, क्या नहीं आएगा, forces नहीं आएगा, लेकिन velocity सेम रहेगी, ठीक है, coin को जब भी मैं drop करूँगा, तो forces नहीं आएंगे, लेकिन velocity जो रहेगी, वो same रहेगी, तो जैसे ही car के अंदर से point को drop करा, car 20 speed से आ रहे ह तो जब coin को drop करा, तो car तो आगे जाती है, एक बी speed से, लेकिन coin नीचे गिरना चाल हो जाएगा, लेकिन coin को हमेशा car के, जैसे ये end, ये तो points पकड़ेंगे, तो coin हमेशा car के vertical distance पर रहे गए, जैसे अपने एरोपलेन के लिए किया था, तो उसका पात क्या होगा, straight downwards, जब भ तो चौक है आखों के सामने ही रहेगा, रहेगा ना, रहेगा ना, क्यों रहेगा, because इसके उपर भी force के तरह रहा है mg, मतलब इसका भी acceleration के तरह है नीचे के तरह है g, मेरा भी acceleration के तरह है g, तो दोनों के जो relative acceleration है 0 है, दोनों साथ साथ मूव करेंगे, ठीक है, question number force देखते है Is it possible for a particle to describe a curved path if no force act on it, तो अगर कोई force act नहीं करेगा, तो particle वैसे तो curved नहीं होगा, particle हम ने बता है कि कोई force act नहीं करेगा, तो particle की velocity सेम रहेगी, velocity सेम रहेगी, तो curved हो नहीं सकता, लेकिन इसमे एक और चाहिए डाल दी, does your answer depend upon the frame of reference, हाँ, तो frame of reference में depend करता है, अगर तुम अगर हम खुद गूम रहे हो, लेकिन पार्टिकल रेस्ट पर तो पार्टिकल भी घुमता हो दिल जाएगा तुमको, तो पार्टिकल के ओपर कोई force नहीं लगदा, लेकिन फिर भी अगर हमारा frame of reference की खुद ही हम गूम रहे हैं, velocity, किसी speed से circle में जा रहे हैं, तो जो भी पा curve path, अगर हम खुद curve path में हैं, तो पार्टिकल भ़़े ही rest पर हो, पार्टिकल में भ़़े ही कोई force नहीं हो, तब भी वो curve path को describe कर लेगा, simple सी बात है, question number 5 देखते हैं, अब यह तुम नहीं देखा होगा, जब तुम car में चल रहे हो, एकदम से brake लगते हैं, तो आगे कि दर नहीं देखे हैं, तो car की speed भी थी, तुमारी speed भी थी, अब car को एकदम से brake लगा दिया, तो car तो rest पर आ गई, बट तुमारा जो speed है, अच्छे यह वाला भी portion जो है, वो रुखा हुआ है seat से, लेकिन जो तो सर की speed भी रह गई, तो तुमारा सर आगे कि तरफ उसी speed से जाता है, कोई नया force नहीं लगता, जब मैं car में से एकदम से brake लगाता हूँ, मैं बाहर की तरफ जाता हूँ, तो कोई नया force नहीं लगता, वो मेरी speed सेम रहती है, inertia of motion रहता है, car रुख जाती है, लेकि मैं आगे move करता रहता हूँ, इसके लिए मैं आगे की तरफ जुखता हूँ ऐसी क्या होता है, जब मैं circular motion में जाते हैं, तुमने जखाओगा, अगर मैं circle में ऐसे turn मारूँगा, मैं बाहर की तरफ हो जाता हूँ, अब एकदम से गुमाई होगी ऐसे इस तरफ, तो तुम बाहर की तरफ निकलोगे, इस तरफ गुमाई होगे तुम ऐसे निकल जाओगे तो वो भी ऐसा नहीं होता है कि तुमारी ऊपर कोई force लगता है, कुछ लोग बोलते है, सूझो बोलते हैं सेंねं, कोई force निलग रहा है, सूडव एक विलोसिटी तरफ इन था इंख इहता है, ठीक है, एक्छल आभना की आउरा होता है, यह कार ऐसे है, आगे जा रही है, तो कार को जब मैं इस तरफ मोड़ता हूं तो मैं बाहर की तरफ ऐसे हो जाता हूं समझ रो कार को जब मैं बाहर की तरफ मोड़ता हूं तो मैं इस तरफ हो जाओंगा मैं इस तरफ नियático हो थो मैं, एक्सेली पॉत यह पीज़ा जागूली का इसके पृच्छ तरफ भी कार इस तरफ हो गया WHY मैं इसक्थख फरफ इस तरफ पहुँज़ हो गया स्लोटा कर अधैर्श मैं आट जाता तो मैं डिंप्र ये moment, property of inertia होती है, 166 देखते हैं, it is sometimes hurt that inertial frame of reference is only an ideal concept, and no such inertial frame actually exist comment, देखो जब हमने माना, अRETH एक inertial frame of reference है, तो मैंने बताया था, कि जो भी वोड़ी Ultra उपर रwirकी हुई है, उसके उपकी वहल थो फोर्स तो है, से ओल किया लगा रहा है, इस्टार भी पोर्स लगा रहा है, बहुत सारी चीज़े फोर्स लगा लिए है, प्लस वो फ्रेम भी एक्सलरेट कर रहा है, अर्थ भी जो इस्पेस में एक्सलरेट कर रहा है, तो इनर्शल फ्रेम कुछ नहीं होता, अगर तुम इस डिसकॉशन को वहां पर ले जाना इसको अभी इसको अब एक मास रखते हैं, तो वहां से भी शुरुबात करेंगे तो इनर्शेर फ्रीम एक्छली कुछ होता नहीं है, हम यह बोलते हैं कि न्यूटन का लोग जहां पर हमको अपलाए करता हो दिख रहा है, वह इनर्शेर फ्रीम हम बोल देते हैं, तो न्यूट तुम समझोगे तो confused जाओगे, basically अपना main motive भी इस chapter के अंदर numerical solve करना है, तो वह main motive है ठीक है, 7th question लेखते हैं, again यह same चीज बोल रहा है, an object is placed far away from other object, तो एक object रखा हुआ है, उससे सब कुछ अठा दिया हमने, क्या वह inertial frame होगा, जैसे अपने space में सब कुछ अठा दिते हैं क्यबल एक mass M, क्या है इक frame, inertial frame है क्या, तो यह frame भी inertial frame नहीं है, क्यों नहीं है, जैसे मान लो एक mass अपने लिया M mass, यह तो एक frame ले लिया अपने, और दूसरा एक वार M mass लेका है पर जो same उसका है, इस पे force के लग रहा है, इस पे force लग रहा है, force of gravity, लग रहा है की नहीं force of gravity लग रहा है, और force of gravity की वज़े से, मैं लिखोंगा, F is equal to M into A, A कितना आना चाहिए मेरे पास, FG upon M आना चाहिए मेरे पास, आना चाहिए कि नहीं, इसका जो acceleration है, गो कितना आना चाहिए, A आना चाहिए, लेकिन इस पे भी force लग रहा है M चाहिए, तो actually इसका भी acceleration A होग और इसका भी acceleration A होगा, अगर दोनों मास M बराबर है तो, जिवाद समझे बागी क्या बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, फिर मैं आउंगा कि Earth को अपन inertial frame क्यो मान लेते हैं, तो जब तुम इसके respect में जग होगे, तो इसके respect में तो इसका acceleration चूँए होगा ना इस तरफ, समझे मैं क्या बोल रहा हूँ, कि दोनों के ओपर force और gravity लग रहा है, इन्होंने पूछा question में, कि क्या एक मास, जो हवा में खाली पड़ा है, वो inertial frame है, उस frame में भी चीज़े करने के लिए मुझे कुछ तो object देखना पड़ेगा ने, इसके ओपर मैं newton solar लगा सकूँ, तो मैंने आ इसके तरफ, इसके respect में जो अपना frame है उसके respect में इसका expression किया हो गया, 2A हो गया, विकॉजू है अग्यार्फ जताओ, इसका expression आप इससे है, Earth का acceleration जो होगा, वो क्या होगा, F is equal to mass of Earth into acceleration of Earth, तो acceleration of Earth, देखो, तुम क्या हो गया, F upon capital M, capital M बहुत बड़ा होता है, तो acceleration of Earth, 0 के बराबर हो जाता है, लगबाग, यह बाद समझ मेरी है, acceleration of Earth, जो रहा, वो 0 के बराबर हो जाता है, लगबाग, और इसका acceleration क्या आजाएगा, इसका acceleration आजाएगा, small F upon small M, तो अगर तुम Earth के respect में देखोगे, तो Earth का acceleration 0 है, और इसका acceleration कितना है, A is equal to F upon M, तो जब तुम Earth की उससाब से इसकी equation लिखोगे, तो क्या लिखोगे, summation of all the force मतलब F is equal to M A, यह satisfy करणा है ना इसको, पिछले के से 2A हो राख रवो, तो इसलिए Earth inertial frame of reference वे जाथी छोटे objects के लिए, लेकिन Earth के सामने एक और Earth रख दोगे, तो अब Earth inertial frame of reference नहीं रहेगे, तो यह सब समझा लेगे कि कोशेश में कर रहा था, यह इतना important नहीं है सब चीज़े, इतना याद रख लो कि अपनी calculations के लिए अपना Earth को इनेर्शा frame माना लेते हैं, जबकि actually में कोई inertial frame होता नहीं है, सब अब अब अप्रॉक्सिमेशन है, ठीक है, question number 7 हो गया, question number 8 देखते हैं, एक spring balance है, 20 kg के block रखे हुए है, और graduation से tension अपन को पता पढ़ती है, तो balance की reading क्या होगी, तो कुछ बच्चे क्या बोलते हैं, सर इस पर total force 40 Newton लग गया, तो यहाँ पर confusion होता है, वो मैं clear परना चाहता हूं तुम लोगों को, जैसे मानों एक रसी है, मास 0 है इसका, तो इस पर force लगा दिया, अपने 20 Newton का, तो इसका एक्सिवेशन इंटी हो गया, तो यह तो case possible नहीं है, दूसरा है कि इसको बांधा हुआ है, और यह f is equal to 20 Newton है, अब मैं इसलिए बोलता हूं, रसी पर net force कितना है, net force 0 है, और tension in, ज्याद सोरी के अंदर बाव लगा, tension in the string बहुत है, tension in कितनी है 20, क्यों है इसका अगर मैं FBD बनाऊंगा पूरा, तो कैसा बनेगा, इस पर 20 Newton लग रहा है, लेकिन वाल पर 20 Newton लग रहा है, यह force कौन लगा रहा है, यह वाला point लगा रहा है, मतलब, spring दोनों तरफ से 20 Newton से किची हुई है, तो उमको force एक बना रखा है, दिखा रखा है, लेकिन दोनों तरफ से 20 Newton से वह खिची हुई है, कार्टी बताया तो मैंने, कि यह 20 Newton होगा, यह भी 20 Newton होगा, तो कहीं भी किसी भी cross section पर 20 Newton का force, हमेशा हर जागे 20 Newton का force, 20 kg है, तो 200 Newton basically, तो what is the reading of the balance, तो balance measure करताया tension, तो जो reading आएगा, वो कितना आजाएगा, 200 Newton आजाएगा, विल दा reading change if the balance is highly say 2 kg, या वगा 2 kg का balance होगा, लेकिन ही 20 और 20 है, तो यह balance कर रहा है नहीं दूसरे को, तो वापस से यह tension आएगी, इसमें calculate करोगे, तो 200 Newton आएगी, ठीक है आगे चलते हैं, what will happen if the spring is light, बटना blocks of an equal, अब spring light है, लेकिन block के unequal masses है, for example, इसका mass 10 मान लेते हैं, और इसका mass 30 मान लेते हैं, तो क्या होगा, इसका कुछ acceleration होगा नीचे की तरफ और इसका कुछ acceleration होगा उपर की तरफ, होगा की नहीं होगा, अब यह पूरी चीज़ तो light है, तो net acceleration हो जाएगा, 30 minus 10 into g, upon 30 plus 10, यह output machine का formula होता है, यह अपन calculate भी कर सकते हैं, but acceleration की तरह हो जाएगा, 30 minus 10 into g into 30 plus 10 की तरह होगा, 20 g by 2, तो अब मैं इसके लिए equation लिखूंगा, तो यह t हो जाएगा नीचे की तरफ, 300 हो जाएगा नीचे की तरफ तुम्हें क्या लिखूंगा, 300 minus t is equal to 30 into 5, g by 2 को 5 ले लिया, तो t k value कितनी आजएगा, t k value कितनी आजएगा, तो मतलब जो measurement है वो अलग हो गया, अब यहाँ पर आपने दो-तीन चीज़ यूज़ करीए, पहली चीज़ अपनने क्या यूज़ किया, tension निकाला है अपनने, acceleration निकाला है अपनने, तो अगर तुमको यह formula नहीं आदा, तो directly तुम क्या कर सकते हो, तुम directly tension लिखके, और directly कर सकते थे, इसके लिए क्या बनती equation t-100, is equal to 10 into 5, इसके लिए क्या बनती 300, minus t, is equal to 30 into 5, तो यह देखो यह क्या बनती, 300 minus 200, 300 minus 100, is equal to 40 into a, यह यहां पर लिखे थी और tension निकाला था, तो tension different हो जाएगी, बस यह CDC बात है जो अपन को समझनी है, next देखते है, 9th question दा, acceleration of particle is 0 as measured from the inertial frame of reference, can we conclude that no force act, ऐसा नहीं कि कोई force act नहीं कर रहा, सारे forces का जो sum है बहुत 0 हो रहा है, तो force act कर रहा है, लेकिन सारे forces का मिला के sum हो रहा है, वो कितना हो है 0, suppose you are running in a field, when you suddenly find a snake in front of you, you stop quickly, which force is responsible for your deacceleration, तो साथ को देखके जो तुम रुखे हो, friction का force, ground का जो force है, वो तुमको responsible है deacceleration करने के लिए, 11th if you jump, where put it on hard surface, hard surface पे jump करते हैं तो हमारे legs जो है, या फिस chop को अगर मैं गिराऊंगा, hard surface पे तूट जाएगी, इसी को अगर मैं मिट्टी में गिराऊंगा, rate के अंदर, Rajasthan में जो rate होती है, तो यह नहीं तूटेगी, तो जैसा क्यों है, soft surface पे पर इंजर नहीं होते हैं, तो अगर इन बात force की हो रही है, जैसे जब मैं गिरने की बात कर रहा हूं, किसी soft surface पे, hard surface पे जब कोई चीज गिरेगी, तो यहीं पे रुख जाएगी, soft के अंदर गिरके वो अंदर से चले जाती है, तो इसको एक time बिल जाता है, यह तो एकदम से गिर रहा है न, और यह आराम आराम से रुख time लग रहा है इसको, क्यों अंदर से जा पा रहा है यह, तो हमने बात की force क्या होता है, change of momentum upon time, तो change of momentum दोनों case में same है, लेकिन time t1 जो है, बहुत जादा है, तो force जो है वो कम हो गया, तो force कम हो गया, तो तुम्हारे ओपर जो धक्का लगा वो कम हो गया, जो अपनने block की बात की थी जो इंसान block लेके एकदम से जम कर रहा था, वैसा ही case है, तो force कम लगा तो जो धक्का है वो कम लगा, धक्का गम लगा तो छोड नहीं लगी, 12 देखते है, अकॉर्डिंटो नुक्टन थर्ड लोग, एच टीम पूल्स तपोसित टीम विज एकवल फोर्स इन तग अवार, यह भी अच्छा कॉश्चन है, दो टीम है, तग अवार खेल भी है, तो यह ऐसे पूल कर रहा है, यह ऐसे पूल कर रहा है, ठीक है ना, अब क्या बोल रहा है, तो अब क्या बोल रहा है, कि इस पे जो टैंशन लग रहा होगा, टी लग रहा होगा इस तरफ, अगर मैं इस पटा दूं, और ऐसे इस पे जो टैंशन लग रहा होगा, इस पे भी टैंशन टी लग रहा होगा, और T लग रहा है तो अगर यह टेंशन T है यह टेंशन T है तो दोनों साथ आने चीए थे लेकिन ऐसा क्यों होता है एक आगे आता है एक पीछे जला जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम एक force को neglect कर रहे हैं वो force कॉन सा है friction का force तो यह देखो ground को हम आगे धक्का देते हैं क हम ground को खीचते हैं तो ground को हम आगे धक्का दे रहे होते हैं तो ground हमको पीछे धक्का दे रहा है सपेक फिक्षिण लेटार है इसपेक तो f1 अगट जादा हो जाएगा तो यह इस तरफ आ जाएगा और इसका f2 मतलब उस तरफ जो force up हो गया तो यह भी इस तरफ आ जाएगा और जो उतना प्यूश नहीं कर पाएगा वो आगे खिचके चलाएगा चाहिए फिर वो ग्राउंड के दिर खिचता हुगा आ रहा है करता है तो कैसे कम करता है कि जो पैराशूट है वो हवा का force लग रहा होता है ऐसे यह प्यारा चूट है तो दो force लगते हैं एक तो net mg लग गया नीचे के तरफ एक एक force of hair लग गया तो net जो mg नीचे force है वो आप कम हो गया मतलब mg तो उतना है यह लेकिन जो net force नीचे के तरफ हो कम हो गया क्योंकि ऊपर हवा force लगा रही है उसको य अब बढ़ा चुका था प्रिश्ट लेक्टर में कि जो mg यह वो एन के बराबर है बुक की केस में लेकिन और mg थर्ड लोग के action-to-action pair नहीं है नॉर्मल का पेर नॉर्मल के साथ होगा एमजी का पेर एमजी के साथ होगा अर्थ का थिप्टें देखते हैं तू ब्लॉक्स ओ यह क्या बोल रहा है एक स्प्रिंग लेली बेसिकली इस प्रिंग में दू ब्लॉक्स लगा लिए एम बन फू इसको स्ट्रेच कर दिया और यह इसको छोड़ दिया छोड़ेंगे तो यह नदर आएगा इस पर एक फॉस लगरा होगा इस पर एक फॉर्स लग रहा होगा तैंशन बोल जाते हैं यहीं पहली लग रहा हुगा किया पहली बात तो हाँ बराबर होगी क्यों बराबर होगी क्यों मुझे पता इस प्रिंग के इस और aticsदी लग्रा और इस और यो टेंशन होती है लग भग तो यह टेंशन इस टेंशन के बराबर होगा यह टेंशन इस टेंशन के बराबर होगा बट यह साथ में पूछते हैं कि क्या यह न्यूटन के थर्ड लोग एक्जम्पल है क्या अब न्यूटन के थर्ड लोग एक्जम्पल के लिए क्या इंपोर्टेंट है कि पहले तो किस की बात कर रहा है इस tension औरанию tension की बात कर रहा है क्या है योटन की 3rd law example की equal है, बिल्कुल equal हैं, opposite है, बिल्कुल opposite है तीसरी बात क्या है, same type की है same type की है, but फिर भी इस 3rd law example नहीं है, क्यों नहीं है because इसका connection इसके साथ है तो इसको जो force लगा रहा है वो ये लगा रहा है इस तरफ और इसको जो force लगा रहा है ये लगा रहा है अपनी तरफ तो इस point पे जो action reaction pair है वो ये और ये है इस point पे जो action reaction pair है वो ये और ये यह और यह action-reaction pair नहीं है, हाला कि, यह action-reaction pair की सारी-sारी conditions satisfy कर रहे हैं, कौन-कौन से equal हैं, opposite है, और different bodies के लग रहे हैं, वो भी ठीक है, और same type के वो भी ठीक है, तो यह बहुत ही भाएतरीन example है, कि action-reaction pair की सारी condition satisfy हो रही है, बट फिर भी एक्षिन-्रियक्षिन की पेर नहीं है, क्यों नहीं है, विक्वाद इसका connection इसके साथ है, तो इसका action reaction इसके साथ हो रहा है, इसका इसके साथ हो रहा है, तो अब 16th question वापिस से वह है, कारवाला question कि train एकदम से start हुआ, तुम खड़ेगो तो एकदम से पीछे ऐस तुम के respect में तुम अभी भी ऐसे ही हो, अब train आगे चलेगे तुम ट्रेन की हिसाब से तुम पीछे आगे ना, जैसे मालो तुम यह खड़े है, तो इस खड़े पर यहां पर खड़े थे, तो train आगे हो गई, तो तुमारे पैर हो तुम नीचे रह गई और तुमारा सर है, वो तो वहीं पर है ना, बीबी, पैर आगे चले गए, सर इधर चला गए, एक खड़े की थी, contact में तुमारा पैर है, अब एक खड़े की ऐसे train की आगे चले गई, मतलब train आगे हो गई, तुमारा point, इस point को देखो, यह point में यहीं पर रखोंगा, तो यह खड़े की आगे च कोशन नमर 17 देखते हैं, कोशन नमर 17 काफे लंब है, मैं समझा जाता हूँ, क्या बोला हुआ है, कोशन नमर 17 के अंदर, कोशन नमर 17 बोला हुआ है, कि, एक तो train compartment में एक pendulum लगा रखा है, और एक box से जो की, ऐसे जा रहा है, velocity V से, constant velocity है, V constant है, acceleration देर हुआ है, इस पे लटक के रहेगा, और यह angle theta है, और theta की value tan inverse of a yg है, और यह acceleration a है, तो पहले तो इसके अंदर theta calculate करते हैं, अपन theta क्या होगा, यह अपन calculate कर चुक है, theory के अंदर, इसको without pseudo force भी कर सकते हैं, pseudo force से भी कर सकते हैं, without pseudo force से कर लेते हैं, यह ऐसा बन जाएगा theta, theta angle अपन calculate कर चुके थे, त यह t cos theta है, तो t cos theta m a के बराबर होगा, यह t sin theta है, यह mg के बराबर होगा, तो tan theta कितना आएगा, a yg, इस case का भी theta है, वो tan inverse a yg है, और यह angle theta है, तो यह जो vertical, यह तो इसका जो, इसमें इंसान जो बैठा होगा, उसको तो यह लग रहा होगा, यह ball vertical है, तो यह वर्टिकल यह horizontal का plane के साथ, तो vertical का, perpendicular to, यह perpendicular to plane है, तो vertical का, perpendicular के साथ भी angle क्या बन रहागा, theta, तो पहले तो यह question में पूचा गया है, जोनों के angle क्या होगा, तो दोनों के angle theta बराबर होगे, 10 inverse a yg के बराबर होगे, अब पूचा है कि क्या है person sitting inside the compartment, 10 by looking at the plumb line, whether the train is accelerating, और उने horizontal straight triangle, और what is going on nightline, तो इसके अंदर एक बन्दा बैटा हुआ है, इसको भी क्या लगेगा, चत से मेरी तरफ जुका हुआ है, इसको भी क्या लगेगा, मेरी तरफ जुका हुआ है, तो क्या कोई बता सकता है क्या कौन सा acceleration है, यह तो acceleration है, इसका acceleration 0 है, कोई बता सकता है क्या नहीं बता स इसमें g-effective कितना है, g के बराबर ही है, और इसमें g-effective क्या बन जाएगा, t is equal to 2 by root of l by g-effective, इसमें g-effective क्या बन जाएगा, under root of g, d square plus a square, यह बन जाएगा, तो दोनों का time period दिफरेंट आ जाएगा, अगर तुम इसको SHM करवाना चालू कर देते हो, तो यह जो time period है, यह अपन SHM जाएगा, तो इसमें मेरी गलती नहीं है, फीछे ले lecture आके देखो, theory वाले, वह अच्छे देखो, यह समझ में आ जाएगा, मैं hope करता हूँ, यह तुम सब लेक्चर पढ़के आ रहे हो, तभी आगे बढ़ रहे हो, कोई मतरब नहीं है, बीश्वे से चालू करने का, ठीक ह Hello Students, Welcome Back, We are doing now objective 1 and objective 2 of laws of motion, we have already run three lectures, one for theory, one for solved examples, one for short answer questions, before you are seeing this lecture, I request you to please go through those particular lectures, जो पढ़ने ना, जो आपजेक्टिव पेपहले हमें सॉड़ एक्जाम सिसके रहे हैं वो देखें ना और जो प्रिशून करें वो भी देखें ना, उससे तुम उसको पंसर्ट सु क्लियर हो जाएगा New verse from Det decides this into an Formula हम देखे उसको उसको ह मैं अ मेरे इसा करें इसा आ अप्ला करक नहीं है रह ब्युक्पिछ करेंगी मैं शेकिन कि आप्षा सोफ भी ऐसे प्लाइख विलिभल है अप nevertheless खो मैं था एक माजय है यह बोडी ऑफ वेट डूँव इसका वेट है तो उंको पूछना है कि सिलिंग यहां पे तेंशन कितना होगा अगर शिलिंग इस चैन को किस फोर्ट से कुल कर रही है यह भो निकालना है ठीक है तो बॉडी ऑफ डूबड डूब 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 तो यहां पर कुछ भी निकालना है तो इसको तोड़ना पड़ेगा यहां कैसुडी बनाना ही पड़ेगा तो इसको इहां से अटा दिया यह चेन है और यह ब्रॉप लगाओगा यहां पर जो मैं टेंशन प्री लगाएंगा तो इसको नीचे w2 है इसका नीचे w1 है टोटल जो इस पूले को सिस्टम ले सकते हैं इस total weight की अगया है तोले सिस्टम के नीचे की तदफ इसका total weight होगा है w1-w2 और क्योंकि ये, क्योंकि एक्टिरेट नहीं कर रहा है, इसके इसके पोर्ट इस बालन्स होने चाहिए, इसके जो जो उपर के तरफ टेंचेंड होगा, वो नीचे के तरफ W1 के बराबर होगा, ठीक है, ने सिंपल कोश्चन, कोश्चन आप टेके ने डेखते हैं, मैंने इसमें से तरफ से gout को फीछे कुछ करना होता है, तो आगे जापाता है, तो the cart on the horse, cart को horse की पीछे ही port सखा हैं, ये cart है ये cart है, और ये horse से बंवीव रहती हैं, ये horse है, ओ का M vä तालों कि पीछे कुणी सब्सक्राइए प्राइए है। एक आपने पर देट है। आपने डाउनिके और होगोड़े वाकी करता है, और लेखा है। जो को पीछे अरय कर्णी जाना है। अगी इन काड़ जो मूव करती है, यह पर हम भी मूव करता है जो ए प्रिक्षट के वज़ मूव खरता है बहर सी फिच्ट नहीं होता है। अलए टर नॉरमल जियक्षन का भी आपर इसको नीगे अगरा है तो मैं इसको पीछे पूछ कर रहा हूं यह में को इस तरफ पूछ कर रहा है, तो ग्राउंड मैन को आगे पूछ करेगा, यहां पर काल को आगे पूछ करेगा, उटर की तरफ और आगे इस तरफ, रोड, ठीक है? ए ब्लॉग अप मास 10 kg इस अस्क्रटेट तो तूर राइट ispilt balance in the finance, और रूठ इसे तरफ द्विघः गरे तंट कि शोक होंचा पर आगे पाउग मेन पाना इसन्ट किन्ट को झाहिए यह वह जब कॉश्चन था, जब कॉश्चन था, जब कॉश्चन था, हुगा, की इसमूद बोग पाद रहोगा, क्या होगा, कैसे है पंदेख्ष्ची ज़गो, जिक विद्द जो नों के इसमें 10 kg का देटीम है गएगा, फिस्ट गॉस्ट्ट इड़ खूश्चन, ए रख अब इसके अलॉंग, Mg का क्मपोनेट कई बन जाते है Mg, मैंने बनावद है slope for sin, s for slope, s for sin So slope के बन जाते है sin of theta and के बन जाते है Mg cos of theta लेकिन इस direction कोई motion नहीं होगा, तो हम लिखेंगी time is equal to mg cos theta, normal direction का value will be equal to mg cos theta, तो normal direction किसके बराबर आगे, mg cos theta के बराबर आगया, यह तब है, जब smooth है, block move कर पा रहा है, अगर block move नहीं कर रहा होता, तो कुछ और होता है, तो कुछ और होता है, कोई friction में बढ़ेंगे next section में, question number trick, एक wedge है, उस पे block रखा हुआ है, wedge है, कीटा angle है, उस पे block रखा हुआ है, whole system is accelerated आगे के तरह, आगे के तरह, पूरा की पूरा system accelerate कर रहा है, so that the block does not slip on the wedge, block wedge पे ऐसे ही रखा हुआ है, the force exerted by the wedge on the block is blank, अब यह देको यह देको रखे भी दखा को problem है, लेकिन इसको मैं बिना pseudo-port से भी बढ़ सकता हूँ, pseudo-port से भी करी सकता हूँ, क्योंकि अब जो ground पे इंसान कड़ा हुआ है, वो देख पा रहा है कि block straight, straight ही जा रहा है, because उसके लिखा हुआ है, block wedge का move नहीं कर रहा है, इसका मतलब यह straight जा रहा है, इसका मतलब इस problem का acceleration की इस तरह पर मुझे बता है, तो अब ground पे खड़ा हुआ इंसान इसको कड़ सकता है, block पे खड़ा हुआ इंसान इसको कड़ सकता है, तो जब सब pseudo-port पे जड़त नहीं होती, हमगे pseudo-port यूज नहीं करता है, पर simply use करेंगे, तो इसका MPD बनाएंगे, इसका MPD में क्या क्या आएगा, देख एक मीची के तरफ energy की आएगा, एक इस सिरफ N आएगा, एक सिरफ N आएगा, ठीक है, यह दो forces होंगे, अब N ऐसा है और अगर इसका component लेंगे तो देख वो यह है perpendicular to plane का plane के साथ, यह है plane का horizontal के साथ, यह हो horizontal का perpendicular to plane के साथ, यह है horizontal यह में plane, यह है horizontal यह में perpendicular to plane के, यह component 91 theta होता है, इसलिए बनेगा M into cos of 91 theta, मतलब N sin theta, यह बनेगा N sin theta, और उपर के तरफ जो बन जाएगा, वो बन जाएगा N cos theta, तो effectively ब्लॉक्त टीम पोटल जब रहे हैं, एक तो निशे की तरफ M G, एक उपर की तरफ N cos theta, तो एक आगे की तरफ N sin theta, यह बनेगा नहीं, वर्टिकल डरेक्शन, ग्लोग मोव नहीं काता, व्लोग fixed है, पिकल्ट प्रीक्स है मतलब ब्लोग, उपर लिशी भी लिए जा रहा, आगे पीछे भी नहीं जा रहा लेकिन आगे क्यों जा रहा थे, क्योंकि यह यह पूरा निशे के आगे बेश आगे आगे n sin theta is equal to m अर गान्याचिल को इक्मिश्म बनेगी n sin theta is equal to mass into acceleration it is equal to m तुम दोनों को क्या निकालना है फ़ान को n निकालना है न अपन को अपन को क्या निकालना है quote accepted by the wedge on the blog n निकालना है पन को तो इसके sorry acceleration की इसाफ से निए रखा तो तो a को भी अलेट करना पड़ेगा, हाँ, ठीक है, तो इसके निकाल लो, n कितना आगया, m g upon cos of theta, n कितना आगया, m g upon cos of theta, अगर a दे लखा उता, तो अपने squaring और adding करतें, तो under root of mg squared plus m a squared का value अपने बास आता, ठीक है ना, तो that is not a big deal, हो गया समझ में आ गया question number 7 देखते है neglect the effect of rotation of earth suppose the earth suddenly stopped attracting object's place near its surface person standing on the surface of earth तो क्या होगा देखो earth के उपर जो भी चीज है earth ऐसे भूम रही है earth के उपर जो भी चीज है भूब भूम रही है तो earth के उपर जो भी चीज है वो ऐसे भूम रही है तो अगर इसको यहां से जेखो कि circle के अंदर जा रही है इसको अगर top view बनाओगे top view बनाओगे तो कोई भी चीज earth के उपर ऐसे गूम रही है ऐसे मान लो ऐसे मान लो तो जब earth stop हो जाएगी और attract करना बंद कर देगी तो कोई भी body होगी उसके पास velocity होगी tangentially तो tangentially वो move कर जाएगा fly along a tangent to the earth surface टीक है tangentially वो move कर जाएगा ठीक है next dict है 8 जिसे तुमने देखागा अगर तुम tennis की ball को गीला कर लोगे पानी में और उसको rotate करोगे तो पानी की बंदे tangentially fly करती है कुछी दर जाती है तो यह माननों कि पानी की बंदे वो इंसान है और यह ball अर्थ है पानी की बंदे इंसान है और जो ball है वो क्या है अर्थ है अब पानी की बंदू का attraction ख़तम होगा अर्थ ने उस इंसान को अट्रक करना ख़तम कर दिया बंदेखने का टनी कर देखने पा है यह रॉड से बंदा हुआ है, मतलब एक रॉड है और चार्ज पार्टिकल बंदा हुआ है, यह रॉड है, तो इस चार्ज पार्टिकल पर नेट पोर्स इस कौन कौन के होंगे, एक पोर्स पेलेक्रोस्ट्राटिक इधर से होगा, इधर से, एक पोर्स पेलेक्रोस्ट्राटिक पुल भी कर सकती है, पुछ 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 भी कर सकती है, पुल भी कर सकती है, पुछ भी कर सकती है, पुल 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 भी कर सकती यह ना, rest space ना मतलब क्या होगा? कि acceleration is equal to zero, तो मतलब इसलिए इन फोट सिगना होगा? zero के बराबर होगा. नेक्स्स जेक्टे 9th question. ए फोर्स f1 गाक्ट आ हो ने particle so as to accelerate it from rest to a velocity v. the force f1 is then replaced by f2 which d accelerate it to rest. एक force ने accelerate करा v velocity d, एक force ने deaccelerate करा. तो क्या पुछा है कि equal होने चीए कि unequal भी हो सकते हैं, तो unequal भी हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि fourth time को acceleration मिलता है, और acceleration unequal हो सकते हैं, किसी particular acceleration से मैंने V speed लेके आया, और तो कुछ और de-acceleration देदी है, तो क्या answer होगा? may be equal to F2, may be equal to F2, may be equal to F2, may be equal हो सकता है, may be equal, नहीं हो सकता है, question number 10 देखते हैं, two objects are thrown upward simultaneously with same speed, the mass of A is greater than the mass of B, suppose that the air exerts a constant and equal force of resistance, so कौंसर जादा उपर जाएगा, और हमको निकालना है, ठीक है? तो A object और B object, दोनों की initial speed यू और यू है, अब अगर air resistance नहीं होता, तो दोनों के लिए initial speed किया थी यू, final speed किया भी 0, और activation किया था, minus of G, तीन शीरे पताते हैं कि इस दोनों की height भी बराबर होती है, वोती बराबर हम projectile motion ने कर चुकी है, अब इसके उपर block AQ पर कॉन का से force हो ने को, block AQ पर एक पर एक पर नीची के तरह 5G है, capital M into G, और AQ नीचे के तरफ A resistance R ने को, block BQ पर कॉन का से force है, एक फोटा M into G है, और एक capital R है, तो दोनों add होनी because दोनों नीचे के तरफ है, अगर तो maximization निकालोगे तो इसमें upon M कड़ना पड़ेगा, इसमें निकालोगे इसमें small M कड़ना पड़ेगा, यह क्या बनगे, G plus R by M, और यह क्या बनगे, G plus R by M, अब G तो बराबर दोनों के अंदर, तो बराबर दोन के अंदर, लेकिन R by M, R by M, कौन सो बना बढ़ा है, capital M बढ़ा है, नदर यह पूरी सीज शोटी हो गई, यह पूरी सीज लेस हो गई, और यह पूरी सीज more हो गई, यह पूरी सीज लेस हो गई, और यह पूरी सीज मोर हो गई, अब तुम्हारे पास b² is equal to u² plus 2a होता है b तो 0 है जिसका acceleration कम आएगा उसका displacement ज्यादा हाएगा जिसका acceleration कम होगा displacement ज्यादा होगा तो acceleration इसका कम है तो इसका displacement ज्यादा होगा मतलब ही ज्यादा height reach करेगा तो higher block भारी block a will go higher than b ना इस लेखतें question number 11 लेखते हैं क्या क्या लिखा हुगा है तो बहुत ज्यादा कुछ लिखा हुगा है लेखते हैं smooth wedge a is fitted in a chamber ending from a fixed train a block b placed at the top of the wedge takes a time free to strike down the length of the wedge if the block of place at the top of the wedge in the cable supporting the chamber is broken at the same time the block will तो इसमें दे रखा है एक number जोड़ा first question दे रखा है अधर एक wedge लिया पन ने और इसके ऊपर एक block रख दिया और इस पूरी चीज को चोड़ दिया free fall में तो यह नीचे slide केसने time में करेगा तो मैंने बताया तो यह नीचे slide यह नी करेगा पानी है पानी को अगर इसके ऊपर तो पानी यह से आयगा ना इसके आए गा लेकिन पानी को और इसको साथ कर दिशी चोड़ोगे तो दोनों ऐसे आ रहे होंगे नीचे पानी ऐसे के slide करेगा फास्टू में तो इसको तो रसका नहीं मिल पाद है इससे slide करता है ground पे लेकिन जब वर्टिकल किर रहे है तो फास्ट गिरेंगे तो नीचे नहीं आया रहे है डिमें अड़ टॉप अफ दे वैज का अंसर हो जाएगा अगे दिखते है इन इमेज़री अथमोस्पिर एर एक्समॉल फोर्ट एफ अन अनी पार्टिकल इन डाइरेक्शन ऑपार्टिकल मुल्शन नहीं पार्टिकल का जो मुल्शन है उसके अलॉंग ही एर जो है वो फोर्ट लगा रही है ठीक है एक पार्टिकल ऑफ मास और प्रोजेक्टिट अफ़र टेक्स टाइमर इन नीचे के मैक्सिम हाइट एन टेटू इन डिटर्ण जाड़नी तो अब इसमें यह बोला गया है कि उपर गया और उपर से नीचे आया तो क्याल रख रहे हैं मिन दा डियरेक्टि आप एक प्रोक तो इस से नीचे के तरफ एम्पन्ताफ एम्पन्ता बें वर इसका अधर acceleration निकालोगी और इसका अधर acceleration निकालोगी डी एक्केरेशिन बोलो दो इसको एटू बोलो इसको एवन बोलो तो इस में दोनों कूट नर्फू ? तो यह चोगा व बढ़ा होगा विवन से जब पार्टिकल नीचे अचो हा रहे तो उसका acceleration जाना है जब पार्टिकल ऊपर जा रहा है तो जो उसके एक्षेलर्शन के वैल्यू है जी की वो एक्टिवली कोड़े के कम हो जाएगी क्योंकि mg नीचे लग रहा है लेकिन पोर्ट में पर लग रहा है इस केस में पोर्ट भी नीचे लग रहा है mg भी नीचे लग रहा है एर जो है वो direction of the particle के motion में पोर्स लगा रही है अब दोनों ही case में दोनों ही case में एक जगी की velocity दो 0 है displacement भी same है तो अगर एक जगी की velocity 0 का displacement same है तो जिसका acceleration ज़्यादा होगा उसको कम टाइम लगेगा ठीक है ना? क्योंकि अपन क्या यहां से यहां तक की जगे इसको उल्टा करके भी लिख सकते है equation को इस equation को अपन उल्टा करके भी लिख सकते है तो 0 से लेके वो ऐसे जब आएगा समझे नों जा तो वो उपर रहा है लेकिन अपन motion को उल्टा करके भी लिख सकते है equation same रहीगे तो इस case में acceleration कम है इस से जाधा है इस जाधा acceleration जाधा है displacement से, मैं आप सोच हो same displacement एक तो जाधा acceleration से हो रहा है और same displacement सी कम acceleration से हो रहा है ते तो टा зависन Div Thank you, Tackin अगर बिस राइबने दिए अगर तो अगर निंग अगर तो अगर उनिफर्डी करेंगा तो ने ग्रविटेशन जो होगा वो तब दी बराबर होगा मैंने बताया था कि जब उपर जा रहा हो तो G- से कर देंगे, नीच जा रहा हो तो G- से कर देंगे, लेकिन A तो 0 है, A कितना है 0 है, क्यो 0 है, because acceleration 0 है, because अब भी वो उतना ही टाइम लेगा, T1 will be equal to T2, अब भी वो उतना ही टाइम लेगा, तो यह वर कुछ बच्चों होंगी जिनको सोचता है समझ में या रहा हो, तो मैं वापे से बोल रहा हूँ कि पिछले लेक्सर देखो, किसी भी चैप्कर को हमेशे शुगू से पढ़ो, पह अब देखे हैं, तो फिस lega लेगा हो तो फिस दस अब रहा हूँ कि एपके हैं, ए पुछ करुड़ लेगा, उसे अब देख्य करुआ है यह भी एकशी होगा, जुस्में कि एबंडिका है? यह इजको पे रहा हो हमस, यह पोल रहा है कि एक uranium का nucleus है, एक person बैठा हुगा uranium है, दो case रेरे एक train की speed दीड हो है, यह decay हुगा तो यह alpha particle को emit गड़ा, alpha particle आगे जा रहा है, यह पीछे आ रहा है, तो कुछ time बाद ही यहाँ पहुँँगे, यहाँ पहुँँगे, इसकी बीच्छा distance से वो, act इसने मित रहा है, दूसरे time में train B की speed से आगे जा रही है, तो यह वाली चीज भी B की speed से आगे जा रही है, पूरी की पूरी चीज, तो इसकी मान लेते हैं, इसकी velocity B1 है, इसकी velocity पीछे की तरफ V2 है, अब क्योंकि इसकी इंची velocity Bc, इसकी alpha particle की, जो decay करेगा, तो जो alpha particle निकलेगा, उसकी जो आगे की speed होग पीछे के तरफ V2 minus V, पहले है, पहले है रेस्ट पे था, तो यह वीवन से आगे चला गए यह B2 से पीछ चला गया, अब यह पूरी चीज आगे जीज जा रही है, तो इसकी speed क्यों जा जा जएगी, आगे की तरफ V1 minus V, बलांच के बाद, पूरे के बाद, इसकी speed भीवन है बाद, अगर पूरी की फूरी से आगे बीगे, तो बहाँ रो दिखोगे, बहाँ रो देखर आंगे की अंदर से देखरा यह चाँओ, इसकीजे मेरे पार्टि भीवन यंदे training station and nuclear decrease, passenger makes the separation between alpha particles passenger यह उदा ना? पैसेंजरी ना? पैसेंजर झाल तो अन्दर ही है तो पैसेंजर की relative इसकी थहीद थीक है तो इसना भी नियी कडना पैसेंजर के relative तीनों ही V से मुवग करा ले था इनीशली अमझे रहे हो? तो तीनों ही initially 2 में से पहले ये V3 मूव करना था तो इसके respect में इसकी speed दिनी जीन ही है ना पूरी train V से आगे जा रही है ये मैंने initial बनाया हुआ है इन दोनों का mixture तो initially जब passenger भी V से मूव कर रहा है ये भी मूव कर रहा है तो passenger के respect में इसकी speed की दिनी जीन है 0 है ना passenger के respect में इसकी speed 0 है तो finally passenger की same equation से रहेंगी V1 और V2 ठीक है मैं बहुत सजना बोलना चारा था अगर भार भी passenger होता तो उसको भी separation X जीता क्यों तो ये भार भी passenger होता उसकी इसकी speed बन जाती V1 प्रस V और इसकी बन जाती पीछे की तरफ V2 और इस तरफ V तो भी इसकी relative आगे की तरफ जीन होगी बन जाती जीन होगी आगे की तरफ V1 प्रस पीछे की तरफ V2 होगी ठीक है relative ठीक है तो ऐसे हम इसको समस्ट रखे हैं तो इसके अंदर पता नहीं Newton's Clause को कोशे में क्यों रखे हैं Simple Relative Velocity का ही problem है Objective No.2 करते हैं होगा Objective No.2 A reference frame attached to the Earth Inertial नहीं होता लेकिन हम assume कर लेते हैं Inertial So cannot be inertial frame परस कान सर भी सही है क्योंकि Earth को दिवाल कर रही है तो Inertial तो हो नहीं सकता फिर cannot be inertial because the Earth rotate कर रही है तो इसले भी Particle के उपर जो एक्षालरेशन से हैं एक तो Earth को द हवा में move कर रही है Earth भूम रही है गॉल गॉल तो accelerate कर रही है तो Earth पर तारी बाडिज आखेलेट कर रही है इसले इसले इनर्टियल नहीं है Earth पूरी की पूरी इस्पेश का भूम रही है वह एक्सेलरेट करते हैं को या पास में संदों आ जो की एक्सेलरेट करती है यह इसे जा रहे हैं तो डबल circular motion है, कभी भी circular motion में particle होता है तो accelerate कर रहा होता है, और कोई भी frame accelerate रहा होता है, तो inertial frame नहीं होता है, तो इसके रांसर D हो जाएगा, D हो जाएगा, second, एक पार्टिकल B option क्या है, C option क्या है, inertial frame है, because Newton के लोग अप्लिकेबल है, नहीं, एक्चुली को अप्रॉक्सिमेशन है, हम उसके forces नेगलेट कर देते हैं, उन सारे forces नेगलेट कर देते हैं, question number two, एक particle stays at rest, we can conclude that the frame is inertial नहीं, पार्टिकल rest पर सब भी है सकता है, जब frame non inertial हो, लेकिन पार्टिकल पर force is balance हो जो सुड़ो को मिला के, ठीक है, जैसे एक ये था, जैसे एक elevator माल लो, ये ते उपर जा रहा है, एक ब्लॉक अटा होगा है, rest पर इस रही है, पहेगी नहीं, अंदर कोई person खड़ा होगा, उसको rest पर लगेगा नहीं, तो इससे सुड़ो पोर्स पर सब मिला के, forces balance हो रहे है, इसलिए rest पर, resultant force on the particle is 0, अब अगर resultant force 0 होगा, पार्टिकल पे, लेकिन तुम्हारा frame कुछ और है, जैसे अपने बात की सी curved part पर जा रहा है, पार्टिकल, short answer questions के लिदर, तो वो सब्ते है, particle पे forces 0 हो, बट वो सब्ते है, frame of reference अपना कुछ और है, जैसे, जैसे मानलों, यहां पे एक ball रखी हुई है, तो इसके forces 0 है, लेकिन इसके एसाब से यह rest होगी है, इसके एसाब से इंका distance increase कर रहा है, यह non-restal frame है, तो इसके एसाब से किया लग रहा है, इसको भी move कर रहा है, ठीक है ना, the frame में भी inertial, but the resultant force on the particle is 0, हा, inertial frame हो, और 0 force हो, सब ठीक है, सब रहा है, the frame में भी non-inertial, but the resultant force है, और non-0, non-inertial frame होगा, तो net force होना चीए, कुछ ना कुछ होना चीए, जिसके उसाब फूलों को cancel out कर सके, मतलब जैसे इसमें बात के हमने, non-inertial frame, यहां से मैं देख रहा हूँ, तो इसका tension mg, tension mg के बराबर नहीं होना की है, यह उपर move कर रहा है, एक उनको बता है, tension के किना होता है, mg प्लस में होता है, तो tension mg के बराबर होता है, ground पे stationary रहता, तो inertial frame में, tension और mg बराबर होते है, तो इसके रहता, तो यह c option होगा, the frame में भी inertial, but the resultant force on the particle is 0, अब यहां पे resultant force 0 नहीं ह पे, उस बच्चे बोलते है, rest पे, rest पे पोड़ी है पार्टिकल, अंदर के frame से rest पे, भार के frame पे उच्वर बजा रहा है नहीं पार्टिकल, एक पे, tension value mg प्लस में है, इस पे पोर्ट के कौन के, mg नीची के तरफ tension उपर के तरफ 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 है, tension जादा है ना, इस पे network आएंगे M में, और अब balance कर देंगे इसको, ठीक है, next question number 3, a particle is found, तो वापे से request कर रहा हूँ, अगर आप लोगों ने पीस्टी लेक्टर्स में रहे हैं, तो देख लो जिससे आपको इसे concept clear हो जाएंगे, शुरू से देखना, चिवली देखना, पिर examples देखना, देखना, द पूरे देखो, आजे आजे देखने से कोई आएदा नहीं होगा, ठीक है, फिसस, पाउर सब्जेक्ट्स की तरह नहीं होती, ठीक है, इसे भी चालू कर दिया, शुरू से चालू करना करता है, question number 3, a particle is found to be addressed when seen from a frame S1, and moving with constant velocity when seen from another frame S2, mark out the possible options, both the frame are inertial, both the frame, so, एक particle is found to be addressed when seen from a frame S1, and moving with constant velocity when seen from another frame S2, so possibility क्या क्या हो सकती है, तो जैसे अपनने kinematis का last objective 2 किया था ना, वैसे ही अपन इसको करना है, तो एक particle is found to be addressed, तो अपन बोलें, velocity of particle with respect to S1 is equal to 0, velocity of particle with respect to S2 is equal to V, यह है पहली बात तो, हमें के निकालना है, हमें निकालना है, acceleration of S is respect to S2, अगर यह 0 आता है, तो दोनो frame inertial हो सकते हैं, दोनो frame non inertial हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक inertial है, दूसरा non inertial है, समझे रहो, तो velocity एक की 0 है, तो एक की 0 है, तो acceleration of particle with respect to S2 के आगे, यह भी 0 आगया, इसका मतलब अगर हम दोनों को minus करेंगे, तो acceleration of S2 with respect to S1, यह के नहीं हो जाएगा, हमारे पास 0 हो जाएगा, मतलब यहां से दोनों को दोनो frame सा acceleration0 है, यह ससे है, यह दोनों को दोनो frame अगर यह 4입니다 per second square से move कर रहा है, तो यह भी 4 पर second square से move कर रहा, यह S यह सकता, यह सकता, एक प्रAcayloration0 और दूसरा 4 EstamosewVery यहां तो दोनों को acceleration 0 है, तो दोनों inertial हो गए, यहां दोनों same acceleration से move करें, दोनों non-additional frame है, same type of non-inertial frame है, अब भी तुदा जाएदा हूँ, velocity of particle with respect to h1 0 है, velocity fixed भी है लेकिन acceleration भी 0 हो गया, velocity constant है, तो आप इस acceleration 0 हो गया, तो इन दोनों को minus करेंगे, तो acceleration of h2 with respect to h1 0 हो जाएगा, 4 देखते हैं, figure shows the displacement of figure, figure देखाना है, figure shows the displacement of particle, the 4 acting on the particle is 0 in the region, so displacement of figure बना रखता है, अगर सो पहले ही अपन काइनमेटिक्स में कर चुके हैं, कि displacement or time, x or t, x or t का slope होता है, वो velocity देता है, और उसका भी slope acceleration देगा, मतला, तुमको slope तो 0 चाहिए, तुमको slope constant होना चाहिए, slope क्या है, velocity, अब इसका जो differentiation है, वो को क्या देता है, acceleration, तो इसका differentiation क्या देगा, slope का, acceleration, तो हमें कै चाहिए, हमें चाहिए कि force 0 है, force 0 है, बतला, acceleration 0 है, acceleration 0 मतला, velocity constant है, velocity constant मतला, slope constant मतली यह, x or t ग्राप का जहांपे constant slope आएगा, वो region होगा जहांपे हमको acceleration 0 होगा, x or t ग्राप का जहांपे slope, slope मतला, velocity constant हो जाएगा, MAT легко call जहेगा, slope constant मतला, ऐसा हो सकता, ऐसा हो सकता, ऐसा हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा हो तो तो तीन लोकीशन्स हैं, और अब लेकर ए से लेकर बी अंसर है, और दी अपना अंसर है, तो ग्राफ मेकर के इसके से याद करा करो, कन्फूजन होता है यह तब को, अटापर से नीदोंने को भी नहीं बिता सकता है, तो लोग रटा मत करो, तो लोग एगी तीश पच्छे समझा करो कि X40 का जो जो स्लोक है, वो फिलोसिटी जेसा है VLバイosity constant तो acceleration 0, तो जो स्लोक को को स्लोक करना पड़ेगा, जो इसे यह AB और PD तो प्क्राफ पाच पने बास होंगे, नेक्स दिखते हैं, चिप, इससे इस दिंदर 8 फिलोसिट दिखते हैं, तो वोजे हड़ेज झन लगाए तो यहां के बीच में फ्रीट पोर्स लगा रहा है। और T is more than 0 के लिए करना है, T is less than 0 के लिए क्या होगा, F1 F2 बराबर होगे, और F2 बराबर होगे, यह अपन कर चुके है, जो अपने short answer ने question किया था, T is less than 0 के लिए acceleration 0 है, और F2 बराबर होगे, T is less than 0 के, T is less than 0 के लिए figure है, figure का acceleration 0 है, acceleration अगर 0 है, दोनों को, दोनों साइट से same से pull कर रहे हैं, तो कहीं से भी काट होगा हमें, तो उस तरफ उतना ही pulling port आना चीए है, अगर मैं यहां से काट होगा, यह F, बट इसका acceleration 0 है, इस तरफ है फ लग रहा है, इसका acceleration क्या है, 0 है, तो इस तरफ लोगी port के लाना चीए है, बना चीए, तो हर point का port आना चीए है, तो T is less than 0 के लिए F1 is equal to F2 is equal to F, first transfer हो जाएगा, second गलत है, और T is more than 0 के लिए, कोई option तही दी है, T is more than 0 के लिए क्या बन जाएगा, T is more than 0 के लिए यह खटा दिया, तो इसक A कितना आ गया, F upon 2M plus M, अब अगर तुम F2 निकालोगे, F2 कैसे निकालोगे, यह मास M है, इसके F2 लग रहा है, तो F2 would be equal to M into A, कितना जाएगा, M into F upon 2M plus M, ऐसे तुम इसको F1 निकालोगे, F1 कैसे निकालोगे, यह है, यह है, यह F1 लग रहा है, F1 is equal to M plus M, इसका मास कितन M, इसका मास कितने capital M, तो M plus capital M into A, A को यह लिखत होगे, तो तुम देखोगे, कि जो F1 का value ज्यादा आएगा, F1 कैसे M plus M into A, F2 कैसे small M into A, F1 का value ज्यादा आएगा, F1 is more than F2 value लग तो, गुस्ते बात तो बराबर नहीं आएगा, तो यह equation भी गला, ज़िए, केवल इसका answer A जाएगा, next question number, six, six हो गया, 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 the force exerted by the force of elevator on the force of a person standing there is more than the weight of the person if the elevator is, मैंने मोना उपर की तरफ accelerate करना चाहिए, तब अपना points होता है ज्यादा होता है, effective gravity G plus A बन जाता है, जब accelerate उपर की तरफ, तो accelerate उपर की तरफ कैसे कर सकता है कि यहां तो उपर ही जा रहा हो, और speed increase कर रही हो, यहां फिर नीचे आ रहा हो, और speed decrease कर रही हो, पर नीचे अगर आ रहा है और speed decrease कर रही है, इसका मतलब forces उपर की तरफ है न, acceleration उपर की तरफ है, उपर जा रहा है, speed decrease कर रही हो, तो भी acceleration उपर की तरफ है, और नीचे आता ह question number 7 if the tension in the cable supporting an elevator is equal to the weight of the elevator so tension अगर elevator की weight के बराबर है mg के बराबर है ना तो G plus AR और G minus AR मतलग acceleration 0 है simple भी बात है so acceleration 0 के दो case होते है यहां तो elevator है यहां constant velocity से move करना है so पहला क्या है पहला गलत होगा दूसरा गलत होगा C already option हो सकते है पहल भी आता है नीची भी आता है नीची भी आता है बाट speed constant हो नीची होगा C already option होगा एड देखते हैं वापिस से frame की बात है a particle is observed from two frames f1 and s2 the frame s2 moves with respect to s1 is an acceleration so acceleration of s2 with respect to s1 भापन a बोलते है आगे क्या है with an acceleration a let f1 and f2 be the pseudo forces on the particle when seen from s1 and s2 respectively which of the following are not possible so pseudo code तब लगाएंगे जब non-inertial frame होगे लेकिन इसमे ऐसा कुछ नहीं बोदा कि non-inertial frame है इसमे तो कुछ बोदा ही नहीं कि non-inertial frame कॉन सा है so कौन कॉन सा केस होगा s1 is inertial है s2 is non-inertial है कि यह होगा a यह को सबता है कि s1 is non-inertial है और S2 inertial है ये भी हो सकता है कि S1 भी non inertial है और S2 भी non inertial है लेकिन ये नहीं हो सकता कि S1 inertial है और S2 inertial है ये क्यों नहीं हो सकता ये से नहीं हो सकता क्योंकि ये से नहीं हो सकता क्योंकि क्यों नहीं हो सकता ये से नहीं हो सकता क्योंकि अगर दोनो Reczature होता है तो दोनों का एक तूसरे केorteλ स्ट you know दिरीशण भी पहोता है preço को अब f1 is equal to 0 501 एसा हो सकता है क्योंकि f1 हो सकता है ees वन हो सकता है्एने नोन हो सकता है तो दोनों पी इसमें एक exploration आगया ना तो दोनों non-inertial भी हो सकते हैं non-inertial अगर होगे दोनों के दोनों तो भी pseudo forces के वेरे non-equal to zero लेकिन चौता के इस possible नहीं है inertial-inertial inertial-inertial भी pseudo forces zero-zero आएंगे तो zero-zero possible नहीं है d also is not possible in this particular scenario question no.9 देखते हैं यह person says that he measured the acceleration of a particle to be non-zero while no force for acting on it यह तो अपन बाज कर चुके हैं कोभी force act नहीं करना तो person could accelerate कर रहा था he is aligned नहीं ऐसी बात नहीं liar नहीं हो clock clock to run slow नहीं meter scale might have been longer movement नहीं है he might have used non-inertial frame उसको भी accelerate कर रहा था इसलिए particle तो रह इस्टे था लेकिन उसके respect में particle उसको accelerate करता हुआ दिख गया तो यह अपने पास से objective 1 और objective 2 I hope think are clear अगर clear नहीं तो उसका equation है कि पिछल lecture सुमने नहीं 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 कि पिछल लेक्टर से देखते हुए आ रहा हो तो सारी इस इस चीछ clear होगी for sure कोई ऐसी वज़े होई नहीं क्लियर नहीं हो तो अपना यह हो गया है तो अपना यह हो गया है कतम अब 42 questions से exercise के अंदर जो अपन करने वाले अभी इस lecture के बात आप तक के लिए take care have a nice day बाए Hello बच्चो welcome back हम लोग कर रहे हैं Newton's loss of motion के पूरी exercise एससे वर्मा की जो भी पहले के lectures हो आप जेख सकते हो theory plus numericals, solve examples, objective and objective पूरा करवा चुका हूं मैं तो इसके अंदर मैं directly results use करूंगा जो मैं theory के अंदर पढ़ा चुका हूं वह सारी results तो हम चालू करते हैं first question से total 42 questions है तो हम बीच में एक lecture 20-31 questions पर बना लेंगे इसके बाद हुआ तो आप इससे चालू करेंगे question मैं first देखते है तो एक 2 kg का block है एक 2 kg का block है इसको फन फुल करके लेके जा रहे है और 10 meters ही move कर रहे है 10 meters in 2 seconds अगर यह 10 meters move कर रहे है 2 seconds आप acceleration निकाल सकते है क्यासे निकालेंगे 10 is equal to half into 2 into t square s is equal to ut plus sorry a 2 square तो यह 2 से 2 square cancel हो जाएगा a अगर 5 हा गया तो force कितना हो जाएगा mass into acceleration acceleration मतलब 10 meters force कितना हो जाएगा force हो जाएगा इसका mass into acceleration मतलब 10 meters second सवाल देखते सब देखो बूख लेके बैट जाओ और तुद से देखो सवाल को pause for the video को और फिर आगे बढ़ो तो इसका बोल गया है कि एक कार है जिसका initial speed 40 km पर आपर है उसको अपन को चार मिटर के इंदर अंदर रोखना है तो उसके कितना force लगाना है तो obviously force लगाएंगे तो acceleration होगा तो d acceleration होगा तो velocity तो 0 को जाएगी अब 3 चीज़े मुझको बता है v u or t अगर मुझको 3 चीज़े मुझको बता है v u or t उसके क्या निकाल सकता हूँ अब इसमें 1 km कराबर है ये meters में तो इसको अबन convert कर सकते है meters per second तो कैसे करेंगे 40 into 5 by 18 कर देंगे तो ये कितना होगे अपने पास initial velocity होगी तो v is equal to u plus 18 तो v कितना है u कितना है 40 into 5 by 18 plus a into time 4 10 बच जाएगा 50 upon 18 तो acceleration कितना आगिया minus of 50 upon 18 अब acceleration दे रखा है mass दे रखा है तो force इतना आएगा mass into acceleration तो इसको इससे multiply करेंगे answer आजाएगा negative है negative है तो देखो initial speed 0 है velocity कितनी reach कर रहे है 5 into 10 to power 6 velocity कितनी reach कर रहे है 5 into 10 to power 6 तो u पता है u 0 है v पता है v कितना है 5 into 10 to power 6 distance दे रखा है 1 cm तो 3-6 दे रखे इस acceleration निकाल सकते हो v square is equal to u square plus 2 as करके अपन acceleration निकाल सकते है v दे रखा है u पितना है 0 और distance दे रखा है अब acceleration पता पढ़ जाएगा तो force क्या होगा mass into acceleration तो mass दे रखा है उसको acceleration सो multiply करेंगे mass दे रखा है उसको acceleration सो multiply करेंगे तो force हमारे पास आ जाएगा इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं question में force question देखते है एक block के उसका mass दे रखा है इसको ceiling से suspend करा हुए इसका everybody बनाते है यह 0.2 kg है इसके नीचे 0.3 kg है यहाँ पर मुझे tension निकाल ली है T1 यहाँ पर मुझे tension निकाल ली है T2 तो पहले T2 की बात करेंगे T2 किस string में है किस string में है तो T2 निकालने के लिए मैं बता चुका हूँ पिछले lecture में कि T2 निकालने के इसको कट करना पड़ेगा और T2 हमको बनाना पड़ेगा तो कैसे बनाएंगे 0.3 kg T2 पर की दरफ नीचे की दरफ कितना जाएगा 3 तो T2 का value कितना यत्री आ गया ऐसी अगर मैं इस पूरू system की बात करूंगा इसको एक system माननोगा G को 10 लिखने को बोला है तो 5 newtons अबने बास answer आ जाएगा समझगे न कैसे करना है इसको कट करोगे तो इसको उपड लगेगा T1 T1 उपड लग रहा है नीचे कितना लग रहा है पूरी body पे 0.5 into 10 मतलगी 5 newtons नीचे कितना लग रहा है पूरी body पे तो कैसा है प्रॉब्लम देखो एक मास यह है और हम force F लगा रहे है एक मास यह है हम force F लगा रहे है अब हमको कैसी है तो टेंशन निकालने के लिए इसको कट करना पड़ेगा यह tension लग रहा है T इसका कुछ acceleration होगा A यह tension लग रहा है T इसको कुछ acceleration होगा A तो मैं tension क्या लग दोगा M into A tension क्या लग दोगा M into A वह बार T बट A भी तो पता करना पड़ेगा A भी तो मुझको पता करना पड़ेगा तो A के लिए मैं इस पूरी body को एक system मान लोगा और यह पूरा body आगे मूख कर रहा किससे A acceleration से पूरा body को क्या मन लिए एक system और पूरा आगे मूख कर रहा है किससे A acceleration से तो four step लग रहा है पूरा mass कितना होगे 2M तो अब मैं इसके लिए क्या लिए F is equal to 2M into A तो A कितना आ गया F upon 2M तो यह F को क्या लिए हमने F को लिए 2M into A तो A कितना आ गया F upon 2M तो A F upon 2M अगे इसको यहां डाल देंगे तो tension कितना आ जाएगा M into 2 F upon 2M कितना आ गया F upon 2 कितना answer आ गया F upon 2 next दिखते है question number 6 force निकालना हमको 2 पे 4 पे 6 पे velocity time का graph दे रखा है क्या graph दे रखा है velocity और time graph अब सोचो velocity time graph से force कैसे निकालहोगे तो उनको पता है graph से रखा slope और area Vt का slope क्या होता है vt का slope क्या होता है acceleration को mass से multiply और force आएगा Vt का slope क्या होता है acceleration का mass से multiply करदेगा dönem dit 12 के demuiltr 1 का slope मतलब यहा का slope i ha suspicious 35 कि यहाका slope y 80 ब्लब किया है vertical upon horizontal, vertical कितना है 15, horizontal कितना है 3, मतलब slope कितना गया है 15 upon 3, मतलब की 5, 5 इसका slope है 50 gram इसका mass, multiply कर दो, gram को 50 upon 1000 टेखलो, multiply कर दो, टेक है न, 0.25 newton अजाएगा, इसमें slope किया है 0, इसका slope किया है 0, तो acceleration क्या हो गया 0, acceleration 0 हो गया, तो force किया जाएगा, हैंपे 0, फिर इस मतलब पीछे की तरह नेक्स तवाल दिखने हैं 7 तो दो ब्लॉक से म और न वी इसको पुछ करा एफ पोर्स से पर फोर्स क् discrimination ऐसको कुछ पूछ करा इसको पूर्स ख़ा अन दोशन मां की वीच में क्या असर ओन मांग्स कि गाते में प्लॉक अजप्वा। में M B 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 B, B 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 C B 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 लगी राए चैष्त धिर दो नो Тह सबगारे यह संदों सद-धि Alma- burada कुछ इस ऐसा तो रहा है को इसन घंए सब्सक्रिदान में शर्पर कर दगे जब वर सब्सक्राइब क्या बनेगी, F1-F is equal to M A into A, अब F1 तो हमको निकाल रहा है, और F1 को question ने रखा है, A नहीं पता, F1 तो हमको निकाल रहा है, F question में दे रखा है, A नहीं पता, तो A के लिए हम क्या उसके लिए, A is equal to F upon M B, तो यह क्या बन गया, F1-F is equal to M A, A को लिक देंगे, A को लिक देंगे F upon M B, F upon M B, तो मरको पास equation क्या आ गई, F1-F is equal to M A upon M B into F, F1-F is equal to M A upon M B into F, इस F को इदर लिए हैंगे, तो क्या बन जाएगा, F common आ जाएगा, 1 plus M A upon M B बन जाएगा, हर एक चीशों बढ़ने का पहुती basic तरीका होता है, F B D बनाओ, तोड़ तोड़ के F B D बनाओ, आंसर अतना आ जाएगा, next देखते हैं question number 8, question number 8 क्या है, raindrops of radius 1 mm, raindrop है 1 mm के उसकी radius है, and mass 4 mg, mass कितना है, 4 mg, mass कितना है raindrop का, 4 mg, 30 m per second से आ रही है, 30 m per second से आ रही है, 30 m per second से आ रही है, falls on the head of bald person, तो किसी bald person के सर के उपर आंके गिर रही है, 30 m per second से, the drop splash on the head and come to rest, drop T final speed क्या हो गई, B equal to 0 हो गई, U दे रखा है, B दे रखा है, U दे रखा है 30, और B कितना दे रखा है, 0, assuming equivalently that the drop cover a distance equal to the radius on the head, तो हम क्या मान के चलें कि drop ने कितना distance कवर किया head पे radius के बराबर, मताब displacement कितना हो गया drop का, 1 mm हो गया, क्योंकि 1 mm radius है, तो drop ने कितना distance कवर किया, 1 mm, estimate the force exerted by each drop on the head, अब आप इसे force की बात की है, लेकिन अगर मुझे U पता है, V पता है, displacement पता है, तो इन तिनों से मैं acceleration निकाल सकता हूं कैसे, अगर बेर को U पता है, V पता है और S पता है, तो इससे मैं acceleration कैसे निकालूंगा, V square is equal to U square plus 2 AS, V to zero है, U कितना है, 30 meters per second, 35 square plus 2 into A into, displacement कितना है, 1 mm, displacement कितना है, 1 mm, 1 mm over meters, 1 upon 1000 meters, 1 meter by 100 centimeter, or 1 centimeter by 10 millimeter, 1 meter by 1000 millimeters, sorry, 1 meter by 1000 millimeters, 1 mm by 1000 meters, तो यहां से हम acceleration निकाल सकते हैं, acceleration कितना आ जाएगा यह इस तरब जाएगा, यह भी multiply होगा, 30 का square, 900, 900 upon 2 into 1000, इतना बड़ा तो acceleration हो गया, 900 into 1000 into 2, negative होगा, obvious सी बात है, negative answer आएगा, 900 into 1000 upon 2, अब दे रखा है 4 mg है, से दे रखा है 4 mg, तो force में कालना है, तो acceleration हमको पता है, mass कितना है 4 mg, acceleration हमको पता है, mass कितना है 4 mg, acceleration हमको पता है, force equal to mass into acceleration, तो इसको multiply कर दो 4 mg से, तो 4 mg का मतलब क्या होता है, 4 upon 4 into 10 to power minus 6 kg, 2 mg मतलब, gram का भी 1 upon 1000, 1 kg में 1000 gram, 1 gram में 1000 mg, 1 kg में कितने mg होगा 10 to power 6, 1 mg में कितने kg होगा 10 to power minus 6, इसको multiply कर दो, 6 minus से यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0.9 upon 2 बन जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0.9 upon 2 बन जाएगा, तो कितना आंसर जाएगा, 4 into 0.9 upon 2, 2 से 2 गया, 1.8 newtons का में पास answer आ जाएगा, 1.8 newtons का में पास answer आ जाएगा, ठीक है, simple सवाद है, kynetrist女 τωνका में बनाक्स kaoinernक को ईसे Boy T नवर 4 Price čas को ढूर्प में पास एगा, काजर्इजवatif और K में रख एगा my teacher का सबर्से आइगा, 4s कितना है, –P sim одно . 15x मित्त देरखब 10, k1 मित्त तदा x कितना है, 20 cm? 받아-0.2 Hmm तो, कितना बन गया? 15 तो 30, लेकिन एक dot पीशा है, मतलब माईनस of 3 4s कितना देरिखभ पन को –P sim 3 4s कितना है, पन को –3 और मास कितना जी रखा है? 0.3 kg. तो चल्राशन कितना होगा? पूर से कोल मास? पूर से कॉल मास कितना होगा? 10 Newtons. नेगेटिव डारेक्शन में होगा? 10 meters per second is square. Newtons ने. अगेटिव दिखेए 10. अगेटिव दिखेए 10. इसका acceleration क्या होगा तो अगर मैं ये ब्लॉक है मेरे पास ये ब्लॉक है मेरे पास ये क्ये बनेगे के टूग है यह ब्लॉक है मेरे पास, यह K1 यह K2 है, इसको अपन ने X दिस्टेंस से आगे डिस्प्रेस कर दिया, मतलब ब्लॉक यहां पर आ गया, यह दिस्टेंस कितना है X, तो यह भी पूल करेगी पीछे की तरफ, यह क्या करेगी, पूल करेगी पीछे की तरफ, और यह पुछ करेग की से ब्लॉक चेए कोल करेगी, अब फूर्स पता है तो एक्सलेश निखा पशतते हो, यह स्कों है, इसको यह चाहिए कोल करेगी को अगर मास से रिवाइट कर दिया, तो acceleration आगे, यह यह answer है, k1 plus k2 into x upon m, opposite to displacement, opposite to displacement का बतलब, अपने displacement को right में माना, अपने displacement को right में माना, तो इसका force किस तरह पार है, पीछे की तरह पार है, acceleration भी किस तरह पार है, पीछे की तरह पार है, question number 11 देखते है, यह small block B on, placed on another block A of mass 5 kg, and length 20 cm, तो इसका जो length है, 20 cm है, इसका mass कितना है 5 kg, यह A है, इसका mass कितना है 5 kg, और एक small block B रखा होगा, यहाँपे B block रखा होगा, 5 kg, Initially, the block B is near the right hand, a constant horizontal force of 10 newton is applied, 10 newton का force लाया, all the surfaces find the time, because, तो B separate क्यों होगा, देखो, इसमें बोला है, frictionless है, बोला होगा कहीं पे, all surfaces are frictionless, तो frictionless, तो क्या होगा, जैसे मांदरी chalk है, और यह नीचे वाला block है, अब यह chalk यहाँपर है, अगर मैं इसको आगे हख का मारूँगा, देखो chalk पीछे आगई, पीछे आगई ने chalk, तो frictionless नहीं होगा, तो यह चीज यहीं पे रहेगी, यह चीज भूब नहीं करेगी, तो final situation में क्या होगा, बी तो यह नहीं पे आगई चालेगा, लेकिन ए यह यहाँ पे आगई, ए कितना डिस्पेस हो गया, इस point से इस point पे कितना डिस्पेस हो गया है, 20, 0.2 meters करवश दिस्पेस हो गया हूँ, इन ब्लॉक इतना डिस्पेस हो गया, उतना यहीं, और बी ब्लॉक को सहीं प行, तो chalk देखोँ के थिर्लों होगा, तो chalk दे रहर 이야기 है, मैं ब्लॉक में पूद कम लेगे चॉणग होँ, chalk वहीं पे बहर गयें देखो Muhy पे और chalk भ़़़गी भाण धरस फिर in अपर फट्रिक्षाम को ठेंजर करें एक dated अग्वद पमई फ sincer। अग्शली 25 लिए कर दो को अग्वर कृष्य सुरी प्रिक्ष्यक को सर्फेस самого तो चॉक वहीं पर नीचे लीचे टाइगी तो यह बॉड़ो लग बना। Actually, मुझे नीच्छे बनाने चाहिए था Actually, मुझे को नीच्छे बनाने चाहिए था But मैंने space नहीं था उपर So, block कितना space हुआ है? A बाला 0.2 meter So, हमको displacement बता है displacement कितना है? 0.2 meter हमको 5 kg पता है 10 to 10 बता है बता हमको acceleration बता है कितना है? 2 A कितना है? 2 U कितना है? 0 और हमको u भी पता है 0 अगर 3 चीजे मुझे पता है, तो मैं time निकाल सकता हू S equal to ut plus aft square 3 चीजे पता है kinematic sequential तो मैं time निकाल सकता हू S equal to ut plus aft square S equal to ut plus aft square S कितना है? 0.2 U ते तो 0 है Half of 2 into t square तो तो तूसर 2 cancel हो गया T square कितना आगे? 0.2 T square कितना आगे? 0.2 0.2 का root लोगे 0.45 आता है T कितना आगे? 0.45 0.45 इसको लगता है Next लिखने question number 12 Question number 12 काफी interesting problem है कि एक man है वो गिर गया निचे और दो दो उसको उठा रहे है इसका figure कुछ ऐसा है इसको उठा रहे है मैं एक बार दिखा देता हूं तुम लोगों को अना यह बुक पे मत करो कुछ से ऐसे और रहा की बुक लेकर बैटो यह D दे रखा है यह हाई टास दे रखा है यहां से लेकर यहां तक का हाई टास दे रखा है तो बोला है कि इसका एक दोस्त होगा यहां पर जो रसी से इसको खीच रहा है वो रोड को आगे दका मारा हूगा ऐसे ही यह वाला जो ढोड BJ वह भी रोड को आगे दका मारा हूगा तो पहend चीज़ते रेकने हैं ओददर्य रॉड़स पर ये बस खीच रहे हैं. और एक बद्र एक Parव उसका मधि बनाऊंगा. तो इसको testoster कीच रहता है, और ग्राउच को धक्क्का दे रहा है, friction force है. तो tension friction के बराबर यह होगा. Tension के के बराबर होगा? Friction के बराबर होगा. और friction क किसे बराबर होगा? तो friction वो force है जिससे ground को थक्का दे रहे है Ground इसको friction से पीछे push कर रहा है मतलब ground को आगे आगे push करें गे ground को ऐसे तब यह तो खीच पाएगा गो अगर मुझे किसी को खीचता है तो मैं friction थक्का ground के force आगे लगाँगा ना जैसे आपने tag of car वाल प्रावलम किया था तो हमको प्रूफ करना है कि friction के वाली increase करेंगा जैसे जैसे इंसान उपर आएगा friction increase करेंगा उपर आएगा और इसमें भी दे रखा है slowly यह भी दे रखा है इसमें अगर तुम question पढ़ोगे अगर तुम question पढ़ोगे तो इसमें यह भी दे रखा होगा कि slowly the friends are slowly pulling him out of this slowly pull करते है जब भी slowly pull करो ना बच्चो आगे भी पढ़ना work energy power के अंदर slowly का ही मतलब होता है slowly का मतलब क्या होता है कि उसकी speed बहुत ही कम है obviously बात ही speed कम है और speed कम है तो speed initially भी बहुत कम थी और finally बहुत कम है और अगर इनिचली बहुत कम है तो अगर इनिचली बहुत कम है तो अगर इसका इसका इपड़ी बनाऊंगा तो अगर मैं यह एंगल theta मानता हूं अगर मैं यह एंगल theta मानता हूं और इसका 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 अगर मैं इस एंगल को ठीटा मानता हूं तो यह अगल भी थीटा है अगर थीटा है अब एक्सलेशन जीरो के बराबर है इसलिए जो ऊपर का फोर्स आप नीचे के फोर्स के बराबर होना चाहिए इसलिए 2t sin तो थीटा, mg के बराबर आ गया, 2-tee sin टिटार्स के बराबर आ गया, mg के बराबर आ गया, यह अधिक पार खेर होगी, अब तो टी कितना आ गया, टी आ गया, हमारे पास mg अपॉन 2-tee, mg अपॉन 2-tee, अब मान लो यह बहुत नीचे था, तो ठीटा ही ज्यादा बन रहता कि अब धृता ज्यादा बन रहता है यह 애से पाुझ जाएगा, तो ठीटा कम दन जाएगां, तो ठीटा क्या करएगा? धिक्रीस कर रहा है अगर धिक्रीस करेगा, तो overwhelmedEN, इंक्रीस करेगा? कि स्वारीं डिक्रीज करेगा अगर ठीटर डिक्रीज रिटरा करेगा तो साइन फिर दिक्रीज करेगा तो यह पूरी चीज का करेगी इंक्रीस करेगी, तो पूरी चीज करेगी, इंक्रीस करेगी, तो इसके ज़से हम इसको उपर लिपे गए, वैसे-वैसे यह क्या करेगा, इंक्रीस करेगा, इसमें यह कुछा है कि force निकालो मैं पे, जब वो depth ह है, जब वो h depth पर है, h Unit D दे रख तो force निकालो me, तो force लों निकाले है तेंशन, निकालने को बोट है, कि force निकालो, find the force, find the force, तो, कॉन सा force? यह वाला force, तो फी tension के बराबर है, यह ground focus force कूछ कर रहा है, जो tension के बराबर है, tension निकाल लिए उंको, तो tension को अब हैं थीटा केदम से निकाल लिएंगे लिया, अब है थीटा कितना है, यह चीज d घय है, और यह ही ज़िआ हे एक है, सानी थीटा किया बन जाएगा? sin-rita बन जाएगा h upon under root of d by 2 kawoli square plus h2 square sin-rita क्या बन जाएगा vertical upon hypotenuse dh upon d by 2 kawoli square plus h2 square sin-rita क्या बन जाएगा this upon this hypotenuse this कितना है h? वै यह triangle बन रहा है na प्रिपर्स देखा जाए तो यह triangle बन रहा है na इस triangle में इसको d by 2 मान लो और इसको h मान लो actually इतनी clarity नहीं है बट यह करना पड़ेगा इतना पड़ेगा तो यह triangle बन रहा है h vertical upon hypotenuse इसको डालोगे तो answer आजाएगा next देखने है question number 13 the elevator is descending with acceleration of 2 the mass of the block A is 0.5 what force is exerted by block A on the block B so मैंने बताया कि जब भी elevator नीचे की तरफ accelerate हो रहा है तो हलका लगता है हलका लगता है मतलब effective parameter कितनी होगे अपनी कम होगी G minus से कुछ नहीं करना everybody बनाना तो बनाओ नी बनाना तो मत बनाओ directly answer क्या होगे 0.5 से कुनवार से into G minus A कर दो, G को 9.8 की जगे 9.8 ही लेलो तो क्या answer बजाएगा 0.5 into 9.8 minus यह किता बन जाएगा 7.8 यह 0.5 है मतलब half है 7.8 है c.5 c.9 c.9 होगा c.9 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 दे रखा है 10 लेलो 10 मतलो 4 ले रहा है 10 मानके कर रहा है अगर पीछल लेक्ट्रेट कर रही है अगर कोई चीज उपर अट्सलरेट कर रही होती है तो G effective G plus A हो जाता है और कोई चीज नीचे accelerate कर रही होती है तो G effective वितना होगा G minus A अब यह इस पर कितना force लगाएगा normal reaction लगाएगा weight के बराबर लगाएगा weight इस का कितना है m into G होता है simple question है इसको तुम पूरा की पूरा solider कर सकते हैं मैं अल्ड़ी बता चुक है तो वह मैं वापस से नहीं बताऊंगा question देखते है question देखते है यह पैंडूलम बॉफफ माउस 50 G is suspended from the ceiling of elevator find the tension in the history of the elevator goes up with acceleration तो यह वह simple है अगर उपर जा रहा है acceleration 1.2 से अगर उपर जा रहा है acceleration 1.2 से तो G factor कितना हो जाएगा 9.8 plus 1.2 तो पहले बाले case में G factor कितना हो जाएगा 11 दूसरे बाले case में goes up with d acceleration 1.2 अगर कितना हो जाएगा G factor 9.8 minus 1.2 अगर कि 8.6 इस G factor हो गया अगर वाला case किया है goes up with uniform velocity तो acceleration 0 है G factor कितना हो गया G ही हो गया D क्या है goes down with acceleration 1.2 तो नीचे के तरफ acceleration है तो नीचे के तरफ acceleration होता है G minus A करते है G factor कितना हो जाएगा इसमें भी G minus A crist 8.6 जीहा है goes down with deacceleration जातल नीचे के तरफ जारा है और deaccelerate करररा है नीचे के तरफ जाके daccelerate कररा है अगर को एचे के तरह के तरह keeps 10 बेले वाला case तो is take a तो आपस एक रहो जागा, लेवर हो जागा, इसको बस MULTLY कर तो 50 g, 50 g को सब क्या होगा, 50 upon 1000, 50 upon 1000 बढ़ा हो गया, 50 upon 1000 है कर तो ऐसे point में निखाल लेंगी शराई एज आणसर, कौंसर कुछछन है, protein question है Newton ने point में निकाल दिया था, point में निकाल दो, पहले का answer 0.55 आ रहे है, सबको 50 by 100 से multiply कर दो, तुम्हारा answer आ जाएगा, इंपोर्टन चीज यह है कि अपने को कैसे, मैं वापर से repeat कर रहा हूँ, यह जो problem से, इंको मैंने solve example एक lecture बनाया, उसके अंदर भी करा हुआ है, तो solve example में तुम देखना, मैंने बताया हूँ है कैसे इन solve अपर करते हैं, कैसे ही चीज जाए अपने, से नीचे जाती है, मतलब नीचे की तरफ accelerate कर रही है, लिफ नीचे जा रही है, मतलब नीचे की तरफ accelerate कर रही है, तो G-factor को क्या लगता है, कम लगता है, कोश्चन आपर 15 देखते है, यह पर सब्सक्राइब नादेखं रही है, अपर गतार हूँ है, यह तीन चेस है, मतलब नीचे पहले पाल रहा है, 72 and 60 kg, तो maximum weight तो इस case पे record होगा 72 kg, minimum इस case पे होगा 60 kg अब यहां पर रिक्वोड सीज़े है कि जो बहिंग मशीन record करती है weight को बहंग मशीन मास्क को record होगा in-क और नहीं करती, weight को record करती है weight मतलब normal reaction को record करती है करल समझे बहुत जैसे बहुत जीक कावाली को 10 लेडो वह सब्सक्राइब गारी है वेइग मशीन का G अपर 10 वालो तो वेइग मशीन के 200 N को फोर्स होगेगा मतलब 20 किलो का इंसान खड़ा होगा है तो वह अंसर 20 किलो देखे तो वेइग मशीन के एक सिंपल सा पंड़ा होता है कि 200 N है इसमें G को 9.9 लेने को बोला है वेसे ठीक है तो G को 9.9 लोगे तो जब 200 N के फोर्स लगेगा तो रीडिंग किया देगी वह 200 upon 9.9 ऐसे समझ लो कि जब उसके उपर 20 किलो का मास होगा तो इसके उपर जो नॉर्मल डेक्शन आ रहा होगा एम्टी नॉर्मल डेक्शन आ रहा होगा तो वेंग मशीन हमेशा वैल्यू के देती है वेट अपॉन G वेंग मशीन हमेशा वैल्यू के देती है वेट अपॉन G इसके वैल्यू क्या रही होगी इसके वैल्यू क्या रही होगी वेइंग मशीन को जो कैलिब्रेशन है उसी सफ से कराऊगा है जैसे 20 किलो का वेट रखा तो उसने आंसर देगा 20 किलो अब यह उपर उपढ़ेगा एकदम से उपर जाएगा तो इसमें वेट इंक्रीस करेगा नहीं करेगा तो अमेजिन करो कुछ को में एक वेइंग मशीन के उपर खड़े हो और किसी ने एकदम से उपर उठा है चालू कर दिया तो वेइंग मशीन में जो रीडिंग है बढ़ जाएगी क्यों बढ़ गाए लेकिन रीडिंग देदे का तरीका तो उसका सेम रहेगा कैसे कि जो नॉर्मल डेप्षिन आ रहा है इसको वे हैं जुआ Normal Direction click on iphone is on g. जी कौनस air? Join g want in this time. अब, 72 की a value यह ञहाय रहा होगा? value into g² मतलब इसके इसके रहाया होगा 72 into 9.9 आँए, इसका कितना रहा होगा? Normal Delete रहा हो गोगा, 72 x 9.9 क्योंकि वहीं मशीन क्या देती है में पनको तो वहीं मशीन जो वाल्यू देती है और नौर्मल डीक्शन अपन गीनोट इसमें 9.9 अधिक है मतलब कि m into gⁿauso- equalyадu . इससे तो निकालना है और गनोट तो निकालना है रहिए ? गाल भान को गलेता है सो सब्धम तो कैसे करेंगे यार इन दोनों को आणा, add कर दो एक बार, add करोगा तो minus minus cancel हो जाएगा, तो क्या आजाएगा, 2m g0 is equal to 72 plus 60, कितना हो गया, 6 x 12, 132, into g, ये g0 है न, g0 g0 cancel हो गया, और तब m कितना आगे, 132 upon 2 है, 132 upon 2, m कितना आगे, 132 upon 2, मसला कि 66 तो kg उसका mass है, फिर सम्को यहाँ टाल दू, g0 पता ही है, a आजाएगा, ठीक है न, a, b1 बन को पता पड़े जाएगा, तो m कितना है, 66 kg आ रहे है, और a की value 0.9 आएगे, तुम देखोगे, तो a की value कितना है, 0.9, अचाए, फिगर बना लेते हैं पर अल्रड़ी, ये फिगर बना लेते हैं, और फिर सवाल पड़ते हैं एक बार, देखनें, कैसे करेंगे सवाल को, फिगर बना लेते हैं, फिर सवाल पड़ते हैं, तो फिगर क्या है, ये 1.5 kg है, और ये 3 kg है, और ये उपर जा रहे है, जी वाइटेंसे, आप सवाल देख रहेते हैं, बन क्या है, ये क्या होगे, सुमें, identify independence, find the reading of the spring balance, shown in the figure, और यहां पर spring balance लगा, आप यहांपे spring balance लगा, साथ, यह जो trick को भी याद रख लो जो trick है, कि spring balance होता है, यह यहां फिर जो bearing machine होती है, वो reading लेती है आपन को, वो रीडिंग देती है अपन को, N upon G not, इसको ऐसे याद को फॉर्मला बनाती है, आपन कोई दिक्कर नहीं है, कि जो spring balance होगा, spring balance पे ऐसे काम करें था, जैसे spring balance कैसे काम करें था, मालो, spring balance पे तुमने 2 kg की चीज रटकाई, spring balance पे तुमने 2 kg की चीज रटकाई, आपन था पे तुमने 2 kg की आपन था, इसको पॉली है खिए, जैसे sprem difference पे नहीं, इसको अपन था लोगी, आपन था था बनाती है, तुमने 2 kg की तुमने 4 kg कीज रटकाई, इसको अंती हम दा पन दिखलाने हैं छीजों को काय से को आपन कारेंगे, इसके तरह पन देख नहीं सिर्यों करेंगे अलिविर इस गवेंगे एषिलायुलकर एंद पुली स्मोर्श अचो Curtis यहां पर जो जेर्अचिन होगी टती होगी इंपोली मास्त थिह जया यहां-पर टbecca टी प्री गवी तो तो ज ποडी तो टी प्ली गवी तो सिह remember मशीन होती है यहाँ पर मास M1 है और यहाँ पर मास M2 है तो इसका जो टेंशन होता है वो 2 M1 M2 अपोन M1 प्लस M2 इंटू G होता है यह अपर निकाल सकते हैं बढ़ बूरा प्रोसेस नहीं कर रहा हम है अब यह के लिए इतना कर रहा हूं और अपोन M2 प्लस M1 मत्त इंटू प्लस अगर उपर जारा ला हूं आप उसके लाइंग ऑग वार से तो इब यहां पे तुम G की जागे क्या लिखोगे, G plus G by 10, G plus G by 10, M1 का वेलु कितना है 1.5, M2 का वेलु कितना है 3, तो अपने पास equation क्या है, 2 into 1.5 into 3, upon 3 plus 1.5, इतना हो गया, 4.5 into 11 G upon 10, अब calculate कर दो, 1.5 3 जा, 4.5, 1.5 3 जा, 4.5 3 जा, 4.5 3 जा, 3 जा, 3 जा, 2 से 5 जा जाएग तो क्या अंतुरा कि 11 G upon 5, 11 G upon 5, तो आंसर के आगे है 11 G upon 5, अब G का वैलु को देखो, S-T-E-E-U-R-V-A-M-E-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N-E-R-A-N- यह तो कैंसिल हो गया, 2 से 5 गया, 11 G upon 5 आ रहा है ना, 4.4 क्यों आ रहा है, 44 आना चीए, 16 का अंसर क्या है, 1.5 kg था गया, 1.5 kg था गया, 1.5 kg है, 3 kg है, 9,8 है, तो यह तो अपने पास कितना आ गया, 22 आ गया, 22 दूजल तो अपने पास टेंशन आ गया, वह तेंशन निकालेजिए पने नहें यहां पर, तो अपने तैंशन कितना हो गए अपनी 22 Newton नети, पो यह कितनी हो जाएगी, 44 Newtons, यह कितनी ओजाएगी 44 NEWTONS, B अब हमको क्या बता है रीडिंग कौन से होती है T upon G, G को आपने 10 माना, तो T upon G मतलब कितना हो जाएगा 44 upon 10, 44 upon 10 मतलब 4.4 kg तो इस प्रॉल्म के अंदर पर्टिकुरिटी बहुत साइगा पहला कंसेट किया है कि जो स्प्रिंग विलिंग से होती है Tension upon G not जो स्प्रिंग की रीडिंग के अंदर लग रहे हैं कोशन पर 17 देखते है ए ब्लॉक के मास्ट इसको अपने स्प्रिंग से लगा रखा है इसको अपने स्प्रिंग से लगा रखा है स्प्रिंग कॉंस्टिंग कितना है 100 है तो अगर मैं इसका एपड़ी बनाऊंगा 2 kg का तो 2 kg के नीचे लग रहा होगा mg नतर 2 x 10 और ऊपर लग रहा हो इस फ्रिंग के बराबर होगा क्या ख्यान और रही कि नाच यहींच के बराबर होगा k of s ख जराघ को इसको सम्ट कर रखा होगा स्पेंट करके रखा होगा मतलाыл क्या होगा किonic Airlines की टेर्खा हौगा तो kx equal to 20 आगया, kx equal to 2 into 10 आगया, तो k कितना है 100 है, तो 100 into x is equal to 20, तो x कितना आगया 20 upon 100 of the 20 cm, अज़ा पहले concept आगया 20 cm, 17th concept के है 0.2 meter बदा भी 20 cm, आभी मैं बोलने, इस another 1 kg is added to the block, एक और 1 kg add कर देंगे इसमें, तो यह 3 बन जाएगा, तो 3 के corresponding answer कितना जागा 30 cm, 3 के corresponding answer कितना जागा 30 cm, तो कितना और further elongation हो गया, 10 cm का और further elongation हो गया, अब 0.1 meter का और further elongation हो गया, तो एक नेक्स जलते हैं कोईशना बड़िटी, Suppose the ceiling in the previous problem is that on an elevator which is going up with an acceleration 2, इसका जो acceleration उपर के तरफ हो कितना है 2, अगर acceleration 2 में उपर के तरफ हो कितना है 2, अगर acceleration 2 में उपर के तरफ हो, तो मैंने बता है बस G की जगे effective gravity कर देते हैं अपन, effective gravity कर देते हैं, तो यहां पर 10 की जगे 10 plus 2 आ जाएगा, जब भी उपर जाओगे इसको ऐसा feel करा करो, जब भी उपर जाते हो तो इसको भारी से लगता है, तो उपर अगर accelerate करेगा, उपर अगर accelerate करेगा तो G के अंदर 10 plus 2 कर देंगे, तो कितना बन गया, पहले 20 था यह, अभी कितना बन गया, 2 into 12, 24 बन गया, 20 से answer भी 20 आना था, 24 सांसर कितना जाएगा 24, तो एक आजाएगा 24 सेंटीमेटर्स, 24 सेंटीमेटर्स, और दूसरा answer कि आजाएगा, 24 है ना, 24 का अंसर, 20 का अंसर 20 आना था, 24 का अंसर 24 आजाएगा, 3 के जी लगा तो, 3 to 10 plus 2, 3 to 10 plus 2, 3 to 12, 36, 36 कोर्रसपंटिंग आजाएगा 36 सेंटीमेटर्स अंसर आजाएगा, ठीक है, बस समझ में आगे, calculation सेंटीमेटर्स रखनी है, next करते है question number 19, question number 19 देखते है, the force of buoyancy exerted by atmosphere on the balloon is B in the upper direction, एक balloon है, उस पे जो force of buoyancy बी लगा है, उस पे जो force of buoyancy है, बी लगा है constant है, the force of air resistance is proportional to it, force of air resistance जो है, वो K B के बराबर है, नेगेटिव है, क्योंकि velocity के अगेंस नरीजाएगा, आगे चलते है, the balloon carries the mass, it is found to fall down near the surface of constant velocity, क्या बोल रहा है, ये, कि balloon जो है, उसका mass capital M है, और ये नीचे आ रहा है B velocity से, balloon का mass इतना है capital M, और ये नीचे आ रहा है B velocity से, balloon का mass इतना है capital M, और ये नीचे आ रहा है B velocity से, पहले इसके forces दिखेते हैं, एक तो buoyancy का force बहार B, एक नीचे mg होगा, एक तो buoyancy का force बहार B, एक नीचे mg होगा, और एक क्योंकि इसकी velocity नीचे इसके उपर एक force का kv, kv, और बोल रहा है constant velocity से आ रहा है, मतलब इसका expression इतना है 0, पता नहीं, उपर जा रहा है कि नीचे आ रहा है, तो expression अपर 0 तो अपन क्या रहा है, mg-kv-b is equal to 0, mg-kv-b is equal to 0, यहां तो कोई दावत नी है, दूसरा case क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, how much mass should we remove from the balloon, so that it may rise to constant velocity, कि इतना mass हम remove कर देंगे, कि यह उपर उखे b velocity से, दूसरा case क्या है, कि balloon अपने पास उपर जा रहा है, b velocity से, balloon अपने पास जा रहा है, उपर जा रहा है b velocity से, इसका mass कर देंगे, मास क्या बन जाएगा, gravity लग रहा है, m-m into g, अब क्योंकि इसकी velocity उपर की तरफ है, इसके एक और force लग रहा है, नीचे की तरफ kv, एक force रही हो गया, buoyancy का force मेंचे उपर लगता है, इसमें बोला हुआ है, the force of buoyancy is in upward direction and remains constant, force of buoyancy मेंचे उपर लग रहा है b e, नीचे की तरफ force इतना है, m-m into g, gravity का force है, kv नीचे क्यों है, यहां पर kv उपर लगता की तरफ kv नीचे आएगा, अब वापस से force balance के क्यों हूँ, क्योंकि इसके velocity है वो constant है, acceleration zero है, velocity constant है, acceleration zero है, velocity constant है, acceleration zero है, तो वापस से और मैं इसकी equation लेकोंगा, plus kv, this should be equal to b, m-m into g plus kv should be equal to b, m-m into g plus kv is equal to b, m-m into g plus kv is equal to b, और पहले क्या रहा था, mg minus kv is equal to b, अपनको answer किसमें चाहिए, 19th answer क्या रहा है, b और m में चाहिए, k तो अपनने माना था ना, kv की value यहां से यहां रहा है, kv कितरा है, kv कितरा है, kv कितरा है, mg minus b, तो यह है equation क्या रहा है, m-m into g, plus mg minus b, is equal to b, m-m into g plus mg minus b, is equal to b, तो अप क्या करेंगे, इसको सुर्ण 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 कर रहते हैं, m-m को अलग रहते हैं, बागे सब एक कर रहते हैं, तो, यह क्या है, 2mg, minus m into g, is equal to 2b, 2mg, minus total m into g, is equal to 2b, mg को इदर लिए, 2 into, m into g minus b, upon g, अपने पास mg, अब उनको physics की बात कर रहते हैं, बाइंसी उपर लग रही है, इदर velocity उपर है, तो kv नीचे लग रहा है, इदर mg नीचे लग रहा है, इदर m minus m, दूरों में acceleration 0 है, तो force of उनको balance करके लिए, force balance बहुत आसान होता है करना, यह तो तुम ऐसे कर दो, सारे summation of force equal to 0, यहां पर तुम कर दो, नीचे वाला force equal to उपर वाला force, यहां पर मैंने क्या लिखा है, सारा sum मतलब, नीचे की तरफ, force equal to उपर वाले force, कैसे भी कर दो, आँसर अपने पास आगया, 2 into md minus, b upon g, कोशन no.20 भी वैसा ही है कुछ, कोशन no.20 भी कुछ वैसा ही है, देखतें क्या है, कोशन no.20 भी कुछ वैसा ही है, देखतें क्या है, अन empty plastic box box of mass m is found to accurate, up at the rate of g by 6, इस तो एक box से plastic तो उसको पानी के नडाल दिया, एक box है, mass m का, उसको पानी में डाल दिया तो उसको जो acceleration है, वो कितना आ रहे है, g by 6, acceleration आएगा, g by 6 को आएगा पास पानी उपर में तरह पोर सगा रहे हैं प्लास्टिक को, अगर तुम प्लास्टिक का मगड़ पानी में डालोगे तो अपनी अप उपर आता है, तो पानी उपर पोर सगाता है, तो पहले अपर इसके condition लिख लेते हैं, तो यह mg तो नीचे आ रहे हैं, अब पानी का एक force of buoyancy होता है, अब पानी का एक force of buoyancy होता है, अब पानी का लगए है, तो यह पहली कुछा है, आगे पढ़ते हैं question को, How much sand should we put inside the box, so that it may accelerate down at the rate of g by c, सब दूसरी condition किया बोली है अपन को, कि इसके अंदर अपने sand अपर भटती है, तो इसका मास M तो था ही, और sand का मास M1 मान लेते हैं, मास कितना होगा, M plus M1, center मास कितना मान लिए M1 मान लिया, और इसका मास कितना थो M ता, अब भी पानी एक force of buoyancy तो लगएगा, अब भी पानी कहा लगाए, force of buoyancy लगाएगा, वो force of buoyancy तो same रहेगा, विश्के बाले question में force of buoyancy तो same था, इस question में force of agency, same रहाएगा, बाद में पढ़ाएगा, फन्टूइट के इंदर, कब same रहता है, कब different होता है, बट अब इक लिए मालूब same रहाएगा, और नीचे कितना force रगा है, m plus m1 into g, नीचे कितना force रगा है, mass into gravity, अब इसका net result है, वो नीचे कितना एक्सलेट हो रहा है, न माहँ रहे है, m1 plus m g minus fb, is equal to m plus m1 into g by 6, m1 plus m into g minus fb, is equal to m plus m1 into g by 6, fb कितना आगा है इसके, fb इसके इसके, अपने पास, यह स्कारब जाएगा, रहाएगा, minus ho रहा हाएगा, 5 m1 plus m into g by 6, 5 by 6, 5 by 6 of M1 plus M into G 5 by 6 of M1 plus M into G 5 by 6 of M1 plus M into G यह आ गया अब force of points किसके बराबर है? 7 G by 6 यहां से आ रहे है 7 M G by 6 के बराबर है यह किसके बराबर है? 7 by 6 M G के बराबर है तो G से G cancel होगे, 6 से 6 cancel होगे अब आपने पास किया आ गया? 5 of M1 plus M2 5 of M1 plus M is equal to 7 of M 5 of M1 plus M is equal to 7 of M इस 5 को नीचे ले आओ तो M1 क्या आ गया? M1 आ गया, this minus this को 2 by 5 of M M1 कितरा आ गया? 2 by 5 of M M1 कितरा आ गया? 2 by 5 of M तो यह सेम कोश्चन है पिछले कोश्चन कितर है एक बार बेट लगा के करो एक बार बेट लगा के करो एक बार बेट लगा के करो एक बार बेट गा के करो Q21 देखते है Q21 देखते है Force is exerted on particle in addition of gravity where V is the velocity and A is the horizontal particle so that it continues to go to a basically particle move कर रहा है V velocity V Ais a velocity Tm तो एक force लगा रहे है हमन तो particle का mass अगर M है तो particle के नीचे M G लग रहा होगा force तो हमको एक force उपर की तरफ चाहिए यह force कितना बता रहे है V cross है V force कितना बता रहे है V cross A अब यह cross product पढ़ना पढ़ेगा आप लोगों को इस चीज को solve करने के लिए तो नीचे की तरफ कर रहे है M G है तो इसका magnitude कितना होगा उपर की तरफ maximum V into A इसका जो highest magnitude है वो कितना होगा V into A तो V into A M G के बराबर हो ना चीए V should be equal to M G तो V का value कितना आना चीए M G upon A V का minimum value है वो कितना आएगा M G upon A क्योंकि actually कितना होगा V into sin theta होगा V into sin theta करके देख लो V कितना आ रहे है अब इसके बूच़ा what is the minimum velocity what is the minimum speed minimum speed पूचता है sin theta को maximize करना पढ़ेगा इसको minimize करने के लिए इसको maximize करना पढ़ेगा इसको minimize करने के लिए इसको maximize करना पढ़ेगा इसको maximize करना पढ़ेगा मतलब इसको 1 कर दो कितना अंसर आगे M G upon A 21 की speed क्या अगई M G upon A आप question number 22 से क्या है Atwood machine Atwood machine उसको मैं next lecture मैं लूगा इसके इंदर में ट्रिक बता दूना पहले कैसे करना है इसको पढ़ेगा और उस ट्रिक से अपन इन सारे सवाल को solve करेंगे और ये सवाल चल रहे है लगवा ये मान लो problem no 36 उसके बाद एक दो बंदल वाले problem उसके बाद पूली वाले problem आपन इसके लिए सारे problems को जब तक के लिए take care, have a nice day, bye question no 26 चालू करेंगे next lecture मैं तो अभी के लिए take care and bye Hello बच्चो, welcome back अब हम कर रहे है question no 22 से Newton's laws of motion की exercise मैं आपको को tricks बदा दूँगा जिससे आगे के सारे सवाल बहुत आसना हो जाएंगे वो trick है इस question में पढ़ लेते हैं इस question में क्या है अपन M1 M2 पान लेते हैं इसके नदर एक बार M1 साथ से निकाल लेते हैं देखो मुझे एक चीज बताओ पहले अगर मुझे एक चीज बताओ अगर अपने पास दो ग्लोग सोते जो की connected है इसका मास होता 10 kg इसका मास होता 5 kg इस पर में लगा रहा हूं 100 Newton का force इस पर में लगा रहा हूं यहां फर इसको 4 मानलो जिससे तोड़ा सा लग ठीके तो system आगे जाता net force के system के आगे की तरफ इसको लगे system मानलो इसका acceleration भी A है इसका भी A है तो जो system है वो आगे जा रहा हूता net force किता है system पे 100-40 net force किता है 100-40 net mass किता है system का 10 plus 4 तो यह acceleration जा system का system का expression क्या होता net force upon net mass net force कितना है 100-40 net mass कितना है 10 plus 4 अब इसके अंदर भी सेम चीज लगी होती इसके फोर्स के लग रहा है M2G इसके नीचे फोर्स के लग रहा है M2G इसको नीचे की तरफ A मानलो तो यह उपर की तरफ A है लेकिन अगर तुम इसको खॉल के देखोगे अगर तुम इसको खॉल के देखोगे तो SI तो कुछ है कि M1 mass यहां पर है M2 mass यहां पर है M2 G यहां force कितना लग रहा M1 इंटू G तो इसलिए मैंने 10 इंटू 10 लिया G को 10 बानके चलेंगे तो अगर ज 근को जारे M2 M15 तो यहां पर force के देखा लगता 100 इसका mass यहां přे 3 इसका mass इक देखा 4 होता व च सका force क्राश्प खॉल करकी है तो इसका excreation का से निकालते है इसका excreation यह नमा तो अक्रिक यह नीचे आ है आ आरह ए यही ऊपर आरहा है तो पूरी चीछ ऐसे जारी एसे, नीचे आ रहा है एसे की ऊपर जा रहा है, तो पूरी चीछ ऐसे जारी है एसे, तो अगर मैं ए निखाल रूपत क्या बन जाएगा, M2G-M1G, M2G-M1G upon total mass कितना है, M1 plus M2, अगर M2 का value 10 होता है, 100-40 upon 10 plus 14, तो यह याद रस्प्तिव acceleration के होता है, M2G, M2-M1 into G, तो basically इसको ऐसे है, अगर मैं नेट-force upon net mass, net force, net force में ऐसा मत कर देना कि इसको खोल के, खोल के, जो net force रजा है, वह तो खोलना सीकलर सिस्टम को, इसको खोलना सीकलर से प्रावलम आसान हो जाता है, और tension का formula directly राग्वारी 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 तो X, tension का formula केतना होता है, T is equal to 2M1M2 upon M1%2 into G अब यह भी derive कर सकते हैं, यहां पर tension T मानके, spec solution A मानके, कर सकते हैं इसको जैसे solve कर लेते हैं, जैसे देखो, A to कितना आ गया था, solve कर सकते हैं, कोई दिख्वारी बात नहीं, राग्वारी से solve कर सकते हैं, तो ऐसा हम याद कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है, तो question देखते ह सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो यहां का force लेंगे, यहां का force कितना हो जाएगा, इंटु G-syn किता हो जाएगा, यहां का force कितना हो जाएगा, M-G, यहां का force कितना हो जाएगा, M-G, तो वह और हम ले लेंगे, ठीक है, तो जैसे हम चालो करते हैं, question 22 देखो, so M1, M2 connected है, value दे रखिये, distance travelled by the block in the first two seconds, distance travelled by the block in the first two seconds, तो distance निकालने के लिए मैंको यू पता होना ची, A पता होना ची है, distance निकालने के लिए मैंको यू पता होना ची, A पता होना ची है, तो यह initially rest पे था, यह 0 है, एक इतना होता है, A होता है, M1 minus M2, G, अपोन M1 plus M2, अब एक value 600 gram दे पो जे जाएक, 0.6 minus 0.3 upon 0.6 plus 0.3 into G, 0.6 minus 0.3, 0.9 से cancel होता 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 है, तो distance के लिए मैंको, 0T plus R, G by 3 into 2 by 2 से 2 के लिए मैंको, 2G by 3, तो 20 by 3 अपने पास, answer आ आ जाएका, 22 by 3 अपने पास आशर आजाए, तो एक इस पता होता है, 6.5 कार्यास पास अबना आं the tension in the string. String में tension हो भी कोई है 2m1m2 upon m1 plus m2 into g, तो 2 into 0.3 into 0.6 into 0.6 into 0.9 में जाएगी. 3 into 0.6 into 0.5 into 0.4 तो 4 newton tension अपनी string में आ जाएगी, 3.99 आ रहा हुगा अंसक्स लागा3 in 4 newton tension 520 अपनी इन बिली है जाएगी. Finder force exerted by the clamp on the pulley हम नसीॉर्ट रभी हम कट चुके है गो clamps है यह clamp है यह pulley है तो यहाँ tension T होगी य में tension T होगी इसको कट पर दो यहाँ पे एक הכर चुटी आएगा को पुली बाह और जुली एक घुटी आएगा जो पुली ही व्लेटे माशचले साकेट रहत खाए तो ़ाइक पुली तो पुली बाहर music and ख़ाच रहत, तो जो नीचे जिक तर्भ फो्से ओपर परक कितरफ भी बैलेंच निय जिए बेकोस नेट फोर्स को जिलो करना है तो इसके ऊपर टूटी आजाएगा तो इसके ऊपर टूटी आजाएगा, मतलब 2 इंट पोर 8 N. समझर आजाएगा, एक एक नएक्स देखते हैं, Question Number 23, Consider the Edward Machine of the previous problem The larger mass is stopped for a moment 2 second after the system is set into moment 2 तो अप्या करापन में, जो लार्जर मास था, ये 0.6 पानगो, ये 0.3 पानगो, ये नीचे या रहा था, ये उपर जा रहा था, तो T equal to 2 seconds में, T equal to 2 seconds में लार्जर मास को एक बार हाथ से पकड़ लिया, find the time allows before the string is tight again, अप्या हो रहा है system में, string को tight होने में क्यो time लग जाएगा, देखा समझो इस चीज को, कि इसकी velocity क्या हो जाएगी, acceleration क्या रहा था, acceleration क्या रहा था, g by 3, तो V कितना होता है, 0 plus, मदब U plus 80, ये तो 0 था, तो g by 3 into 2, 2 g by 3 इसकी क्या थी speed 3, V क्या थी 2 g by 3, मतलब ये भी 2 g by 3 से रहा था, velocity is equal to 2 g by 3, और ये भी velocity equal to 2 g by 3 से उपर जाना था, ये भी 2 g by 3 से उपर जाना था, एक 2 g by 3 से नीच आ रहा था, इसको एक दम से पकड़ लिया हाथ से, तो इसका जो inertia है, बहुत हो सेम रहा था, इसको अपर ने हाथ से पकड़ लिया, लेकिन इसका inertia आएगा, बतलब सेम रहेगा, तो ये जो block बन जायेगा 0.3 बादा, ये जो block बन जायेगा 0.3 बादा, ये उपर जा रहा होगा किसी speed से, 2 g by 3 की speed से, तो इसका u मान था 2 g by 3, ये बोल रहा हूं है, क्योंकि अब मैं condition को कहां से देख रहा हूं, जो मैंने हाथ इस दूसी बाद, इस ट्रिंग टाइट रहेगी, ये ऊपर जा रहा है, तो इस ट्रिंग लूस होगी, इस ट्रिंग लूस होगी, तो इस बोल जो कि इसका acceleration निचे के तरब G होगा, फ्रीपॉल होगा, तो ये block ऊपर जाके वापिस से नीचे आएगा, ये block को तो मैंने आइगा, तो इस बोल जाके नीचे आएगा, और अधिस से जब इस पॉसिशन के आजाएगा तब टाइट होगा, तो इह problem कौन सा बनिया बनगा, कि अपने एक block को ऊपर खायका, तो नीचे आने में कितना time लिया वापिस से, उपर जाके नीचे आने में कितना time लिया, तो 2g by 3, a कितना है, minus 0, displacement को भिया कर देंगे 0, 3 जिए पता है time हो जाएगा, u पता है, a पता है, displacement पता है, 3 जिए पता होती है, मैं 4 पाचोची से निकाल दूगा, तो क्या कर देंगे, s is equal to ut plus half it is part, 0 is equal to ut, ut मतलब 2g by 3 into t plus half minus of g into t is part, तो एक आंसे तो t is equal to z बाएगा, उसकोट आदो, दोसरा असरा गया अगा, t is equal to g से g गया, t is equal to 4g by 3, ने, sorry, g से भी g cancel हो जाएगा, तो t कितना आजाएगा, 4 by 3, तो 4 by 3 अपने पास, time आगया, find the time to last before the string is tied again, इसका u कितना है, 2g by 3, acceleration g by 3 आखा, the आजनमा से स्टॉप आएगा, 2 seconds of the system is tied into motion, ठीक है, find the time will last before the string is tied again, तो b कितना आगे, अपने पास, 2g by 3, b आगे 2g by 3, और यह 2g by 3 है, तो यह उपर जाएगा, इसके नीचे g लग रहा है, तो displacement is equal to, s equal to ut plus half of t square, s equal to ut plus half of t square, 0 is equal to ut, 2g by 3 into t plus half of minus g into t square, तो यह तो अपने पास 4 by 3 आगे, आगे आगे, इसमें पीछे 2 by ती रखा है, seconds, जो अपना answer है, वो 4 by 2 seconds आगे, पीछे answer 2 by ती रखा है, देखते है, क्या वल्टी हुई अपनी, तो t is equal to 2 के, जो velocity है, वो, a कित्ता था, a g by 3 आगे आगे, a m1 minus m2 upon m1 plus m2 into t into g, 0.6 minus 0.3 minus 0.3 upon 0.9, so g by 3 है, तो acceleration g by 3 है, तो velocity कित्मे होगे, v is equal to u plus at, तो 2 seconds बाद जो velocity होगे, पीछे है, 2g by 3, 2g by 3, तो a g by 3 है, 2g by 3 है, यह उपर के तरफ 2g by 3 है, वापस से नीचे आएगा, stop for a moment, अच्छा है, एक moment के लिए ही छोड़ा है, एक moment के लिए ही छोड़ा है, ओके, यहाँ पर गल्ती कर दिये पनने, इसको पनने एक moment के लिए ही छोड़ा, अकड़के नहीं रखा, ठीक है, वापस से अकड़ लेते हैं, इस प्राबलम को, इस प्राबलम को वापस से कर लेते हैं, तो गल्ती कर दिया है, इसकी विलोसिटी कितनी है, जब दोनों की दोनों वापस से स्टीन टाइट हो जाएगी, मतलब एक तरह से इसने जो displacement कवर किया, वो इसका उपर जो displacement के बराबर हो जाना चाहिए, यह S1 है, यह S2 है, तो इसका acceleration तो gravity का acceleration है, S1 कितरा हो जाएगा, S1 is equal to half gt square, S1 कितरा हो जाएगा half gt square नीचे की तरफ, विकास नीचे की तरफ g लग रहा है, और S2 उपर की तरफ माना है, S2 की हमाना है, उपर की तरफ माना है, तो ut plus half gt square, ut plus half gt square, तो u कितना है, 2g by 3, into t plus half of minus g of t square, यह वात वाज में नहीं, यह कितना है 2g by 3, यह कि होगा 2g by 3, because people to 2, मैंने क्या सोचत इसको पकड़ के रखा हुआ है, वो गरत पढ़ लिया मैंने, moment के लिए रोख है, moment के रोख के वाफिस छोड़ दिया, मैंने क्या सोचत इसको पकड़ के रखा हुआ है, तो इसको छोड़ेंगे, यह भी नीचे आ रहा होगा, यह उपर जा रहा होगा, तो इस ट्रिंग आपी से टाइट कर हो जाएगी, जब इस ने जो डिस्टेंस टैवल किया, वो इसका डिस्टेंस जो टैवल हुआ उसके बराबर जब हो जाएगा, समझे रहो, भई अभी स्ट्रिंग टाइट है, अब यह डिस्टेंस तो ज्यादा नहीं हो लेकिन यह डिस्टेंस टेजी से कवर कर रहा है, तो वापस से दोनों के पीच में जब लेंथ L हो जाएगी, लेंथ L कब हो जाएगी, जब यह एंड जी तरह नीचे गया, उत्रह यह बड़ गया, आपस से लेंथ L जाएगी दोनों के पीच में, प्योंकि अब भी जो लेंथ L से कम हो गई, क्यों कम हो गई? विकाज यह बड़ जा रहा है खाती तीजी से, यह तो देरे देरे नीचे आ रहा है, तो S2 यह है, S1 यह है, यह उपर की तरफ का दिस्टेंस है, तो माइनस जी कर दिया, यह नीचे तरफ का दिस्टेंस है, इसलिए इसको पॉजिटीव ही रखा है, S1 के रखा है, हाफ GT2 नीचे की तरफ के, तो इसके लिए मैंने लीचे वाले को पॉजिटिव माल लिया, इसके लिए मैंने उत्ते वाले को पॉजिटिव तो यह और यह बराबर होने चाहिए, यह और यह बराबर, तो half gt square शुट भी इक्पल टू जी बाए 3, minus of half gt square, तो g से g cancel हो गया, t भी 0 की बराबर होगा नहीं तो half gt to half gt के बन जाए अगर total gt, तो 20 की तना आगे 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 2 by 3 seconds, तो वहाँ पर अपनने गल्ती कर दी थी, अगर हम यह बोलते कि इसको पकड़ के रखा हुगा है, तो मेरा answer वो सहीता पूर बाए अगर यह बोलते कि इसको पकड़ के रखा हुगा है, यह हम एक moment के लिखा हुगा था, तो वो मैंने पढ़ा है था, तो moment के लिए खरेंगे तो यह भी इती नीचे जाना, चालो कर देगा, question number 24 देखो, figure 5E8 shows, figure 5E8 कहां पर है, आगे है, चलो ठीके देखते है, uniform road of length 30 cm, इसका length कितना है 30 cm, इसका mass है 3kg, length 30 cm, इसका mass है 3kg, length 30 cm, इसका mass कितना है figure are pulled by constant force of 20 newton and 32 newton, figure ऐसा बना रखा है, जो string है, उसको 32 newton और, यह कुल्ली है, इसको 32 newton का force लगा रखा है, इसको 20 newton का force लगा रखा है, यह कुल्ली है, यह इसको 20 newton का, इसको 32 newton का, यह पूचा आगे, find the force exactly by the 20 cm part on the 10 cm, इसको 20 cm है, यह 20 cm है, और यह 10 cm है, यह 20 cm है, यह 10 cm है, तो क्या बोला है, जो force इसको 20 cm बाल के 10 cm पे कितना प्रोस, प्रोस इन दुने बीच में, इन दुनों के बीच को force निकालने के लिए यहा से काटना पड़ेगा, और force से replace हो इसको बादा चुका हूं, जो भी force इकालना होता है, वहां से इसक और मादको अबनको और दूखनो और निकार लागत ohh is Ubetu 20 त्रहत्ति ने पोस्त इस तरफ अउस तरफ इस तरफ इंदे इस तरफ इस सउर ने इस तरफ अड़ा पूर्स अभगो अगर तुर उसके अट्रफ है और श्रॉफकर ङध़ा क्यक्त अरुफकर तरों पुलिटी में होगा यह इसको फुल कर रह रह हो गा यह वाले जो फुल हाँ पहला दिंत हो टूक मिदी खिर सी को फुलिजेंटमत संवें पीच्छे का रिएगा लिए बूर्ट क फूरंगो इसका जो exploration हो कितना है? 4 है. तो हम क्या लिखेंगे? Summation of all the force equal to mass into exploration. Summation of all the force, 32 minus f is equal to mass, mass उतना है 2 into 4. 32 minus f is equal to 2 into 4. तो f कितना आगे? f equal to kach kach 32 minus 8. 32 minus 8 हितना हुटा है 24 newtons. दोनों के वीश्म force इतना है 24 newtons. दोनों के वीश्म force इतना है 24 newtons. तो 24 का answer भी खेया है 24. इसको तुम चाहे तो इससे भी कर सकते थे. इसको तुम चाहते तो 10 cm वाले से भी कर सकते हैं इस दिखा और बताता हूँ. So 10 cm पे जो force लगा था. वो आगे लगेगा f, पीछे लगेगा 20 newtons. और इसका जो acceleration है व आगे तर पोर है. इसका मास कितना है? 1 kg, 30 का 3 है, तो 10 का कितना है? 1 30 का 3 है, तो 10 कितना होगा? 1 तो उनके अरिखिते हैं, F-20 is equal to mass into acceleration, बसाट कि 4 Mass into acceleration बसाब 1 into 4 मसाट कि 4, तो F कितना आगया? 24 तो कैसे भी कर सकते हैं प्रॉब्लम को, आगे पीछे कैसे भी तूं कर सकते हो? नाइक्स देखते हैं, question number 25, ये situation दे रखती है, ये 39 में, तो हमको निकालना है acceleration, हमको क्या निकालना है, acceleration, तो मैंने बता है, simple सा फंडा, देखो, ये 3 है, 4 है, 5 है, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है, तो अगर ये अंगल शीटा है, एक्चुली, ये अंगल 90 degree होगा, तो ये अंगल 3K positive 37 degree बनेगा, और ये अंगल बनेगा 53 degree, इसका साइन 50C कितना होता है, 4 by 5, साइन 37 कितना होता है, 3 by 5, ये मैं याद कर बच्कों, मैं एक्टरस में कैसे याद करेंगी, वो तेंगी बता चुका होगा, साइन 37 कितना 3 by 5, साइ क्यों साइन 39 किओ नियों या मैंने, ग्विट ब्लोग्स होता है, ऐसे खवामे, again, slope K तो स्लोक के हला उटा हता है, वो साइन होता है, स्लोक, स्लोक ख्र१ mom can great, 1kg का block later, 1kg का block later, और इस पे और 4 साइनले ऋ बहुता है, म इंटू G निएनले, और 5 इं exist लाइता है, इसकं़ से फिल्च रचेकों, 1 इंटू G इंटू 4-5, बीटर tous रग रहा हो निचे से चिश्क थे इस दो पूर वीड Computy इस पर दो और स्फिसल आज यह तरफ इसे से वह से अगले से इनतरा हो ने होगा तो इस चीप है उस चीप यहह दो से लुट किर अगु उपर आयगा यह नीचे इस तरफ किता है, पीछे किता है 3 by 5 of g, पीछे किता है 3 by 5 of g, अगर एक्सिलरीशन ए मान लेंगे हम, लिखेंगे, नेट फॉस किता है 4 by 5 of g, 4 by 5 of g, 4 minus 3 by 5, 4 minus 3, 1, तो फोरस किता है फोर्स से जी भाय ये ओक ये नीचे आ रहाी होगाए, ये नीचे आ रहा और बात इसको तुम पूरा उससे मज़ना करें इसको ये पूल कर रहा है समझना मूने इसको टॉल कर रहा है इस तरह पूल कर रहा है मैं सबन wondering है qtion No 26 26 इससे अब 26 में क्या हो रहा है इस वाले भॉक को आपन f4 से पॉल हो रहे है इस वाले ब्लॉक को m2g ऐपन 2 से पॉल रहे है थेखते हैं यह m1 भॉक है यह m2 यह इसको फोल दू को इस तरफ पूल अता हुसा हो नुंट ॐ आ कि टो निगालन थाे ऐसे मी होगा चाहरों इस सरफ हो तरब हो आगी तरफ हो गाउगा एक्सरीशन इसके लिए क्या बनाऊगे, इसके लिए क्या बनाऊगे, इसके लिए क्या रिए क्या बनाऊगे, इसके लिए क्या आएकि, इसके लिए क्या पनाऊगे, बस यह बार कुछ नहीं है कि ट्रिक करने से बहुत आफसान चीज़े हो जाएंगी 27 देखने में 15 में 22 है तो स्टेट कर दो आपके से सिधा कर दो इसपे फोर्स लगा है वन ञूटन का इसमें प्रोड गरा हो कि अगल नखा रहें यूटन सब्सक्राइब तो चुन्दो पॉर्स बहुत शोटा पॉर्स है यहां लगा रहें की निलगा रहें मुझको नीमिपता की लगा रहें की लगाए यह लगा हो सबदिए उसके सब्सकी सब्सक्राइब मपत में म और इसे प्सकी दो मिन थे ने विर्ट लिए अगा है प्रेश्ट इकना गया, 30 इपान 7, पीछे दे रखा होगा, गीटे टम्स पर रखा होगा, तो अगर तुम इसको 9.8 लोगे, तो उस तरह से आंसर निकाल गो, 7.4 दे 28 आता है, पीछे आंसर 4.3 दे रखा है, 7.4 दे 28 बचेगा 2, 7.3 दे 21, तो 4.3 अपने पास आंसर आ जाएग इस तरफ आ रहा है, मतलब यह नीचे आएगा और यह उपर जाएगा, यह इस तरफ आ रहा है, मतलब यह नीचे आएगा और यह उपर जाएगा, इस तरफ आ रहा है, मतलब यह नीचे आएगा और यह उपर जाएगा, डिस्क्राइगा, डिस्क्राइगा, डिस्क्राइग में है कि M1 का मोशन बताओ कुछ को M1 का मोशन बताओ कुछ को स्ट्रिंग तो वह connection नहीं है लेकिन F नीचे लग रहा है और M1 जी नीचे ही F नीचे है और M1 जी नीचे है तो net force किता है M1 G प्रस F तो इसका जो acceleration हो जाएगा नीचे के तरफ accelerate करेगा और कितना accelerate करेगा तो F प्लस M1 G अपॉन M1 हम इसको लिख देंगे तो कितना हो गया 1 फ्लस 5 इंटो G एपॉन 5 तो कितना हो गया 0.2 फ्लस G यह acceleration नीचे के तरफ नीचे के तरफ force कितना है एक तो F एक M1 G है तो net force कितना हो गया F और M1 G एक्सेलाशन क्या होता है total force upon mass total force कितना है इतना अपॉन मास तो 5 इंटो 0.2 अपॉन G इसका अपना पार देख लेंगी क्या है तो M1 दे रखा है 1, M2 दे रखा है 2 M3 दे रखा है याद करना बहुत असान है find the expiration of M1 M2 M3 तो पार एक्सेलाशन का निकालना है आगे क्या है the string from the upper pulle to M1 is 40 cm when the system is released how long will it take before M1 strikes the pulle तो इस्ट्रिंग का लेंथ पूल देते हैं, length 0.2 meter दे रखा है, बता तुम कौम सा length है, तिकर देख लेते हैं तो यह string का जो length है वो 0.2 है, पहले तो अपन expressions निकालते हैं M1 M2 M3 के अब मैं बता चुक हूँ ऐसे conditionals से यहाँ करना है बहुत simple होता है यह मैं बता चुक हूँ lecture में, इसका लेक्षर लिया था मैंने, जिसके लिए examples कर गाए, वाइप a solid examples उसके लिए बता गिया था मैंने कैसे करना होता है इन problems को, सबसे simple तरीका क्या है, यह 3 है, यह 2 है, यह 3 है, यह 2 है, यह 2 है को फिल्फ लिंदागा है यह 2 है एक 0 गटाए, यह 2 है सबसे बदूध, लिए कि MartFit को क्या है, ''summition of tension into x को mate k Verkehr को करें यह संगे रएक प्ञेचन वन धIndम्न बटेखंदे के लिए लो, भर महाना चतके लिए, मासा सबसें लिए себित का है क्या है, क्यों पर गटे है तो क्या बंद्रियागा, नेगेटिव पॉमन लेलो, 2t into a1 plus t into a2 plus t into a3 is equal to 0, tb नटिया, तो क्या आगया, 2a1 plus a2 plus a3 is equal to 0, 2a1 plus a2 plus a3 is equal to 0, 2a1 plus a2 plus a3 is equal to 0, एक तरीका यह भी होता है, बट वो टू ब्लॉक में होता है, उसको छोड़ो, तो 2a1 plus a2 plus a3 is equal to 0, दोसरी उपन क्या करेंगी, अपने इसके लिए, एक्वेसिन लेकिन में यह ज़ञे कि इसकी इसकी और इसकी, इसकी आपर इसकी, तो एक्वेसिन नीचे है तो नीचे की तरफ वालके है, तो फर्स्टवाला a1 ब्लॉक लिएको, नीचे की तरफ प्रॉस के तरफ गहेगा 1 into g, उपर कितना है 2T, यह 1 x A1 बन जाएगा, वेट आउट क्या पर, 1G-2T is equal to 1 A1, इसके लिए बन जाएगा नीचे कितना है 2G, उपर कितना है T, A2 A2 बन जाएगा, 2 A2 बन जाएगा, 2 A2 बन गया, 2 A2 बन गया, 2 A2 बन गया, अब यहां से हमको इसको acceleration निकालना है T, A1 A2S भी निकालना है, और tension भी निकालना है, tension भी निकालना है, और acceleration निकालना है, तो कैसे करेंगे इसको? tension भी निकालना है, expression भी निकालना है, तो कैसे करेंगे लिपो? tension को eliminate करना पड़ेगा, अब यार यही दिकास लगता है, तो एक काम करते हैं, अपर सब को है ना, पहले तो इसको 2 से divide करेंगे, तो ती बाइ 2 बन जायेगा, इसको 3 से divide करेंगे तो ती बाइ 3 बन जायेगा, तो a1 आगया, मेरे पास a2 आगया a3 आगया, अब मैं बता है, 21 plus a2 plus a3 is equal to 0 है, 21, 21 मुसे बिक्ता हो गया, 2g minus 40, तो मैं कहले लिए 2g minus 40, plus a2, a2 कितना है? g minus t by 2, plus a3 कितना है? g minus t by 2, g minus t by 3, this is equal to 0, तो 2g plus g plus g plus g kitना हो गया? 4g, minus 40 minus t by 2 minus t by 3, 40, तो 40 तो हो गया, यह 0.5 होता है, t by 2 और t by c कितना होता है? 5 t by 6, तो 4, plus half, plus 1 by d को अगया लो, तो यह कितना है 6, 64 is 24, plus 3 plus 2, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 24, 25, 26, 27, 28, 29, तो plus minus 29t upon 6 equal to 0, तो t आ जाएगा अपने पास t कितना आ जाएगा? t आ जाएगा 24g upon 29, t कितना जाएगा 24g upon 29, t कितना जाएगा 24g upon 29, a1 के लिए कर दो g minus 2t, तो a1 कैसे निकालेंगे? a1 कितना जाएगा? a1 is equal to g minus 48g upon 29, upon 29, तो 29 उपर जाएगा, 29 minus 48 upon 29 × 2g, तो नेगेटिव आ जाए, 48 मिस 29 नाइस को लोग से इतना हैगा? 48, 38, 28, 19 upon 29, तो minus of 19 upon 29g, इसका किया मतला हुआ negative का कि negative का मतला पहली बार तो ये उपर जाएगा? तो इसका expression उपर कितना होगा? 19 upon 29g, 19 upon 29g, 19 upon 29g, ऐसे इसमें भी डालोगा तो आ जाएगा, तो पहला सवाल यह होगा, दूसर सवाल क्याता है? कि यहां से लेकि यहां तक का distance है, वो 0.2 meters है, यहां से लेकि यहां तक का distance इतना है, 0.2 meters तो time किता लगेगा? स्काद जाएगा, यहां से निकाल दो, आंसर आजाएगा, क्रलेते हैं, solve क्रलेते हैं, तो यह क्या होगया? अब यार यह सॉल करना तो डिपिकल्टी है तो कैल्कुलेटर ना सॉल कर लेना है यहां तो टीक है इसको एक बार रहा ना 3 x 2 माल दो 29 x 92 3 x 2 माल दो तो यह बनी है 1.5 1.5 इसको पर 10 माल दो 15,6,90 और 15,10 बचावा पिसे 15,6,90 तो 6.66 आएगा तो 0.4 upon 6.66 आ रहा है 6.66 को माल दो 20 upon 3 20 upon 3 तो बनी है 0.4 upon 20 into 3 इसे भी कोई फायदा निकाओ यह बन जाएगा 200 तो यह बन जाएगा 2 से कैंसल क्रते, 2 थो जाएगा 6 upon 100, Do정 करते 6 upon 100. 2 पाय टाम जाएं 6 का रूट कितना होता है 6 का रूट जाएं 2.5 25 25 25 6 25 जाएगा 6 25 जाए ना 6 का रूट कितना हमा यह बनार 2.4 2.5 कि लब लब हो यह तो देख था था, what should be the mass m so that it remains at rest, what should be the mass m, नहीं है, यह कोई आगे चल गया है, यही तो है question, previous problem में क्या दिख था है, यही से में तो है, question number 28, let m1 is equal to, what should be the mass m so that it remains at rest, यह समझ में नहीं है, कौन सा question है, previous question में तो, m2 को 2 मान रख रहा है, m3 को 3 मान रख रहा है, मेरी साब से मिस्प्रिंट है, यहां पर mass m1 आएगा, what should be the mass m1 so that it remains at rest, m1 का value क्या हो, क्या हो, so that it remains at rest, m1 का value क्या हो, कि यह rest पे रहे, m1 का value क्या हो, कि यह rest पे रहे, यह ऐसे जा रहे, यह पुली है, यह 2 है, यह त्वी है, यह मिस्प्रिंट है, मास m की जागे, m1 आचाहिए, क्या है, तो यह rest पे है, मतलब यह पुली पे है, यह rest पे है, मतलब यह पुली मिला से इसको fix मान लो, हम कर चुके, यह fix होगा, तो थोड़ा तो ऊपर से fix मान लो, यह rest पे हैगा, यह पुली है, यह पुली के पुली पे यह पर जाएगा, तो इसमें जो tension है, मोट निकाल से कि तना होगा, 2m1 m2, upon m1, plus m2, into g, मतलब रिर्टा बनगे, 2x2, 3, upon 5, into g को 10 मान दो, 2X10, 3X6, 2X14, 24 Metons के tension । 2M1 M1 M2 x M1 2X G , M1 M2 । 2X3, M1 M2, 5, 5X10, 2X6 2X12, 24 Metons 24 Metons । 24 Metons । 48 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 Metons । 4.8 तो नीचे 4.8 x G से multiply और 48 बनाएगा, तो जो आएगा 4.8 kg अपने पास answer आजाएगा, next zip में question number 30, next zip में question number 30, calculate the tension in the string, show on the figure the pulley and the string are light and all the surface of frictionless 1 kg बनाएगा, तो यह बनाए, तो यह ऐसे बनाएगा हता है, जो एक षिर फैक्स करेगां Юरी अगर इसको खोन दो, इसको खुल दो, फुले को ऐसे इस पर एं है इसको कोई है, इसको कोई सहीं है, तो यहां से बनाओ तो यहां से काट दो यहां पर यहां पर यह बन आख लुटन तो यहां के लिपण से क्लेशन परेंट इसे टो यहां पर यह करने पर यहां वह नत्ता है यहां पर एक और तुमको रॉमपन बताने वालू हूँ एक और तुमको रॉमपन बताने वालू हूँ एक्सलेशन का रिलेशन निकालने के लिए मैं यह तो बताई चुका कि summation of t into a कड़ो उसको 0 कड़ो तो ऐसे भी कर सकते हैं यहां पर tension एगर t होगा यहां भी t होगा यहां 2t हो जाएगा तो अगर इसका acceleration नीचे मान रहे हो a1 इसका आगे मान रहे हो a2 इसका नीचे माना a1 इसका आगे माना a2 तो हम क्या लिखेंगे यह यहां पर यह उपर a नीचे तो minus k into a1 इसको इकल तो इसका इसका acceleration अगर a होगा इसका 2a होगा मतलब इसका acceleration double होगा मतलब a1 इकल तो 2a होगा तो directly यह formula भी ज़्याद रहसके होगा थो अगर दो ब्लॉफ सिस्टम हो चल्म है तो accelerations are in the inverse ratio of the tension तो इसका a तो 2a तो a2 तो a1 कितना बन जाएगा 2a तो इसको a नीचे कितना बन जाएगा 2a तो इसको a लिख दो इसको नीचे कितना लिख जाएगा 2a आगे चलते हैं, इसका बनाते हैं, पूरा FBD बगर बनाते हैं, और solve करते हैं, ठीक है, acceleration निकालना है, tension निकालना है, force exerted by the clamp on the pulley, A in the figure भी निकालना है, ठीक, करते हैं, चलो, तो, इसके उपर का equation बनेगी, 2T is equal to 2M into A, इसके लिए के बनेगी, नीचे के तरह positive लेंगे, तो, mg minus T is equal to M into 2A, mg minus T is equal to M into 2A, मनेगे तो, जो, दोनों को add करोगे, तो, भी कोई फाइदा निए होगा, थैसे के थी cancelsule निकालना है,szetto, तो इसको 2 से multiply कर लोगे, तो, इसको 2 से multiply करोगे, तो, इसको 2 से multiply सब्सक्राइब गरया, नहीं की दो, इसको 2 से multiply कर लोगी, तो बनेगे चाहीं कर दो, इसको और इसको अड़ कर दो, तो एड़ कर दो, तो डिए को तो डिए कर लोगो को होग। यहां कितना आगे में 2m g , इस इंग घया है तो A कितना आगे है, A कितना आगे 343 अधिक इसका बन्जाएगा 2g एक value g by 3 है, तो इसका expression 2 है, तो यह बन जाएगा 2g by 3, पीछ आण से कितना है 2g by 3, ठीक है, find the tension in the distance, tension के लिए 2t is equal to 2ma, 2t is equal to 2ma, 2t is equal to 2ma, t is equal to ma, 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 t is equal to mg by 3, tension के पना है, mgy by 3, tension is equal to mg by 3, तो पुली, तीसरा पूच्छा है, अब यह नहीं चीज पूच्छा है, calibrate the force exerted by the clamp on the pulley A in the figure, तो clamp का इपर FBD बना है, clamp क्या लग रहे है, एक तो नीचे टेंचन लग रहे है कि इस तरह tension लग रहा है, तो नीचे टेंचन लग रहे है कि इस तरह tension लग रहा है, तो बाकि तो fixed है, वो, भई clamp on the pulley पूचा है न, यह pulley है, यह clamp है, तो pulley, का अगर मैं FBD बना होंगा, तो pulley पे एक और force लगाना है, इस तरफ F । लगाना पड़ेगा न, तब ही तो balance, पुली पे net force जीरो होना चीए कि नहीं, फुली माचलस लेते हैं तो फुली पे net force भी जीरो करना पड़ते है हुँआ तो फुली पे एक तरफ टैंशन ती लग रहे हैं, इस तरह एक force लगाना पड़ते है यह force कुल्ड प्रवेट कर रहे है, यह चोटा सा धंडा यह fcostheta is equal to t, fsintheta is equal to t. f kleutar is equal to t, f square is equal to t square is equal to t square square o write ,cken to que, s square knows k aj sqe 성 y i tk सब्सक्राइब करें देखें हैं का, क्लैम 45 डिगरी पे पोर्स लगा रहा है किसना, रूट अफ दू, एमजी बाइ, सीखा, चाटी दो देखते हैं, find the acceleration of the block of mass, in the situation, so all the surfaces are frictionless and full is a nisting unlike, तो हमको क्या किया रिखने है, पैरी चीज कर यहां रिखने है, तो हम यहां रिखने है, तो यहां टी ले लो, यहां टी ले लो, यह ऐसे है, यहां 2T होगा, यह process है, तो यहां पर tension T है, यहां पर 2T है, तो अगर इसका acceleration नीचे की तरफ यह होगा, इसका 2A होगा उपर दी तरफ, बासमाजी नहीं, acceleration आविंदा, इंवर्स ratio का tension से, यह आगा सकते हो, यहां पर दिखता था, तो T into A1, देखो इसको T into A to कर रोगा तो 2T उपर ली तरफ ना, इस पर, minus of 2T into A, plus T into 2A, तो cancel भी हो रहा है, यहां इसका मास केतना है, 2M, इसका मास केतना है, यहां अंगल लिखना है, 30 degree, 30 degree angle है, तो यहां दो G होगा, Mg, sin 30 लगेगा, मतला Mg by 2 लग रहा होगा, और यहां दो नीचे लग रहा होगा, 2Mg लग रहा होगा, 2Mg, उपर की तरफ के आप उसे 2T is equal to 2M, दो equation आगे दो variable है, क्या पूछा है, acceleration पूछा है, mass M का, मतलब 2A पूछा है, तो A निकालो, उससे 2A निकालो, tension को cancel करना है, तो इसको multiply by 2 कर दो, यह क्या बन जाएगा, 2T minus Mg is equal to 4M, तो अपर सेम अंसर आजाएगा अपने पास, 2T 2T के अंसर, 3Mg, sorry, minus M, mg is equal to 6M, mg is equal to 6M, तो एक इतना आगया, G by 6, लेकिन अपर को तो 2A निकाल रहा है, of mass M, तो कितना आजाएगा, G by 3, कितना आजाएगा answer G by 3, अपना answer हो गया, क्यों नेक्स चलते है, question number 33, अब 33 में pseudo force भी लगेगा, क्यों डब्बे पर दब्बा problem है, जो इमको नहीं सबझे बाल है, डब्बे पर दब्बा क्या होता है, मैं lectures नों बता चुका, solid examples के अंदर, और जब मैं theory पढ़ा रहा है, जयादा लंबे theory नहीं है, एक कंटे अपनी theory के वर कर दिया है, तो पढ़डो, डब्बे पर जब problem होता है, तो सुदो force लगाते है, बंदो problem देखते हैं, find the mass m of the hanging block in the figure which will prevent the smaller block from slipping over the triangular block, तो इसमें कोई सुदो force लगाना बहुत है, यह टोटल जो body है slip नहीं करती है, मतलि इस total body को एक body मान दो, यह इसके उपर slip नहीं करता है, और अब साथ-साथ move करेंगे, हम साथ-साथ है, type move करेंगे, तो इसको एक block मान दो, ठीक है, all the surface are frictionless in the sub-right, अब simply problem होगी है तो, वापर सब खोल दो, खोलो को तो यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा m-plusm, और यह क्या बन गें, capital M, इस तरफ mg लग रहा है, और तो कोई force नहीं है, इस तरफ mg लग रहा है और तो कोई force नहीं है, चीक है न, सब साथ-साथ move कर रहे है, सब साथ-साथ move कर रहे है, तो इसका desperation कितरा हो जाएगा एक्शिण दो, X is equal to mg upon M plus M' plus M. यह तो इसका acceleration हो गया, mg upon M plus M' plus M. ने इसमें एक और दिखकत है, इसमें एक और दिखकत है. यह पार समझ वा गाए, यहां पर समझ भागी? अब हमको problem इसमें convert हो गया, कि मेरेको इसका acceleration पटा है, मेरको ये परणने कि 105 प्रें ये ख्राइस के अ करना है मेरको इसका expression पता है मेरको ये प्राइस कक्षें ना पटा कि क्या है इसको त्म सु डोजिफ से लिवा ख़ता तूं arrest इंगर सकती क्यों कि इसके उफठ नहीं काम सुटर करता तो कि क्या बन बाभागा इन डॉनों के दुए को फिक्टेक नौ्मुल्न के अ्ये वलोय कंपोनेंट न२हäre N और यह component होगा n sin theta, तो मैं लिखेंगे n sin theta is equal to ma, एक equation यह बन दे, n sin theta is equal to ma, n sin theta is equal to ma, एक इस triangular wedge के लिए बनाना पड़ेगा, इस पेक तो tension t लगई, एक इस का normal reaction n लगए होगा, एक तो tension t लगई, एक normal reaction n लगई होगा, एक component के लिए normal का n sin theta, बोगा कि नहीं n sin θ, n sin θ, n sin θ, n sin θ, तो इसके लिए करमेंगे, T minus n sin θ में इक एके रही है इना भी लिएंकर कर देख हो तो everybody बनेगा, उसके अंदर एक तो N आ रहा होगा, एक नीचे की तरफ Mg आ रहा होगा, N के दो component होगा, एक पर इस तरफ क्या होगा, N sin teta, ऊपर क्या होगा, N cos teta, यह अपन पर चुके हैं वैसे problem, यह पर चुके हैं वैसे problem, यह पर चुके हैं, वैसे जब मैं X चोरी पढ़ A is equal to N cos teta, और X के लेके equation लिखेंगे, X में A acceleration से आवी जा रहा है, यह A acceleration से आवी जा रहा है, तो हम लिखेंगे N sin teta, N sin teta is equal to M A, बतला basically इसको तो यहाद भी कर सकते हो, अगर डिवाइट करोगे दोनों को, N sin teta for N cos cos teta, 10 of teta के लिखेंगे, 10 of teta के लिखेंगे, 10 of teta के अगरा होगा, A y g के बराबर होगा, तो बस A को के लिखता होगा, A को लिखता होगा, A को लिखता होगा, G tan teta is equal to, A is equal to Mg upon M plus M dash plus M, nिकालना क्या था हमको, find the mass M, capital M nिकालना है, capital M is equation को solve करोगा, G cg cancel कर दो, तो इसको 10 of teta से multiply कर दो, क्या बन जाएगा, M tan teta plus M into M dash plus M into 10 teta, 10 teta is equal to capital M, capital M इस तरफ है, इस तरफ ले जाओ, minus कर दो, तो यह क्या बन जाएगा, समझ को, M common, इसको इस तरफ ले जाओ, यह बन जाएगा, 1 minus 10 teta, 1 minus 10 teta, m की value की आजएगी, this upon 1 minus 10 teta, this whole upon 1 minus 10 teta, 10 teta से divide कर होगा, दो नो जाएगा, 1 minus 1 जाएगा, answer, M dash plus M, 10 teta upon 1 minus 10 teta, 10 teta को निची ले जाओ गए, तो 1 upon 10 teta, 4 teta बन जाएगा, minus of 10 teta, 10 teta, 1 जाएगा, तो कर देखना हो जाएगा, साल, ठीक है, next करते है, question number 34, बहुत सारा कुछ काम करना है, question number 34, तो अगर, एक घंटा हो गया, तो मैं आगे का लेक्ट से बाद में बनाता हूँ, एक घंटा नहीं हुगा, तो फटे 7 निट से हुए, तो अपन कर सकते है, find the explanation of the block A and B in the three situation show in the figure, तो अगर, तीनों को सवाल कुछ से करना है, तुमको सवाल क्यों करना है कुछ से, यह मैं बता जाता हूँ, इसको अंदर एक चीज़े जो बता जाता हूँ, तो यहाँ पर T है, यहाँ पर 2 T है, यहाँ पर T है, यहाँ पर 2 T है, मतलब इसका acceleration अगर यह होगा तो इसका 2 A होगा, एक्सविशन अरे इंवर्स रिशो और Tensions, एक को नीचे मनना, एक को उपर मनना, ओब्वेसी बात इसको भी नीचे मानोगे, इसको आगर मानोगे, इसको मैं स्वाल कर देता हूँ, क्योंकि इसमें फिगर देख उजीब सा है, वो अजीब सा क्या है, वो उजीब सा क्या है, यहां पर टूटी बन जाएगी, तो यह T है, यह टूटी है, इसका expression अगर नीचे मान रहे हो, तूए मानना पड़ेगा, इसका उपर बानना पड़ेगा, तो यह भी हो गया, ऐसा कुछ खास नहीं है, इसके अंदर भी, यह भी हो गया, तो इसके लिखे हो, देखो, उपर के तरफ टूटी माइनस विप्ती, इसके लिखे हो, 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 इसके को उफ्टी. इसको 2- 60 एकल टू 5-D के साद पर ईटारोगी दि ऐकल टू 69. पाने सुप्य पाने संप्य तो 10 गाइवन तो आपने पास आजाएगा एगाएगा टूसरा अटूसरा आज़ेगा से प्रॉड्ड मैं पता तो उन्रेडी एक्जंपल सुन दोगों तो पड़ लोगे कोई दिख्क्रताइग नी चाहिए ठीक ना सब्सक्राइब और पूछा है कि 500 ग्राम का एक्सेलेशन बताओ कर थे कहो सिस्पम पूरा कि यह फुटी है सब्सक्राइब यह फॉटी तो इसको केजी में लिखलो 50 को लिखो कि 1-20 अंग रिगलेओं और इसको कहा है तो इसको पॉंट तो इसको कहा है लगाल रहा है लग जाते हैं कि लिखनें भीजाषैंव इसको पर ही इससे टो नीचे की तरफ लगेगा कितना लगेगा ? m into G sin 30, m into G sin 30 G by 2, मतलब M G by 2, one upon 10 into G by 2. मतलब कि इस तरह जो प्रस लग रहा हो, किसला लग रहा होगा ? one upon 10 into G by 2, G by 2, मतलब कि G by 20 पर लग रहा हो गा. इस पर जो फोर्स लग रहा होगा नीचे लग रहा होगा नीचे 50 अधिक है तो अब नेट फोर्स विकाल तो system पर कितना है तिनों का expression सेम होगा तिनों ऐसे जाएंगे तो नेट फोर्स कितना है उस तरफ तो अब फ्लस दों गाए 10 उसे तो जी बाए 10 कितना होगा 10 होगा 5-1 कितना होगा 4GY10 इस इकुल 8G by 13 अपने पास एक्समेशन आ जाएगा, 8G by 13 अपने पास एक्समेशन आ जाएगा, इसलिए परिक अब जान जोगी ना, तो बहुत प्रॉब्ल सिंपल गज़ जाएगा, अब इस पर टेंशन में निकालने की ज़रती नहीं, पूरा सवार पर ज़रती नहीं है तुमको बिल्कुली, कर्टेशिक से मंकी ओफ मास 15 kg, क्राइम ओन रोप इस एक मंकी है, इसका मास 15 kg, इसका एक्सलेशन उपर के तरह कुछ यह बन, क्या करते हैं, क्या करते हैं, और आपन रोप को निचे कीचे लिए, तो आपन रोप को नीचे कीचे हैं, और X solution इसका उपर की तरफ 1 meter per second square, तो इसका पूर रिस्ट इक्वेशन F minus M कितने 15, 15 G, G को 10 माननो, is equal to उपर की तरफ 15 into 1, तो F कितना आ गया, 165 N, अगर 9.8 है थोड़ा सा काम आ जाएगा, ठीक ना? How much force या गया अंसर, if the rope is 5 meter down and the monkey start from rest, how much time it will take to reach the ceiling? अभी तो X solution 1 दे रखा है अपन को, तो S equal to U T plus 1 आपर की सपार आदा, तो S कितना पे पास? 5 is equal to R, 1 T, तो P कितना आँगा, root of 10 लगगा, 3.14 के आसपास आए, 3.1 के आसपास आए, अगर root of 10 दे रखा है, 165 N दे रखा है, 165 N दे रखा है, ठीक ना? कोशन नमबर 38 पे आते हैं, कोशन नमबर 38, कहां गया 38? यह है पुरा, अच्छा, काफी है इदर, यह मेरे दोस्तों को बहुत दिक्का जाती है, इसके अंदर, अच्छा, यह तो, यह भी एक गया, 37, कौन सा कर अपने 36 आपने है, हमने 37 कर लिया, यह हमने 37 नहीं करा, 37 करते हैं, यह मंकी इसके अंदर, कच्छ, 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 इसका मास दीन है, ईसयों है, so that whatever force the monkey exerts on the rope, the monkey and the block remains in front of each other, यहांत ऐसा ही कुछ है, basically moving in the same direction में देखने ला एक हमें टीक है? तो यह बोला है कि कुछ भी force monkey लगाये rope पे है तो दोनों का acceleration सेम होगा है, अपन क्याता है? को अपन के वायत है रहेंगे? अपन monkey का iапटडी मना लेका है नो मंकी का एक एक इसे बनेगा खचफच खच खचच खचाक नीचे Oprechen लग रहा है और मंकी पर ल corporis क चांच मांद ही ऊवधिवर्य एयव牲 है मंकी पर ओफोर्स का लेजिए 12 को को फट मों का लेज़िए 12 को इस पॉर्स युपान पॉर्स भार होगा यह मां स हम है, आई बार समझमें, अगर इस तरफ F-Ports लग रहा है, तो जो rope का तुम एक्षटी बनाँगे टूर इस तरफ भी F लग रहा होगा, तो मंकी का नीचे M-Z आ रहा है उपर F आ रहा है, ब्लॉक का भी नीचे M-Z आ रहा है यहां से रोप नीचे किछ रहे हैं, यहां से रोप नीचे किछ रहे होगी, यहां पर एफ और दोनों का net force बराबर है, दोनों का mass बराबर, दोनों का acceleration भी क्या होगा, बराबर होगा, question number 38 देखते हैं, the monkeys holding the tail of, अब यह monkeys बड़ी मस्की बार रहे हैं, और यह बूसर की देखते हैं, फिछ था अधार यह भी क्या बंकि भूल रहे हैं , अधार बंकि ट जो इसे कटा प्र보न होग से इसे पीशम कुछ से अंरा में , अब क्या बूल रहा है ? अभी पुल रहा है ? अब भूल रहा है ? जो ऑपर वला ए नीच वला भी है और अगे तर्म मासे साथ है 5 kg फेजी इसका मासे 5 kg और छोड़ा बच्चा मंद गए रहा है तो इसलिए इसमें पूर्ष पकड़े भी जा है बच्छे लो कटे, if we take a can tolerate a tension of 30 newton in his tail, इसके tail में जो tension हो सकती है, 30 newtons, what force is applied, it apply on the rope in order to carry the monkey B with it, तो B को साथ में लेकर जाने के लिए, कितना force चाहिए, रोब तो brake हो रही थी, ऐसा question था, वो question कुछ और था गया, वो तो पूछ रहती है, एक question था, जिसके अंदर वो पूछा था, कि range क्या होगी, वो इसमे range ही आ रहा है क्या, वो इसमें range ही आ रहा है क्या, वो बापेस पढ इस tail, what force should it apply on the rope in order to carry the monkey, B विरे, ठीक है, तो अपन B का इसमें बनाते है, पहले, B का जो LPD है, नीचे के कितनाफ कितना है, 20 लग रहा है, 20 लग रहा है, 20 लग रहा है, पिकोस 2 kg मास है इसका, और उपर, एक tension आ रहा होगा, उपर क्या रहा होगा, एक tension आ रहा होगा, अज उ कम तो, ओ ही सकता है, तो मान लेते हैं, इसका acceleration उपर कितनाफ A है, तो उनके रहा है कि T minus 20 is equal to 2 into A, तो T कितना हो जाएगा, 20 plus 2 into A, T कितना हो जाएगा, 20 plus 2 into A, T कितना हो जाएगा, 20 plus 2 into A, ये बात समझे में आ गई, दूसरी बात क्या है, कि ये दोनों 5 kg और 2 kg वाले एक सिस सिस्टम मन के ऊपर जाएगा, जिसको इसने पकड़ा होगा है, तो ये एक मंकी है 5 kg वाला, इसकी पूच को एक और मंकी ने पकड़ा होगा है, बट ये दोनों ऐसे सिस्टम, इसको ऊपर एक फोर्स लगा रहा होगा, F बोर्द है तो फोर्स को S, इस पूरे सिस्टम का इसको पन एक सिस्टम का रहा होगा, इसको पन एक सिस्टम का रहा होगा, F-70 is equal to 7 into A, ये बात समय पाविए? हमको क्या चीए? हमको एक condition चीए कि यहां पर टेंशन 30 से जादा नहीं होगा है, तो यहां पर जो acceleration है, 20 तो अलड़ी है, टेंशन की maximum value कितनी हो सकती है, 30, जो भी 30 होगा तो ये कितना हो जाएगा, 20 प्लस 10, तो मतलब acceleration की value 0 से देखे, 5 तो जा सकती है, क्यों 0 होगा अगर acceleration तो तो टेंशन 20 है, 1 होगा तो 22 हो जाएगी, 5 होगा तो 30 हो जाएगी, उससे उपर नहीं जा सकती है, तो acceleration की value 0 से लेके 5 तक तो जा सकती है, तो यही acceleration से अब पूरी बाड़ी उपर जा लिए, तो f की value कितनी है, 70 प्लस 7 इंटू है, 70 प्लस 7 इंटू है, तो f की value 70 प्लस 7 इंटू है, 7a की value कहां से आ तक होँ होँख्ची? एक की value 0 से नहीं क्रिय fine तक है, तो 7 की value 0 से लेके 75 तक होरे है, तो इस कुरी चीशी की value प्लस 7 आ होई, 70 से لेके 105 नहीं 20 सेवंटीबम मात मुठोच नोकिनम ताइगा। वही पे हाँ उपन हाँ है। और तो सेवंटीब मुठोच गश्राइगा लखोन गने है। ऑंदेंट्वर प्रणूटन को जागा लगए और सेवंटीबमम प्रणीबम साथ कषान जब सहुआए, तो यह मंकी प्रव्लम ना होगी, सिंपल होते हैं, प्रव्लम बता नहीं बच्चों को इस नहीं दिक्कत क्यों होती है, 39 देखते हैं, चार को श्रावा बच्चें, 39 देखते हैं, 39 प्रव्लम, तो मैं फिगर इसमें से देखते हैं, यह फिगर है, इसके दर के इंसान खड़ा हुए, और इससान नहीं रस्ते को कड़ी हुई है, ऐसे कुछ है, ठीक है, मैं का मासर 60 kg, बॉक्स का मासर 30 kg, बॉक्स का मासर 30 kg, इसमें बॉक्स का मासर कि इसमें बच्चेंगे का इसमें, तो यहां पे बैद की बात करेंगे तो नौरॉलीक्स का आएगा, मास की बात करेंगे तो kg आएगा but सांगे केजी पी दे रख ख़्लाक है To वैशल उसको थो नुइरेसे गल इक है अर्मिज़ेक्शन को निकालगी में चुश्ट से हिसा लिँट आने हॉट और आठट है तो डूसर लिए क्या उट है करेक्ट हमेशिन होत्य Tension की value क्या होगी यहां पर जेस्ट उसका weight 60 आजाए दो चीज हम निकालने मादे है तो मैं का इपड़ी बना लगते हैं मैं का इपड़ी क्या क्या हैगा देखो उपर Tension T, उपर normal reaction N, नीचे Mg और यह पूरा की पूरा rest face क्या लिख देएंगे T plus N minus Mg is equal to 0 मतब T plus N is equal to N, N कितना है 60, एक री हागे, दब्ब्ब की बाद करते, दब्ब्ब्बे की बाद का होगा देखो, और यहां इंपर T S घा रहागा, क्यूकि मैंक का न्यार्मल तो एक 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 दब बेद भुद का वेट है 30 इंटू जी, तो एक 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 से बने की, t, t-n-30g is equal to 0, दो equations आगी, एक टो t plus n is equal to 60, t minus n is equal to 30, तो basically t minus n is equal to 30g आगया, और t plus n कितना आगया, 60g आगया, मतलब t ka value कितना आगया, तो पहला अंसर तो पहला आपना हो गया दूसरा क्या बोल रहा है वो दूसरा वो बोल रहा है कि कि यहां पर मुझे रीडिंग चाहिए 60 अदला नॉर्मल देक्शन 16 to G बन जाएगा तो जब मैं मैं का इस्पड़ी बनाऊंगा उपर टेंशन टी लग रहा है नीचे 60 G लग रहा है और उपर 60 G लग रहा है लग रहा है कि नहीं इसको अपना बढ़ाना है तो दोनों चीज हो रही है अगरी खीचे क्वेशन खज़एगा तो छोप रहा है कि दोनों के भीचंत भड़ेगा तो इसके अदेर पता की लोर्ड कणना तो हम क्या मना देंगे कि किसी फोर से खीच रहा है और जोड़ा एक्सलिरेत कर kleण मतल्बव्स टृब्व खर साथ होग फटाना न। इसको फोड़ी इसका exploration यह माल लेते हैं, मैन का अधर equity बनाऊंगा, तो मैन पर 60g आ रहा होगा, उपर n आ रहा होगा, n की वरी बाद में पूट कर देंगे, उपर t आ रहा होगा, और इसका exploration थी, दोनों का exploration सेम क्यों अच्छी, because मैन का प्रहर हमेशा कॉंटेक्ट में रहेगा, यहां क्या रिखेंगे अपन, t mi – 60g, t plus n minus 60g is equal to 162a, t plus n minus 60g is equal to 60a, t minus n minus 30g is equal to 30a, अब हमको क्या निकालना है, हमको तो टैंशन निकालनी है, और नॉर्मल डेशियन का वहलें कितरा है?, 162g, तो नॉर्मल का वहलें कितरा है?, 162g, तो यहां तो 16 to g, 16 to g cancel ही हो गया, तो T के तना गया 16 to g, T को T को, तो T को निकालना है 16 to a, 60 a T के बराबर है, बतलि 30 ए कितना हो गया, T by 2 हो गया, 60 a T के बराबर है, 30 a कितना हो गया, T by 2, तो यह equation क्या मन गई, T minus, normal कितना है, 60 g, minus 30 g, is equal to t by 2, T minus 60 g, 60 के बराबर है, 60 के बराबर है, 30 के बराबर है, तो इसको इधर लेज़ों, तो कितना आ जाएगा, 90 G, T आ गया, 180 G, 180 G मसला 180 0, यह भी आसान कोश्चन ही था, कोई डिकर नहीं है, इसके अंदर, अब लास्ट तीन सवाल बच्चे है, 40 कोश्चन देखते हैं, 40 सवाल, the block A can slide on a frictionless, कोड़ो सवाल को, the block A can slide on a frictionless, incline of angle theta and length and capped inside an elevator, bone of the independent, यह कर चुको है सवाल अपनको, यह examples में कर चुके है, अपन सवाल, आपे सेखर नहीं है, यह theta angle है, सेम सवाल था, पता नहीं कर देखते हैं, यह elevator के अंदर रखा हुए, और इसका length L है, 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 find the time taken by the block to slide down the length of activity is released from the drop of incline, uniform velocity से जा रहा है, यह elevator, uniform velocity से जा रहा है, तो acceleration 0 है, तो G effective G के बरावरी रहेगा, इस तरफ पता है, इसका length L के बरावर है, यू की तना है 0 है, तो तो इसका तरफ पॉज़ेगे time निकाल नहीं, L is equal to 0 T plus half of G sin theta, theta नहीं पता, G sin theta into T square, T कितना गया, 2L upon G sin theta का under root, T कितना गया, 2L upon G sin theta का under root, क्या है इस सवार में, कुछ नहीं हाद दूगा समान के, ठीक है, Questioner 41 देखते है, एक R is speeding up on a horizontal road, with an acceleration, consider the following, a ball is suspended from the ceiling of the instrument, a block is kept on its own, ठीक है, so first one is done, मैं example बता चुगा रहा है, एक car है, जो की A acceleration जानी है, यहां पर एक bob लटका होगा है, यह angle constant है, यह angle कर ठीटा होगा, sodo force लगाने के कोई जरत नहीं है, बहार जो person होगा, वो क्या देख रहा है, block आगे move कर रहा है, यह acceleration से, तो यह आपर tension T होगा, यह angle अगर ठीटा है, तो यह भी ठीटा होगा, तो यह बंजाएगा T cos theta, यह बंजाएगा T sin theta, यह angle theta है, अगर यह angle theta है, तो यह बंजाएगा T cos theta, यह बंजाएगा T sin theta है, इसका acceleration A है, मैं बहार से देख रहा हूँ, तो बहार से देखेगा, कि पुरा block slent है, block slent है, लेकिन आगे तो move कर रहा है, तो A, T sin theta is equal to M A, mass into acceleration, दूसरा क्या होगा, T cos theta, minus M D, is equal to mass into acceleration in Y, which is equal to Z, 10 of theta निकालोगे कि दर से, मैं बता चुका, 10 of theta हमेशा A by G की बराबर रखता है, जब भी कोई सवाल पूशने, 10 theta A by G बोल जिए गरो फटाबर से, 10 theta कितना आगे, A by G आगे पैरा answer तो, दूसरे का answer भी यह जोगा, दूसरा answer क्या है, A block is kept on a smooth incline, 10 does not slip on the incline, एक block is, ऐसे रखा हुगा है, M mass का theta angle पे रखा हुगा है, तो अपने दो portion टाले करा था यहां पर, 10 theta is equal to A by G, तो इसका explanation A है, A का value कितना होगा, 10 inverse of A by G is equal to theta, कर भी सकते हो, आपर से कर सकते हो, solve कर लो, block type B बना लो, normal direction ऐसे आएगा, नीचे M G आएगा, इस तरफ exploration A, और normal components का बनेगा, इस तरफ बनेगा N cos theta, इस तरफ बनेगा N sin theta, इसको अटा दो, N sin theta is equal to N A, N sin theta is equal to M A, N cos theta is equal to M G, N cos theta is equal to M G, divide कर दो कितना है, 10 theta is equal to A by G, last question है 42, ए block is clapped on the floor of the elevator at rest, the elevator starts descending with an expression of 12 meter per second, 12 meter per second, बटकर पर gravity से भी जाता है, block हवा में छूट जाएगा, तो block तो G से नीचे आ रहा होगा, लेकिन elevator उस से भी तेजी से नीचे आ रहा है, तो elevator का जो roof है वो टकरा जाएगा, बात समझ रहे हो, अगर दो चीजे हवा में G से जा रही है, 10 से जा रही है, लेकिन एक 12 से आ रही है, एक 12 से आ रही है, तो यह 12 का रूप है वो टकरा के block से टकर जाएगा, तो यह ही पूछा होगा, अब देखो इसमें क्या पूछा है, तो अब देखो इसमें क्या पूछा है, कि जो block है, अब ब्लॉक का ग्रेफ भी बनाऊगे, तो block तो नीचे, इस पर फोर से एक्सरेशन जी है, तो block का डिस्ट्रेश्में क्या हो जाएगा नीचे की तरफ पूछी के बानेंगे, तो 1.2 का इस्क्वार है, 1.2 का इस्क्वार है, 1.2 का इस्क्वार है, भोक के respect में ब्लॉप के रेस्पेक्ट में लगेगा, यह फिर ब्लोग को अलेवेटर को अलेवेटर की रिखने नीचे था वह बागा तो तो अगर पर निकाल तर निकाल तहीं श्कुरोड के रिखना था यह क्या है ? यह है displacement of block with respect to elevator कुछ बोलेंगे सर्फ ब्लोक तो उपर जाएगा यार block की उपर कॉनसा फोरस है ? MD का फोरस है नीचे की तरग block की उपर कॉनसा फोरस है ? MD का फोरस है नीचे की तरग block G से नीचे आएगा तो half into G into time expar हो जाएगा लेकिन अगर elevator के रिक्षपर देखेंगे तो बोलोक उपर जाएगा तो उसका displacement रिक्सक्षपर नीचे की तरग बॉइक ब्लोक का रिक्षपर नीचे की तरग नेक्स्ट हम चालू करेंगे friction अगें friction बहुत अच्छ एप्टर है बहुत inट्रेस्टिंग है प्रेस्टी में सब हाड भी जाता है, इसका इंट्रेस्टी होता है फिर सर्कुलर मोचनों को बढ़ करेंगी पावर को, काफी फिसिक्स बची हुई है अभी, अपने चालू की है, और मेरी इसाब से तुम लोग सबसे पहले समझ लो की फिसिक्स में सारे सवाल देखो बस कैसे करे हैं मैंने, उसके बाद अटेंट करा करो, सवाल प्रैक्टिस से इंपॉटेंट होता है, फिर सवाल के एक्जाम्पल्स देखना, कुछ लोग बोलते हैं थिरी पड़ो और प्रैक्टिस करो, प्र निया सवाल करो, मत अत्- पलाप, थुम खुँध से व्योषसिक्स करने बैठ़ को कंभी नी होगी, फिरकले से स्वाल-ते नियुक्न के तुम सारे सॉलूशन्स सर देखो, नियुक्त वillar Video, ले द motivator सवाल करो, और उसके बाद नियुक्त तुम नए सवाल करो, परिड दिग तो टेक्टियर, have a nice day, bye and enjoy, bye. कर दोगन, कर दो भेग्यों, को शेक्यांते, भीजवी पे शेदूत, घुच्टिय है, शेक्टिय है, भीजवीन कό् Tarot, पर Night TV, ऑ मतत्यां, परना है? झाल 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 झाल